हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आज हम लोग अपनी यूनिट सेवन के अंदर डिस्कस करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दैट इज एलसीडी एंड आपका कौन सा चैप्टर है दूसरा, APPLICATION OF DERIVATIVES। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं दोनों ही चैप्टर से। पिछले पाँच साल के अंदर टोटल थर्टी टू क्वेश्चंस आए हुए हैं दो ही चैप्टर से आपके। तो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका कैलकुलस का या तो ये वाला रहता है या फिर आपका डेफिनेट इंटीग्रेशन और एरिया वाला जो क्वेश्चन होते हैं वहां से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन में क्या आया था। देखिए बच्चों 2016 के अंदर ये क्वेश्चन आया था। इसमें आपको दे रखा है कि एक फंक्शन है f R to R, G भी दूसरा फंक्शन है आर से आर तक डिफाइंड है, एच भी आपका आर से आर में डिफाइंड है। Be a differentiable function such that f of x will be equal to this, ये आपका फंक्शन है। और साथ में दे रखा है बच्चों आपको दो कंडीशंस और उन्हीं कंडीशन से आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है। पहली कंडीशन है बच्चों जी ऑफ एफ एक्स बराबर एक्स और दूसरी कंडीशन है h of g of g of x बराबर एक्स। तो देखिए बच्चों एक ऑप्शन तो आपका जी डैश टू के अंदर है, लेकिन बाकी सारे के सारे ऑप्शंस एच के अंदर है। तो पहले हम जी डैश टू की बात कर ले और उसके बाद में एच के बारे में बात कर लेंगे, या चाहो तो पहले एच के बारे में बात कर लेते हैं उसके बाद में जी के बारे में बात करेंगे। सो, सबसे पहले तो देखिए ये जो रिलेशन है इसके अंदर अगर मैं x को f से रिप्लेस कर दूं तो ये क्या बन जाएगा मेरे पास, g of g of x को मैंने रिप्लेस कर दिया f ऑफ x से, तो इधर भी आ जाएगा f ऑफ x। अब देखो पहले वाले रिलेशन में क्या दे रखा है आपको, g ऑफ एफ एक्स बराबर कितना दे रखा है x, तो इसको वापस रख दिया मैंने x, तो ये बन जाएगा मेरा h of g of x बराबर f ऑफ x। एक ऑप्शन तो देखो बच्चों मेरा ऐसा ही है, इसी से काम चल जाएगा, h of g of three, तो h of g of three कितना होगा बच्चों, h of g of three will be equal to f of three, और f ऑफ थ्री की वैल्यू कितनी आएगी, तो h of g of three बराबर है आपका f ऑफ थ्री के। इसके अंदर जैसे आप x को थ्री पुट करोगे और f ऑफ थ्री की वैल्यू कितनी आएगी हम वहां से निकाल सकते हैं बच्चों। यहाँ पर x स्क्वायर नहीं है, x क्यूब था एक्चुअली, यहाँ पर प्रिंटिंग में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, तो x क्यूब कर लीजिए ताकि अपने सारे ऑप्शंस यहाँ पर मैच कर जाए। X क्यूब कितना आएगा देखो बच्चों, यहाँ से x क्यूब आएगा आपके पास थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, साथ में बच्चों three into three that is nine, और साथ में आएगा बच्चों plus two, so twenty seven plus nine plus two that will be equal to thirty eight. जबकि बच्चों हमें थर्टी सिक्स दिया है तो ये ऑप्शन हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। अब बात करते हैं बच्चों इन दोनों ऑप्शंस के बारे में, तो इसके लिए पहले हम फिर आगे सॉल्व करते हैं, एक बार फिर से इस x को एफ एक्स से रिप्लेस करते हैं, तो ये आएगा देखो g of f of x और इधर आ जाएगा f ऑफ एफ एक्स, कितना आएगा देखो, again g of f x को वापस x पुट कर दिया तो ये बन गया आपका h of x will be equal to f of f x.
इस ऑप्शन में देखिए बच्चों आपसे एच ऑफ जीरो पूछ रहा है यहाँ पे, तो एच ऑफ जीरो का क्या मीनिंग हो गया, एच ऑफ जीरो बराबर हो गया आपके पास में f of f of zero, that will be equal to f of f of zero. F of zero की वैल्यू हम निकाल सकते हैं बच्चों इस रिलेशन से, जैसे एक्स को जीरो पुट करोगे तो यहाँ से बनेगा ये एफ ऑफ टू, और एफ ऑफ टू की वैल्यू भी हम इस रिलेशन से निकाल सकते हैं। टू का क्यूब बच्चों कितना आएगा, eight plus three into two six plus two, तो इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास eight plus two ten plus six sixteen, और ये बच्चों हमारा बिल्कुल सही आंसर है जो कि यहाँ पर दिया गया है। सिमिलरली बच्चों एच डैश ऑफ वन निकालना है तो इसको दोनों साइड डिफ्रेंशिएट किया तो एच डैश एक्स बराबर कितना आ जाएगा, एच डैश एक्स बराबर आ जाएगा हमारे सामने f dash of f x, और साथ में आएगा बच्चों एफ डैश एक्स, ये आ जाएगा। इसके अंदर आपको वन पुट करना है तो जैसे ही वन पुट करोगे देखिए कितना आएगा, f dash of f of one, f of one की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, one plus three plus two that will be six, और into f dash of one. अब बच्चों आपको एफ डैश सिक्स और एफ डैश वन निकालना है, उसके लिए आपको इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो इसको देखिए यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करते हैं, पहले उसको डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो एफ डैश एक्स बराबर आ जाएगा मेरे पास में three x square plus three. इसमें बच्चों जब सिक्स पुट करेंगे कितना आएगा देखो, थ्री कॉमन आ जाएगा, thirty six plus one seven, so that will be three into thirty seven, और एफ डैश वन कितना आएगा बच्चों, three plus three that will be six. इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए बच्चों, ये आ जाएगा आपका बिल्कुल सही आंसर आएगा ट्रिपल सिक्स। ठीक है, तो ये आंसर भी बच्चों आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो आपके ऑप्शन बी और ऑप्शन सी सही है, और ये हमने किसके हेल्प से निकाले हैं सारे के सारे, बी सी डी तीनों चेक कर लिए हमने, और इन सारों को हमने किसकी हेल्प से कैलकुलेट किया, हमारा एच ऑफ जी एक्स से। सिमिलरली बच्चों आप पहले ऑप्शन के बारे में बात करें तो इसको देखो मिटा देते हैं, ठीक है, और अभी अभी हमारे कौन कौन से ऑप्शन सही आए थे उस पर हम टिक लगा देते हैं वापस। बी और सी सही आया था और डी गलत आया था। अब बात करते हैं बच्चों उस ऑप्शन पहले के बारे में, जी डैश टू निकालने के लिए बच्चों वो वाला जो रिलेशन है उसको दोनों साइड डिफ्रेंशिएशन किया, किसको, इस वाले रिलेशन को, ठीक है ना। तो g dash of f of x कितना आएगा देखो, g dash of f of x into f dash x बराबर आ जाएगा एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन। इसमें पुट करना है बच्चों हमारे को कितना, इसमें बच्चों टू आना चाहिए, ठीक है ना, जी डैश में कितना आना चाहिए, टू आना चाहिए। देखो बच्चों यहाँ थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल यूज करेंगे कि एफ ऑफ एक्स का वैल्यू टू कब आएगा बच्चों, जब एक्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर एक्स की वैल्यू जीरो पुट कर दो तो ये तो एफ ऑफ जीरो जिसकी वैल्यू हो जाएगी टू, और साथ में बच्चों ये हो जाएगा एफ डैश ऑफ जीरो बराबर वन। एफ डैश एक्स बच्चों हमने अभी अभी निकाला था, देखो दोबारा निकाल लेते हैं, three x square plus three, ठीक है ना, वो एक्स क्यूब था। अगेन बच्चों बता देता हूं मैं यहाँ पर, ये एक्स क्यूब है एक्चुअली, एक्स स्क्वायर नहीं है, वो गलत प्रिंटिंग है, ठीक है ना, ये क्या है, एक्स क्यूब है आपका।
इसमें बच्चों जब हम वन पुट करेंगे, आ, क्या पुट करना है, जीरो पुट करना है, sorry f dash zero put करेंगे थ्री आ जाएगा, तो वन अपॉन थ्री आंसर आएगा, जबकि हमें वन बाई फिफ्टीन दे रखा है, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो गया। तो सिर्फ मेरा बी और सी ऑप्शन बच्चों यहाँ पर करेक्ट होगा। क्लियर है? आगे चलते हैं देखिए अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। That is question number two. Question number two के अंदर देखिए बच्चों आपको एक डिफरेंशियल इक्वेशन दी गई है एफ डैश एक्स बराबर दिस, ठीक है, और इसको सॉल्व करके आपको बताना है कि इसमें से कौन कौन सा ऑप्शन सही है, और ये सिंगल करेक्ट क्वेश्चन है, तो अगर आपका एक ऑप्शन आप हंड्रेड परसेंट कह सकते हो कि ये सही है, तो बाकियों को आपको चेक करने की भी जरूरत नहीं है। क्लियर है? चलिए बात करते हैं बच्चों एफ डैश एक्स क्या है आपके पास में, d y by d x minus f of x को इधर ले आए तो वाई बाई एक्स इधर आकर के प्लस का बन जाएगा, वाई बाई एक्स बराबर टू। देखिए बच्चों इसको मेरे को क्या करना है, इसको मेरे को इंटीग्रेट करना है। तो देखिए मैं बहुत ही आसानी से इसको इंटीग्रेट कर सकता हूँ। एक काम करते हैं, इसको इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं, that is x into d y plus y into d x बराबर टू एक्स इंटू डी एक्स। कितना आएगा देखो, ये है आपका एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन किसका, एक्स इंटू वाई का, पहले वाई का डिफरेंशिएशन फिर एक्स का, तो ये तो हो जाएगा exact differentiation of x and y. इसको इंटीग्रेट कर देते हैं और इधर है इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा बच्चों एक्स स्क्वायर, टू से टू कट जाएगा प्लस सी, तो कितना आएगा, उधर इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन दोनों है, कुछ नहीं करना होता है, तो एक्स वाई बराबर आ गया मेरे पास एक्स स्क्वायर प्लस सी, तो वाई कितना आ जाएगा बच्चों x plus c upon x. और यही क्या है मेरे पास, यही मेरा फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, क्योंकि एफ ऑफ एक्स को ही मैंने क्या माना था वाई। तो देखिए बच्चों मेरे पास ज्यादातर जगह पर एफ डैश एक्स की बात हो रही है, तो इसको एक बार डिफ्रेंशिएट कर लें एफ एक्स को, तो एफ डैश एक्स बराबर आ जाएगा one minus c upon x square. अब हम चेक करते हैं बच्चों हमारे ऑप्शंस। तो देखिए सबसे पहले बात करें कि एफ डैश एक्स ये डायरेक्ट है यहाँ पर, ठीक है, और सी की वैल्यू बच्चों इस क्वेश्चन में कुछ ऐसा डेटा नहीं दिया हुआ जिसे आप सी निकाल सकते हैं, मीन्स आपके आंसर सी के फॉर्मेट में ही रहेंगे। तो सबसे पहले बात करें बच्चों f dash of one by x, देखिए इसके अंदर अगर एक्स को वन बाई एक्स से रिप्लेस करेंगे तो f dash of one by x आ जाएगा बच्चों आपके पास one minus c x square. अगर एफ एक्स ये है तो f dash of one by x आपका ये हो जाएगा। अब इसमें बच्चों आपको क्या पुट करना है, limit x tending to zero positive, तो जब जीरो पॉजिटिव यहाँ पे पुट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, वन आ जाएगा। तो जैसे इस पे LIMIT लगाएंगे आप x tending to zero positive, तो पहला आंसर बच्चों आपका बिल्कुल सही आंसर है। ऐसे बच्चों आप बाकी ऑप्शंस को भी चेक कर लीजिए, सारे ऑप्शन आप आसानी से चेक कर सकते हैं। ये x into f of one by x है, ठीक है ना, f of one by x कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका one by x plus c x, इसको x से मल्टीप्लाई करेंगे और x tending to zero positive पे, तो ये आंसर आपका टू बिल्कुल नहीं आने वाला है। तो ये सारे के सारे ऑप्शंस गलत है, आप चाहो तो ये चेक कर सकते हो। ये आपका फंक्शन है, एफ ऑफ एक्स और ये है आपके पास में डिफरेंशिएशन, दोनों से आप हर ऑप्शन को बड़े ही आसानी से चेक कर सकते हैं। क्लियर है? आगे चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ और देखते हैं, देखो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है मेरा। देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको एक फंक्शन दिया है एफ ऑफ एक्स बराबर दिस, और आपको चेक करना है कि बच्चों की ये फंक्शन कहाँ पर कंटिन्यूअस होगा, कहाँ पर डिफरेंशिएबल होगा। सिर्फ DIFFERENTIABILITY की बात करनी है, जीरो और वन दोनों पॉइंट पर, एक्स बराबर जीरो और एक्स बराबर वन। तो देखिए बच्चों मॉड वाला क्वेश्चन है तो सबसे पहले मॉड को हटा लेते हैं, ठीक है ना, कि मॉड जब हटेगा तो क्या होगा। तो देखिए बच्चों चाहे मॉड हटने के बाद चाहे पॉजिटिव साइन के साथ खुले या नेगेटिव साइन के साथ में खुले, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एफ ऑफ एक्स जो होगा आपके पास में वो कितना आएगा, वो आएगा आपके पास में a into cos of x cube minus x, क्योंकि कॉस ऑफ अगर बाई चांस माइनस के साथ में भी खुला, ठीक है, तो भी कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है बच्चों, प्लस कॉस थीटा। इसमें भी बच्चों देखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि एक बाहर मॉड एक्स है और एक अंदर मॉड एक्स है, तो x अगर आपके पास में माइनस एक्स के साथ में भी खुलता है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा और ये बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही रहेगा, x into sine x cube plus x. अब देखिए बच्चों हम सबको पता है कि कॉस एक डिफरेंशिएबल फंक्शन होता है और x और साइन एक्स भी डिफरेंशिएबल फंक्शन होते हैं, तो हम सबको पता है कि d differentiable plus differentiable function always differentiable होता है हर पॉइंट पर, ठीक है ना। तो चाहे a और b आपके पास में कोई भी नंबर हो, ये फंक्शन हमेशा डिफरेंशिएबल रहेगा। तो डिफरेंशिएबल होगा at x equal to zero भी और डिफरेंशिएबल होगा at x equal to one. तो पहला और दूसरा दोनों ऑप्शन बच्चों आपके सही है। क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर देखिए बच्चों आपको एक LIMIT दी गई है, उस LIMIT से आपको ये ऑप्शंस चेक करने हैं। यहाँ पर बच्चों एक अगेन इस क्वेश्चन के अंदर या इस क्वेश्चन में नहीं, आपको इस एडवांस वाली जो सीट है उसके अंदर कहीं पर भी capital A B C D अगर दिखाई दे जाए और ऐसी जगह पर जहां पर आपको लग रहा हो कि यहाँ तो ए बी सी डी नहीं होगा, तो बच्चों जहां पर भी ये बी लिखा हुआ है ना, सब जगह पे आपके पास में टू होगा, ठीक है ना। बी का मतलब टू होगा। मैंने लास्ट यूनिट आपको जो करवाई थी एरिया वाली उसमें भी बताया था, ठीक है। जहां जहां पर भी बी लिखा हुआ है सब जगह पे टू है। अगर कहीं पर भी ए आ जाता है तो उसका मतलब एक होगा बच्चों, जहां पर भी सी आ जाएगा उसका मतलब थ्री होगा, और जहां पर भी डी आ जाएगा उसका मीनिंग फोर होगा। क्लियर? तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, जहां पर भी कैपिटल बी लिखा हुआ है एफ जी के अंदर वो सब क्या है आपके पास टू है। वहां पर F dash two, F of two, F double dash two, G dash of two, इस तरीके का डेटा आपको क्या यहाँ पर दिया गया है। क्लियर है? तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में। तो देखिए बच्चों क्या करेंगे, ये LIMIT कैलकुलेट करनी है तो x टेंडिंग टू टू ऊपर कितना होगा देखो बच्चों, f of two into g of two, और जी ऑफ टू की वैल्यू जीरो दी है आपको, f dash of two into g dash two, f dash two की वैल्यू जीरो दी है, सो जीरो बाई जीरो फॉर्म है और इसकी LIMIT एग्जिस्ट कर रही है। तो बच्चों एक बार इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं तो देखते हैं कितना आएगा, f dash x into g dash x.
F dash x into g x, ठीक है ना, पहले का differentiation plus f of x into g dash x, दूसरे का डिफरेंशिएशन डिवाइड बाई नीचे वाले को डिफरेंशिएट कर दीजिए f dash x into g double dash x, और साथ में आ जाएगा बच्चों आपके सामने यहां से कितना आएगा, इसको एज it is रखेंगे, so that is g dash x into f double dash x, और ये LIMIT बच्चों आपको कितनी दे रखी है, वन दे रखी है। अब देखिए बच्चों एफ डैश ऑफ टू की वैल्यू जीरो है, ठीक है ना, एफ डैश ऑफ टू की वैल्यू जीरो है तो ये पूरी की पूरी टर्म क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद में बच्चों आपको जी ऑफ टू की वैल्यू जीरो दे रखी है तो ये पूरी की पूरी टर्म क्या हो जाएगी बच्चों, जीरो हो जाएगी। इसके बाद में आपके पास में ये बचेगा, इसको इसके साथ में अगर आप डिवाइड करेंगे तो देखो जी डैश एक्स से जी डैश एक्स कट जाएगा और f x divide by f double dash x बच जाएगा। तो यहां से बच्चों आपको एक रिलेशन मिलेगा एफ एक्स बराबर एफ डबल डैश एक्स। और देखिए बच्चों इससे आप अपने सारे कंक्लूजन निकाल सकते हो हर ऑप्शन का। एक तो बच्चों आपको यही ऑप्शन दे रखा है f x minus f double dash x zero होगा for at least one x belong to real number. तो देखिए बच्चों ये रिलेशन आ रहा है तो ये कहीं ना कहीं पर जीरो जरूर होगा x belong to real number पे। कम से कम एक पॉइंट पे बोला है, ये तो मेरे को लग रहा है सभी पॉइंट्स पे होगा, तो एक से ज्यादा पॉइंट्स पर भी हो सकता है। इसके अलावा देखो बच्चों आपको एफ की कोडोमेन क्या दे रखी है, जीरो से इनफाइनाइट, ठीक है, और कोडोमेन जीरो से इनफाइनाइट है तो ये जो आपको दे रखा है यहाँ पर एफ डबल डैश टू और एफ ऑफ टू, तो ये दोनों बच्चों बराबर होंगे क्योंकि इस रिलेशन से, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। साथ में बच्चों वो दे रखी है, तो अगर मैं बात करूं at x equal to two तो एफ ऑफ टू की वैल्यू क्या आएगी बच्चों, पॉजिटिव आएगी क्योंकि जीरो से इनफाइनाइट कोडोमेन है तो उसी में से तो आएगा एफ ऑफ टू जो भी होगा, ठीक है। तो एफ ऑफ टू की वैल्यू पॉजिटिव है तो एफ डबल डैश टू भी बच्चों ग्रेटर देन जीरो होगा। और आप सबको पता होगा बच्चों कि अगर f double dash two greater than zero आता है तो at x equal to two आपका क्या होगा, एफ के लिए लोकल मिनिमा होगा। और लोकल मिनिमा कौन सा है, पहला ऑप्शन, तो ये बच्चों आपका सही आंसर है। और अगर ये लोकल मिनिमा है तो लोकल मैक्सिमा नहीं हो सकता, तो बी भी बच्चों आपका गलत ऑप्शन है। तो पहला और चौथा ये दोनों ऑप्शन बच्चों आपके सही है, ठीक है। फिर चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। देखते हैं, देखिए इसमें क्या करना है हमें। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर करना है देखो बच्चों आपको question number five, let alpha and beta belong to real number be such that limit x tending to 0 x square sin beta x upon alpha x minus sin x equal to 1. Again देखिए बच्चों ये LIMIT एग्जिस्ट कर रही है, फाइनाइट आ रही है value 1, then six time alpha plus beta किसके बराबर होगा, ये हमें फाइंड आउट करना है। चलिए देखते हैं बच्चों, एक काम करते हैं इसमें एक्सपेंशन यूज कर लेते हैं। तो ऊपर देखिए कितना आएगा, सबसे पहले ऊपर बात करें अगर हम, तो ऊपर है देखो बच्चों हमारे पास में x square साइन बीटा एक्स का एक्सपेंशन होगा beta x minus beta cube x cube divide by three factorial and so on. एक बार इतना ही लिखते हैं, फिर जरूरत पड़ेगी तो और लिख लेंगे, हो सकता है आगे जरूरत ना पड़े। नीचे आएगा बच्चों अल्फा एक्स और साइन एक्स का एक्सपेंशन आएगा माइनस एक्स, ये प्लस हो जाएगा x cube by three factorial और एंड सो ऑन, ठीक है, और इक्वल टू में दे रखा है बच्चों आपको वन। इसके बाद देखो बच्चों ऊपर एक्स क्यूब का मिनिमम कोएफिशिएंट आ रहा है और नीचे आपका एक्स का कोएफिशिएंट आ रहा है और LIMIT x tending to zero है बच्चों, ठीक है। तो ऊपर अगर आपके पास में कोई वैल्यू फाइनाइट आ रही है तो वो फाइनाइट तभी हो सकती है जब ऊपर और नीचे आपके पास में सेम कोएफिशिएंट हो, और सेम कोएफिशिएंट कब होगा बच्चों, जब x का कोएफिशिएंट क्या हो जाए, जीरो हो जाए, और x का कोएफिशिएंट जीरो तब होगा जब अल्फा की वैल्यू वन होगी। अल्फा की वैल्यू वन होगी तो इस x से x कट जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा जीरो। इसके बाद बच्चों ऊपर नीचे से x क्यूब का कोएफिशिएंट कॉमन आके कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से बीटा, ठीक है, x क्यूब का कोएफिशिएंट कैंसिल आउट हो गया, minus beta cube x square by three factorial और एंड सो ऑन ऐसे चलेगा, और डिवाइड बाय नीचे है one by three factorial plus, इसके बाद अगली टर्म नेगेटिव में आएगी, माइनस का x upon five, x cube तो कट गया तो x cube upon divide by five factorial and so on, that will be equal to one. Limit x tending to one पर देखो बच्चों ये सारा पार्ट क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा, और ये सारा पार्ट जीरो हो जाएगा तो हमारे पास में बचेगा सिर्फ beta divide by three factorial, और वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल होता है बच्चों six, so six beta will be equal to one, ठीक है। तो हमसे पूछा है बच्चों six alpha plus six beta, ठीक है, तो अल्फा की वैल्यू वन है तो ये हो जाएगा आपके पास six plus beta, six beta की वैल्यू वन है तो ये पूरी value as it is one put कर दीजिए, so six plus one will be equal to seven, और यही बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर है। इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है तो आपको इसमें भरना था जीरो सेवन, क्लियर है। और ये था बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए कितना आएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स में, देखिए हमें क्या करना है, the least value of alpha belong to real number for which this will be greater than और equal to one for all x greater than zero. देखिए बच्चों इसको एक फंक्शन मानते हैं और इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, for alpha x square plus one upon x minus one zero या जीरो से बड़ा कब होगा, क्लियर है। तो चलिए बात करते हैं, इसको एक फंक्शन मान लेते हैं, f of x will be equal to for alpha x square plus one by x minus one, और इसकी वैल्यू पॉजिटिव चेक करने के लिए बच्चों इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसकी मोनोटोनिसिटी देखते हैं और इसका point of minima point of maxima की बात करते हैं। Alpha belong to real number है और x ग्रेटर देन जीरो है बच्चों, तो एफ डैश एक्स कितना आएगा, एफ डैश एक्स बराबर आ जाएगा बच्चों कितना आएगा, एट अल्फा एक्स, साथ में आएगा minus one by x square, और ये हो जाएगी बच्चों टर्म जीरो। इसके अंदर बच्चों एलसीएम लेंगे तो ये बनेगा हमारे पास में कितना, ये बनेगा eight alpha x cube minus one divide by x square. देखिए बच्चों क्यूबिक इक्वेशन है, इसका एक फैक्टर तो लीनियर होता है और बाकी दो फैक्टर आपके हमेशा इमेजिनरी होते हैं। एक्स स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होगा, इमेजिनरी जो क्वाड्रेटिक बनेगी वो भी हमेशा पॉजिटिव होगी, ठीक है। तो ये जो टर्म है आपके पास में, ठीक है, इसका एक फैक्टर जो बनेगा आपके पास में वो क्या बनेगा, वो बनेगा आपका एट का क्यूब रूट, क्योंकि एक्स इसको सॉल्व कर लीजिए, एक फैक्टर आ जाएगा आपके पास में एक्स बराबर वन अपॉन एट अल्फा का cube root one by three. So one upon eight alpha की पावर वन बाई थ्री, ये एक्स के वैल्यू होगी। इसके इधर बच्चों ये पॉजिटिव होगा एफ डैश एक्स, इसके इधर ये क्या होगा, नेगेटिव होगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू बच्चों आपकी कैसी है, ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो है तो यहाँ पर तो देखो बच्चों आपका ये जो फंक्शन होगा वो कैसा होगा, इंक्रीजिंग, और इसके पहले कैसा होगा, डिक्रीजिंग। तो बच्चों इसकी मिनिमम वैल्यू पूछिए तो इसकी मिनिमम वैल्यू कौन से पॉइंट पर लाई करेगी आपकी, इसी पॉइंट पर लाई करेगी, that is one upon eight alpha की पावर वन अपॉन थ्री। ये वैल्यू बच्चों इसमें पुट कर दीजिए, आपको अल्फा की एक न्यूनतम वैल्यू मिल जाएगी कि कितनी होगी। आइए पुट करते हैं, देखो four alpha x square, four alpha x square कितना होगा बच्चों, इसका स्क्वायर कर दीजिए। देखो एट का क्यूब रूट होता है टू, तो टू का स्क्वायर होगा बच्चों four. So four alpha x की जब वैल्यू पुट करेंगे तो नीचे भी आ जाएगा फोर, ठीक है, और साथ में आएगा बच्चों अल्फा की पावर टू बाई थ्री, ये कहाँ पे आएगा, नीचे आएगा, ठीक है, प्लस वन अपॉन एक्स, इसको उल्टा कर दीजिए, सो ये बन जाएगा टू इंटू अल्फा की power one by three will be greater than equal to one. Four से फोर कट जाएगा, ये भी ऊपर आके अल्फा की power one by three, so three into alpha की power one by three will be greater than equal to one. So alpha की power one by three will be greater than equal to one by three, so alpha will be greater than और equal to one upon twenty seven. और यही बच्चों आपका आंसर है। आपको इसकी न्यूनतम वैल्यू पूछी है, इसकी मिनिमम वैल्यू जो कितनी होगी वन बाई ट्वेंटी सेवन। क्लियर है? तो देखिए एक बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन था लीस्ट वैल्यू का, और यहाँ पर आपको मैक्सिमम मिनिमा या एलसीडी से रिलेटेड क्वेश्चन ही सारे मिलने वाले हैं। तो चलिए बच्चों बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ और देखते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या करना है। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर देखिए बच्चों आपको दो फंक्शंस दिए हैं, एक तो एक्स स्क्वायर माइनस थ्री और दूसरा है जी एक्स बराबर, इसमें से एफ ऑफ एक्स को कॉमन ले सकते हैं, so mod x plus four x minus seven का मॉड। और आपको बताना है कि बच्चों ये फंक्शंस कहाँ कंटिन्यूअस डिसकंटिन्यूअस होंगे और कहाँ पर नॉट डिफरेंशिएबल होंगे, इसके बारे में हमें बात करनी है। सो, चलिए हम सबको पता है देखिए बच्चों ग्रेटेस्ट इंटीजर कहाँ पर डिसकंटिन्यूअस होता है जब जब ये इंटीजर होगा, ठीक है, और माइनस वन बाई टू से टू के बीच में हमें चेक करना है। तो देखिए बच्चों एक्स स्क्वायर माइनस थ्री की वैल्यू क्या क्या हो सकती है इस इंटरवल में।
एक्स स्क्वायर माइनस थ्री की वैल्यू जैसे फॉर एग्जांपल बच्चों हम कहें कि जीरो होगी, ठीक है, या ये कहें कि कब कब ये इंटीजर होगा इन पॉइंट्स के अंदर अगर हम बात करें माइनस वन बाई टू से टू के बीच में, तो देखिए बच्चों माइनस वन पर इसकी वैल्यू कितनी होगी, माइनस टू होगी। उसके बाद जीरो पर बच्चों इसकी वैल्यू कितनी होगी, एक्स बराबर माइनस वन की बात करें और फॉर एग्जाम्पल चलो हमें पता ही नहीं कि कौन कौन से पॉइंट्स पे चेक करना है, तो एक काम कर लेते हैं बच्चों, this will be equal to integer, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, थ्री प्लस आई, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, थ्री प्लस आई का रूट, ठीक है। इस इस पॉइंट पर बच्चों ये क्या होगा आपके पास में, इंटीजर होगा। अब बच्चों अगर हम इसके अंदर बात करें और ये भी आपके पास में कैसी हो सकता है, प्लस और माइनस, ठीक है। तो देखिए अगर आप इंटीग्रल वैल्यू जिसमें पुट करोगे, i equal to zero put किया तो बच्चों रूट थ्री आएगा जो इसी इंटरवल में लाई करेगा, बट माइनस रूट थ्री इसमें नहीं आएगा। I equal to minus एक पुट किया बच्चों तो ये कितना हो जाएगा, रूट टू आएगा, वो भी इसी इंटरवल में होगा, ठीक है। तो ये इंटीग्रल वैल्यूज है सारी की सारी। ऐसे ही बच्चों इसके अंदर आप माइनस टू के माइनस वन पुट करोगे तो ये वन आएगा, वो भी इसी अंतराल में आएगा, इसी इंटरवल में आएगा। आई की वैल्यू जैसे फॉर एग्जांपल हमने इसके अंदर कितनी पुट की, जीरो के बाद में प्लस वन पुट की तो ये फोर हो जाएगा, तो ये टू बनेगा, टू भी बच्चों इसी इंटरवल के अंदर आएगा, ठीक है। इसके अलावा बच्चों आ, अगर मैं उसके अगला पॉइंट रूट टू पुट करता हूं तो रूट फाइव वो इसके बाहर चला जाएगा, ठीक है। पीछे की तरफ आते हैं, ठीक है। अच्छा इस पर सब पे माइनस साइन लगाएंगे तो इस इंटरवल में कोई भी नहीं होगा। पीछे की तरफ आते हैं बच्चों, देखो अगर जीरो के बाद में अगर मैं इसके अंदर माइनस एक पुट कर दिया, माइनस दो, माइनस तीन पुट करता हूं तो बच्चों कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। इसके अलावा बच्चों अगर और बात करें, ठीक है, जीरो के पहले, ठीक है, सो zero one root two root three सब पॉइंट्स पर ये कैसा बनेगा आपका, इंटीजर बनेगा, ठीक है। और जब जब ये इंटीजर बनेगा तब तब बच्चों ये डिसकंटिन्यूअस आएगा। तो यहाँ पर आपको क्या क्या ऑप्शंस दिए गए हैं कि f is discontinuous exactly at three points और f is discontinuous exactly at four points, ठीक है ना। इस इंटरवल के अंदर close bracket minus one by two से टू के बीच में अगर बात करें तो देखो बच्चों ये जीरो पर भी आएगा, ये रूट थ्री पर भी होगा, थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, रूट टू पर भी होगा, वन पर भी होगा और टू पर भी होगा। लेकिन टू पर देखो बच्चों अगर हम CONTINUITY की बात करें इस इंटरवल के अंदर, ठीक है, तो हम टू पर वैल्यू चेक करेंगे और उसके पहले वाला पॉइंट चेक करेंगे, क्योंकि x इक्वल टू टू हमारे पास में लास्ट वाला पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें चेक करना पड़ेगा, हो सकता है कि यहाँ पर कंटिन्यूअस भी आ जाए क्योंकि ये लास्ट पॉइंट है। तो टू पर वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, टू पर वैल्यू आएगी इसके अंदर four minus three that will be one, तो एफ ऑफ टू की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, वन। अब इसके पहले वाले पॉइंट पे बात करें, किस पर, टू से जस्ट पहले, तो यह होगा बच्चों फोर माइनस थ्री, ठीक है ना। तो फोर माइनस थ्री आपके पास में क्या होगा, फोर से थोड़ा सा कम होगा बच्चों, जैसे फॉर एग्जाम्पल 3.99 और माइनस थ्री करेंगे तो वो कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो हो जाएगा। कितना हो जाएगा, जीरो। ठीक है, तो यहाँ पर भी ये कैसा हो जाएगा आपके पास में, ये आपके पास में डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। चलिए बच्चों बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें देखिए हमें क्या करना है। देखिए बच्चों इसमें दो बातें करनी है हमें, एक तो डिसकंटिन्यूअस की और एक not DIFFERENTIABILITY की। और दो फंक्शंस दिए हमें, एक एफ एक्स और दूसरा फंक्शन दिया है हमें यहाँ पर जी एक्स। तो चलिए बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर एफ एक्स को देखें ये कहाँ कहाँ पर डिसकंटिन्यूअस है, तो इसका ग्राफ देख लेते हैं। देखो बच्चों एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का ग्राफ ऐसा होगा कुछ, एक्स इक्वल टू जीरो पर बच्चों ये कितना है, एक्स इक्वल टू जीरो पर बच्चों इसकी वैल्यू होगी आपके पास में, ये है एक्स एक्सिस, ठीक है ना, एक्स इक्वल टू जीरो पर इसकी वैल्यू होगी जीरो कॉमा माइनस थ्री। बच्चों हमारा अगला पॉइंट है x equal to two, two पर वैल्यू होगी four minus three that will be one, ठीक है ना, टू पर ये वैल्यू जाएगी बच्चों आपके पास में वन की तरफ, ठीक है ना, एक्स इक्वल टू टू पर वन की तरफ। इसके बाद में बच्चों आपके पास में इधर जो पॉइंट है वो माइनस वन बाई टू, ठीक है, so minus one by two पर आएगा बच्चों, कितना आएगा एक बार चेक कर लें, minus one by two, minus one by two पर ये आ जाएगा आपके पास में इस साइड में, so one by four minus three, तो ये ऑलमोस्ट मीन्स इसके आसपास में ही रहेगा, ठीक है ना, इंटीजर नहीं आएगा। अब देखो बच्चों हम बा, हमें बात करनी है इस इंटरवल के अंदर कि कहाँ कहाँ पर ये फंक्शन मेरा क्या है, डिसकंटिन्यूअस है। तो देखो बच्चों x इक्वल टू जीरो पर तो ये डिसकंटिन्यूअस नहीं होगा, क्योंकि x इक्वल टू जीरो पर जब ग्रेटेस्ट लगाओगे तो तब तो यही बन जाएगा ये। लेकिन इसके बाद में जब जब ये इंटीजर होगा, जैसे जब माइनस टू होगा, जब ये माइनस वन होगा, ठीक है, जब ये जीरो होगा और साथ में जब भी ये वन होगा, इन सारे पॉइंट्स पर ये कैसा होगा आपका, डिसकंटिन्यूअस होगा। बच्चों इसकी वैल्यू माइनस टू कब होगी, जब x की वैल्यू कितनी होगी बच्चों, वन होगी। ऐसे ही माइनस वन होगी जब रूट टू होगी, अगला पॉइंट रूट थ्री होगा और अगला पॉइंट आपका x इक्वल टू टू होगा। और इन सारे पॉइंट्स पर ये फंक्शन आपका कैसा हो जाएगा बच्चों, डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। तो one, root two, root three और टू, ये चार पॉइंट्स होंगे। सो एग्जैक्टली फोर पॉइंट पर मेरा एफ वाला फंक्शन होगा वो कैसा होगा बच्चों, डिसकंटिन्यूअस होगा। साथ में बच्चों बात करें कि इसकी नॉन DIFFERENTIABILITY की, किसकी, एफ ऑफ एक्स, और इसके साथ में क्या है हमारे पास में, इसके साथ में है बच्चों ब्रैकेट के अंदर mod x plus four x minus seven का मॉड। तो देखिए बच्चों ये फंक्शन आपको माइनस वन बाई टू से टू ओपन ब्रैकेट के अंदर देखना कि कहाँ कहाँ पे डिफरेंशिएबल होगा। तो देखिए एक तो ओपन ब्रैकेट के अंदर इस वाले पॉइंट को तो हम लेंगे नहीं, ठीक है ना, एक्स इक्वल टू टू क्योंकि उसमें नहीं आएगा। तो जहां जहां पर भी ये डिसकंटिन्यूअस है वो तो सारे होंगे ही पॉइंट वन, रूट टू और रूट थ्री, वन भी होगा, रूट टू भी होगा और रूट थ्री भी होगा। इसके अलावा देखो बच्चों दो पॉइंट ऐसे होंगे जहां पर ये वाला जो फंक्शन है ना ये आपका नॉन डिफरेंशिएबल होता है, और ये वो कौन कौन से हैं वो दो पॉइंट, एक तो x इक्वल टू जीरो और दूसरा पॉइंट है बच्चों x equal to seven by four.
अब देखो बच्चों आपको ने एक चीज पढ़ी होगी, ठीक है, और वो क्या कि अगर कभी भी आपके सामने दो फंक्शन हो जिसके अंदर एक इधर वाला किसी पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है और उधर वाला किसी दूसरे पॉइंट पर नॉन डिफरेंशिएबल है, तो डिफरेंशिएबल भी आ सकता है। कब? जब आपके पास, पास में या तो इधर वाला जीरो हो जाए या इधर वाला जीरो हो जाए। तो देखिए बच्चों एक ये पॉइंट ऐसा है सेवन बाई फोर, जहां पर ये फंक्शन आपका नॉन डिफरेंशिएबल तो होगा, लेकिन सेवन बाई फोर पर एक्स स्क्वायर माइनस थ्री ये जो होगा आपके पास forty nine by twenty, forty nine by sixteen minus sixteen into three forty eight, one by कितना बन जाएगा सिक्सटीन, और वन बाई सिक्सटीन पर ये जीरो हो जाएगा। तो सेवन बाई फोर पर आपका फंक्शन कैसा हो जाएगा, डिफरेंशिएबल हो जाएगा। तो ये पॉइंट आपको काउंट नहीं करना है, बाकी सारे पॉइंट्स पर आपके पास में ये क्या रहेगा आपका नॉन डिफरेंशिएबल रहेगा। तो एक पॉइंट तो हो जाएगा एक्स इक्वल टू जीरो और तीन पॉइंट्स हो जाएंगे बच्चों अगेन हमारे ये जहां पर ये डिसकंटिन्यूअस था। तो अगेन आपके पास में एग्जैक्टली चार पॉइंट्स आएंगे जहां पर ये फंक्शन आपका कैसा होगा, नॉट डिफरेंशिएबल। तो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी दोनों बच्चों आपके क्या है, सही है। ठीक है, आगे चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर एट की तरफ, देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर एट में देखो आपको दिया है, अगेन देखिए यहाँ पर ये ए वाला ये पंगा आ गया है वापस, जहां जहां पर भी ए है मैंने आपको बताया था क्या होगा, वन होगा। ये क्या है, f dash of one will be greater than one, ठीक है ना, that will be f dash one will be greater than one, ठीक है। यहाँ पर भी f dash one less than equal to one और ये सब जगह पर वन, वहां पर भी एफ ऑफ वन, और एक बच्चों यहाँ पर भी आपके पास में क्या होगा, एफ ऑफ वन बाई टू, ठीक है। ये कुछ छोटे छोटे से करेक्शन है इसके अंदर। अब बात करते हैं बच्चों इसके अंदर, सो एफ आर से R is a twice differentiable function such that f double dash x will be greater than zero for all x belong to real number, और आपको ये सारा डेटा दिया गया है। सो चलिए बात करते हैं कि ये फंक्शन कहां पर मेरे पास में, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, और अगेन सिंगल करेक्ट क्वेश्चन है। तो देखिए बच्चों इस डेटा को देख करके मैंने एक फंक्शन माना जी एक्स बराबर f of x minus x. क्यों? क्योंकि बच्चों जब मैं g of one by two की बात करूंगा तो f of one by two की वैल्यू वन बाई टू और माइनस वन बाई टू ये क्या हो जाएगा जीरो, और एफ ऑफ वन पर बात करूंगा f of one minus one कितना हो जाएगा जीरो। तो देखिए बच्चों वन बाई टू से लेकर के वन के बीच में, वन बाई टू से लेकर वन के बीच में जो जी वाला जो फंक्शन है वो कैसे, उसके अंदर क्या है आपके पास में रोलेज थ्योरम एप्लीकेबल है, ठीक है। और रोलेज थ्योरम अगर वन बाई टू से वन के बीच में अगर एप्लीकेबल है तो एटलीस्ट एक पॉइंट ऐसा होगा इस इंटरवल में जहां पर आपका जी डैश एक्स कैसा होगा बच्चों, जीरो होगा। तो वहां से कितना आ जाएगा f dash x minus one, ठीक है।
वन बाई टू से लेके वन के बीच में। इसके अलावा देखो बच्चों आपको ये भी दे रखा है कि एफ डबल डैश एक्स कैसा है बच्चों, पॉजिटिव है, ठीक है ना। Twice differentiable function such that f double dash x positive, इसका मतलब बच्चों एफ डैश एक्स आपका कैसा है, एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। और वन बाई टू से वन के बीच के अंदर ये फंक्शन आपका क्या हो रहा है बच्चों, जीरो भी हो रहा है। तो इसके अंदर अगर मैं पुट करूं x इक्वल टू वन तो ये कितना आएगा बच्चों, जी डैश ऑफ वन बराबर f dash of one minus one, ठीक है। और जी डैश वन की वैल्यू कैसी होगी बच्चों, क्योंकि देखिए ये आपके पास में एफ डबल डैश एक्स हमेशा ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है ना। F double dash x always positive है, मीन्स एफ डैश एक्स आपके पास में इंक्रीजिंग फंक्शन है और ये फंक्शन आपके पास में हमेशा इंक्रीजिंग है, और कहां पर हमेशा इंक्रीजिंग है, फॉर ऑल रियल नंबर। तो यहां से मैं ये कह सकता हूं कि f dash of x minus one ये भी हमेशा इंक्रीजिंग होगा और ये हमेशा इंक्रीजिंग होगा। तो यहां से मैं क्या कंडीशन लगा सकता हूं कि अगर फॉर एग्जांपल मैं दो पॉइंट लेता हूं, ठीक है ना, अगर जी के लिए अगर मैं कोई भी दो पॉइंट लेता हूं, ठीक है, तो वहां पर ये फंक्शन कैसा हो जाएगा मेरे पास, एक पॉइंट तो x ले लेता हूं और दूसरा पॉइंट जीरो, तो एफ डैश ऑफ एक्स और जीरो में से एफ डैश ऑफ जीरो में से कौन बड़ा होगा बच्चों, एफ डैश एक्स बड़ा होगा। So f dash of x f dash of zero बड़ा होगा, तो यहां से मैं क्या कह सकता हूं कि एफ डैश ऑफ वन जो होगा, ठीक है ना, वो भी बड़ा होगा एफ डैश ऑफ जीरो से, क्योंकि हर पॉइंट पर बड़ा है। और यहां से मैं क्या कह सकता हूं कि f dash of one minus one की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अगर इसमें मैं जीरो पुट कर दूं तो जी डैश ऑफ जीरो बराबर f dash of zero minus one, तो एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी आ गई, one. So f dash of one कैसा हो जाएगा बच्चों, ग्रेटर देन वन, ठीक है। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है मेरा, पहला ऑप्शन, जो कि बच्चों सही आंसर है। क्लियर है। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन नंबर नाइन में देखो हमें क्या करना है। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर एक फंक्शन दिया गया है और उसको चेक करना है कि अगेन वो कौन कौन से पॉइंट्स के ऊपर क्या है आपके पास में लेस देन और equal to which of the following points of the function is discontinuous. Again आपको इसकी डिसकंटिन्यूटी चेक करनी है। देखिए बच्चों वैसे तो किसी भी पॉइंट पर आप चेक कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन अगर हम बात करें देखो हर पॉइंट पर, तो इसके बाहर मल्टीप्लीकेशन में एक एक्स है, ठीक है ना। ये फंक्शन तो देखो बच्चों हमेशा ही कैसा आएगा, नॉन डिफरेंशिएबल ही आएगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर तो आपके पास में हर पॉइंट पर एक बार तो आप पाई की तरफ जाएंगे और एक बार टू पाई की तरफ जाएंगे। कोई भी पॉइंट लेकर के देख लीजिए, जैसे टू पुट करोगे तो टू पर वैल्यू आएगी बच्चों एग्जैक्ट कॉस टू पाई, ठीक है, लेकिन टू से छोटा नंबर पुट करते ही ये तो वन हो जाएगा, टू पुट करोगे तो कितना हो जाएगा कॉस फोर पाई। जैसे ही वन से छोटा नंबर, टू से छोटा नंबर पुट करोगे तो ये तो वन हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, ये टू ही रहेगा, तो ये बन जाएगा कॉस थ्री पाई। ऐसे हर पॉइंट पर आपके पास में ऐसा ही होगा, एक बार आप पाई के ऑड मल्टीपल की तरफ जाओगे और एक बार आप मल्टीपल की तरफ जाओगे, तो ये वैल्यूज तो हमेशा डिफरेंट आनी है, और हमेशा डिफरेंट आनी है मीन्स यहाँ पर तो आपका फंक्शन कैसा रहेगा, डिसकंटिन्यूअस रहेगा। लेकिन at x equal to zero अगर ये डिफरेंट आ भी गई तो भी बच्चों क्योंकि साथ में मल्टीप्लीकेशन में x है तो ये जीरो कर देगा, चाहे ऑड मल्टीपल आए या इवन मल्टीपल, तो यहाँ पर आपका फंक्शन कंटिन्यूअस हो जाएगा। तो ये ऑप्शन बच्चों आपका सही नहीं होगा। बाकी आप चेक कर सकते हो, आ, बाकी तीनों पॉइंट्स पर आपके पास में left hand limit, right hand limit और आपकी वैल्यू जो है वो डिफरेंट आएगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक पॉइंट पे बात करूं x इक्वल टू वन पर, तो वन पर बच्चों इसकी वैल्यू होगी आपके पास में एफ ऑफ वन बराबर one plus greatest integer one one, तो cos two pi, cos two pi की वैल्यू वन होती है, तो एफ ऑफ वन की वैल्यू बच्चों वन होगी। अब बात करें एफ ऑफ वन माइनस की, तो देखिए बाहर तो आपके पास में वन ही रहेगा, लेकिन वन से छोटे नंबर पर ये जीरो हो जाएगा, तो उधर से कितना आ जाएगा कॉस पाई, और कॉस पाई की वैल्यू कितनी होती है बच्चों माइनस वन। जैसे मैं कह रहा था एक बार टू पाई आएगा एक बार पाई आएगा, तो आपके पास में साइन को रिवर्स कर देगा वो, ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये कैसा हो गया डिसकंटिन्यूअस। ऐसे ही आप बाकी पॉइंट्स पर भी चेक कर सकते हो और करने की जरूरत भी नहीं क्योंकि हर बार आपको ऐसा ही मिलने वाला है। क्लियर। फिर चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा question number ten. Question number ten के अंदर देखिए बच्चों आपको एक अगेन एफ डैश एक्स के अंदर एक रिलेशन दिया है, f dash x will be greater than two time f x. देखिए बच्चों इसको अगर आप e to the power minus two x से मल्टीप्लाई कर दें, e to the power minus two x into f dash x minus two into e to the power minus two x into f of x will be greater than zero. अगर बच्चों आपको ये नहीं पता चल रहा है कि e to the power minus two x से ही क्यों किया, तो आप नॉर्मल तरीके से इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व कर ले, तो वहां से इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा आपका e to the power minus two x. ये मैंने इसलिए किया, देखिए एग्जैक्ट बन गया, ये f का डिफरेंशिएशन और ये e की पावर माइनस टू एक्स का डिफरेंशिएशन, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास में f x into e to the power minus two x का डिफरेंशिएशन, ठीक है, और ये आपको क्या दिया हुआ है ग्रेटर देन जीरो। देखिए बच्चों ये एक फंक्शन है, ठीक है, जिसका डिफरेंशिएशन ग्रेटर देन जीरो है, और अगर किसी भी फंक्शन का डिफरेंशिएशन ग्रेटर देन जीरो है, इसका मतलब वो फंक्शन कैसा होगा बच्चों, इंक्रीजिंग होगा। तो आपका f of x into e to the power minus two x होगा, ये हमेशा बच्चों कैसा होगा, एक इंक्रीजिंग फंक्शन होगा, ठीक है। एफ आपकी डोमेन दे रखी है all real number, f of zero पर वैल्यू वन दे रखी है, बच्चों हमेशा इंक्रीजिंग है, ठीक है। तो x की वैल्यू अगर मैं जीरो से बड़ा लूंगा, कोई भी zero x greater than zero, क्योंकि हमें options x greater than zero में दिए हुए हैं, तो f ऑफ जीरो पर वैल्यू एफ ऑफ एक्स से क्या होगी बच्चों, कम होगी, क्योंकि जीरो सबसे नीचे वाला पॉइंट होगा और फंक्शन मेरा इंक्रीजिंग है। तो यहां से मैं कह सकता हूं पॉइंट एक्स पर या पॉइंट अल्फा ले लीजिए, e to the power minus two alpha अल्फा आपका इस इंटरवल का कोई भी एक पॉइंट है तो ये बड़ा होगा बच्चों किससे, एफ ऑफ जीरो से, और एफ ऑफ जीरो की वैल्यू आपको वन दिए। अल्फा को वापस एक्स से रिप्लेस कर दीजिए, so f of x into e to the power minus two x will be greater than one. इसको इधर ले आइए तो f of x will be greater than e to the power two x, ठीक है। F of x e to the power two x से हमेशा ग्रेटर होगा, तो ऐसा ऑप्शन है बच्चों हमारा ऑप्शन नंबर वन। साथ में बच्चों एफ एक्स आपका कैसा होगा, एफ एक्स एक इंक्रीजिंग फंक्शन भी होगा क्योंकि f x e to the power two x से बड़ा है, ये कंडीशन आ गई हमारे पास, ठीक है। और हमें ये दे रखा है एफ डैश एक्स बराबर टू टाइम एफ एक्स, तो एफ डैश एक्स जो होगा वो ग्रेटर देन होगा टू टाइम एफ एक्स, और एफ एक्स की वैल्यू ई की पावर एक्स से बड़ी है तो ये बड़ा होगा आपके पास में टू टाइम ई की पावर एक्स से भी, ठीक है। तो और ई की पावर एक्स एक पॉजिटिव नंबर है, मींस एफ डैश एक्स हमेशा एक ग्रेटर देन होगा, एफ डैश एक्स हमेशा एक पॉजिटिव नंबर होगा, मतलब एफ एक्स आपका कैसा हो जाएगा, एक इंक्रीजिंग फंक्शन हो जाएगा। सो ऑप्शन बी भी बच्चों आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है। फिर चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन में देखिए हमें क्या करना है। इलेवन के अंदर देखिए बच्चों आपको एक डिटर्मिनेंट दी है और साथ में इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू के बारे में बात की है। तो सबसे पहले इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व कीजिए और सॉल्व करोगे तो देखो कितना आएगा, f of x will be equal to cos two x cos x cos two x बाहर, cos square x plus sine square x, cos square x plus sine square x कितना आएगा, इसके बारे में बात करते हैं। Cos square x plus sine square x one होता है, माइनस कॉस टू एक्स और इसके साथ में कितना दे रखा है आपको, इसके साथ में आएगा इधर से माइनस का कॉस स्क्वायर एक्स, यहाँ से प्लस का साइन स्क्वायर एक्स, माइनस का कॉस स्क्वायर एक्स प्लस का साइन स्क्वायर एक्स। फिर आगे बात करते हैं देखो अगली टर्म की तरफ, साइन टू एक्स प्लस का साइन टू एक्स और यहां से कितना आएगा देखो माइनस का sine x cos x minus का sine x cos x, that is minus का two sine x cos x और that will be equal to minus का साइन टू एक्स। तो ध्यान से देखिए बच्चों इसको सिंप्लीफाई करने से कितना आ रहा है, कॉस टू एक्स और ये बच्चों वन हो जाएगा, माइनस का ये कितना होगा cos square x minus sine square x, minus sign common ले लीजिए तो कॉस टू एक्स, तो ये हो जाएगा cos square two x minus minus plus minus that will be equal to sine square two x. फिर से देखो बच्चों cos square theta minus sine square theta that is cos two x plus cos four x ये आ रहा है। और इसे हमें क्या करना है बच्चों, इस एफ एक्स से हमें बताना है कि कौन सा पॉइंट मैक्सिमा होगा, कौन सा पॉइंट मिनिमा होगा और कब आपके पास में कितने सॉल्यूशंस आएंगे। तो बच्चों इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं और देखते हैं कि एफ डैश एक्स कितना आ रहा है। सो एफ डैश एक्स बराबर आ जाएगा हमारे पास कॉस टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन माइनस का two into sine two x और इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा माइनस का four into sine four x.
इसमें से बच्चों टू कॉमन ले लेते हैं, माइनस टू कॉमन ले लेते हैं, तो माइनस टू हमारा पूरा का पूरा कॉमन आ जाएगा। साइन टू एक्स को भी कॉमन ले लीजिए, ये भी बाहर कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ तो बचेगा वन और यहाँ पर बचेगा आपको बच्चों इसका फॉर्मूला लगाएंगे two sine two x cos two x, तो टू साइन टू एक्स तो बाहर आ गया और कॉस टू एक्स बच जाएगा, so that is four time cos two x, ये आ रहा है। अब देखिए बच्चों मैक्सिमा मिनिमा की बात करें तो हमें x इक्वल टू जीरो पर ही सिर्फ पता करना है। देखिए x इक्वल टू जीरो पर ये टर्म जीरो होगी और इसकी वैल्यू जो भी आएगी, लेकिन जीरो इंटू समथिंग जीरो हो जाएगा। लेकिन जीरो से राइट हैंड साइड में देखो बच्चों साइन थीटा भी पॉजिटिव होता है और ये भी एक पॉजिटिव नंबर आएगा, तो पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव पॉजिटिव, लेकिन बाहर माइनस साइन है तो जीरो के इधर नेगेटिव होगा। जीरो के उधर बात करें बच्चों ये पॉजिटिव होगा ये नेगेटिव होगा, तो ये कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ फंक्शन आपका इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग में कन्वर्ट होगा जीरो पे, तो x इक्वल टू जीरो बच्चों आपका क्या है, maximum at x equal to zero, f x की मैक्सिमम वैल्यू आएगी at point x equal to zero. Similarly बच्चों सॉल्यूशंस की बात करें माइनस पाई से पाई में, देखो बच्चों माइनस पाई से पाई में तीन सॉल्यूशन तो इसी के आ जाएंगे, ठीक है। टू एक्स की वैल्यू आएगी आपके पास में माइनस पाई से पाई के अंदर क्या क्या आएगी, माइनस पाई जीरो और पाई, तो x की वैल्यू आ जाएगी आपके पास में minus pi by two, zero और पाई बाई टू, क्योंकि इन तीनों पॉइंट्स पर साइन क्या होगा, जीरो। इसके अलावा बच्चों इसके भी सॉल्यूशंस आएंगे तो आपके पास में एफ डैश एक्स के मोर देन थ्री सॉल्यूशंस आएंगे, ठीक है। जैसे इसके तीन सॉल्यूशन आ रहे हैं, कुछ सॉल्यूशन इसके भी आएंगे, क्योंकि माइनस एक बटा चार कॉस टू थीटा भी होगा माइनस पाई से पाई में, तो सी ऑप्शन आपका सही होगा। एग्जैक्टली तीन नहीं होंगे, तीन से ज्यादा सॉल्यूशन होंगे और पहला ऑप्शन सही होगा। x इक्वल टू जीरो आपका क्या होगा, पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा होगा। यहाँ पर ये फंक्शन आपकी मैक्सिमम वैल्यू को अटेंड करेगा। क्लियर है? चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखिए हमें क्या करना है। इसके अंदर आपको LIMIT कैलकुलेट करनी है वन पॉजिटिव और वन नेगेटिव, ठीक है ना। वन पॉजिटिव और one negative means right hand limit और लेफ्ट, लेफ्ट हैंड LIMIT. यहाँ पर देखो दो चीजें हैं आपके सामने, एक तो यहाँ पर मॉड लगा हुआ है और दूसरा कॉस के अंदर एक टर्म है। तो सबसे पहले राइट हैंड LIMIT के लिए हम यहाँ पर वन पॉजिटिव के लिए बात करते हैं और देखते हैं कि यहाँ से वन पॉजिटिव पर जब मॉड हटेगा तो क्या होगा। तो चलिए बात करते हैं। सो वन एक्स जब एक से बड़ा होगा, वन पॉजिटिव मीन्स जब एक्स वन से ग्रेटर होगा तो देखिए क्या होगा। ये हमारे पास में पहले वाली जो टर्म है इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं, वन माइनस एक्स ब्रैकेट के अंदर है यहाँ पर वन प्लस, देखिए x अगर वन से बड़ा है तो जैसे फॉर एग्जांपल वन पॉइंट वन, तो ये नेगेटिव होगा, तो ये मॉड आपका माइनस साइन के साथ खुलेगा और माइनस साइन के साथ खुलेगा तो ये हो जाएगा आपके पास में माइनस वन माइनस एक्स।
ब्रैकेट बंद और डिवाइड बाई नीचे भी आपके पास में x अगर वन से ग्रेटर होगा तो ये भी माइनस साइन के साथ खुलेगा और ये बन जाएगा आपके पास में one minus x. Cos one upon one minus x ये आपका एज it is रहेगा। आगे बात करते हैं, देखो इसको सिंप्लीफाई किया, one minus x bracket open किया one minus one plus x और divide by minus one minus x. इधर है मेरे पास में cos of one divide by one minus x. इसके बाद में फर्दर इसको देखा तो देखिए क्या होगा, वन से वन कैंसिल आउट हो गया, वन माइनस एक्स स्क्वायर इसके फैक्टर्स होंगे one plus x into one minus x, तो नीचे से कट जाएगा और साथ में आ जाएगा cos of one divide by one minus x. तो x इक्वल टू वन देखिए बच्चों, अब जब इसमें पुट करेंगे हम तो x equal to one positive की अगर हम बात करें तो जैसे इसके अंदर x equal to one put करेंगे तो यहाँ पर बाहर के साइड में आपके पास में क्या हो रहा है, वन प्लस एक्स आ रहा है, तो ये एक फाइनाइट नंबर आ रहा है और यहाँ पर ये अनडिफाइंड है, तो एक फाइनाइट इंटू अनडिफाइंड नंबर आपके पास में क्या होगा, LIMIT डज नॉट एग्जिस्ट, ठीक है ना, LIMIT डज नॉट एग्जिस्ट। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक फाइनाइट नंबर आ रहा है और उसके साथ में ये टर्म आ रही है, तो वहां पर ये आपके पास में LIMIT एग्जिस्ट नहीं करेगी। सो वन पॉजिटिव के ऊपर आपके पास में आएगा कि limit does not exist, so option D will be correct, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, कौन सा, सी ऑप्शन। अब बात करते हैं वन नेगेटिव के ऊपर, तो वन नेगेटिव के ऊपर फिर से देखो, जब x one से लेस होगा तो इसको वापस ब्रेक करते हैं मोड को और देखते हैं कितना आएगा। यहां से आएगा देखो बच्चों वन, फिर है माइनस एक्स और फिर से ब्रैकेट, यहाँ पर वन, वन जब x, x वन से छोटा होगा तो ये क्वांटिटी कैसी होगी, पॉजिटिव, तो ये सीधा ब्रैकेट खुल जाएगा आपके पास में वन माइनस एक्स और डिवाइड बाई नीचे है हमारे पास में वन माइनस एक्स और साथ में आएगा cos of one divide by one minus x. इसको देखो सिंप्लीफाई करते हैं, वन प्लस वन टू, तो ये हो जाएगा one minus two x plus x square और divide by one minus x, और इधर है मेरे पास में cos of one divide by one minus x, तो कितना आएगा देखिए, ये बनेगा वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर और वन माइनस एक्स नीचे भी है तो एक फैक्टर हमारा कट जाएगा और पीछे आएगा वन माइनस एक्स और साथ में है cos of one divide by one minus x. अब देखिए क्योंकि LIMIT हम कहां पर कैलकुलेट कर रहे हैं, x इक्वल टू वन पे, और x इक्वल टू वन जब इसमें पुट करेंगे तो ये टर्म जीरो हो जाएगी। तो इस बार क्या हो रही है, जीरो हो रही है। यहाँ पर तो ये क्या टू आ रही थी इसलिए डज नॉट एग्जिस्ट आ रहा था, बट ये जीरो आ रही है और कॉस के अंदर आप सबको पता है कि वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में आती है, ठीक है। तो ये वैल्यू आपके पास में जो भी होगी जीरो के साथ मल्टीप्लाई होकर के जीरो हो जाएगी। तो ये LIMIT आपकी फाइनाइट होगी बच्चों, और इसका जो आंसर होगा वो हमारे पास में पहला ऑप्शन सही होगा। तो इसका आपका ऑप्शन ए और ऑप्शन डी ये दोनों कैसे हैं बच्चों, करेक्ट है।
क्लियर है? अब आगे चलते हैं अगली तरफ, और अगले आगे देखें हमें क्या दिया गया है। यहाँ पर देखिए बच्चों, ये बहुत ही शानदार सा एक पैसेज आया था, ठीक है, और इस पैसेज के अंदर हमारे पास में चार क्वेश्चंस थे। तो उसके उनको करने के लिए सबसे पहले ये जो हमारे पास में है, ये जो चार स्टेटमेंट सबसे पहले यहाँ पर दिए गए हैं, चार स्टेटमेंट यहाँ पर दिए गए हैं और चार स्टेटमेंट यहाँ पर दिए गए हैं। और ये सारे के सारे जो भी स्टेटमेंट्स है, इन सबको आपको चेक करना है कि कौन सा आपके पास में ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है और कौन सा ऑप्शन इनकरेक्ट है। तो सबसे पहले अगर जैसे हम बात करें कि f x equal to zero पर वन से लेके ई स्क्वायर के बीच में क्या हो रहा है, ठीक है। तो देखिए बच्चों, इसके अंदर जैसे आप वैल्यू पुट करोगे एफ ऑफ वन, तो एफ ऑफ वन की वैल्यू कितनी आएगी, f of one will be equal to आ जाएगा बच्चों वन, लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है जीरो, और माइनस ये भी कितनी होगी जीरो, लॉग वन जीरो हो गया, सो एफ ऑफ वन की वैल्यू वन आ गई। ऐसे ही बच्चों इसके अंदर हमने पुट किया एफ ऑफ ई स्क्वायर, तो ई स्क्वायर पर वैल्यू कितनी आएगी देखो, E square log E square हो जाएगा बच्चों टू, और साथ में आएगा यहाँ से माइनस का ई स्क्वायर और ये फिर से टू, सो माइनस का टू ई स्क्वायर, तो ये आएगा मेरे पास में टू माइनस ई स्क्वायर। और हम सबको पता है कि ई की वैल्यू टू पॉइंट सेवन होती है, तो ये नंबर नेगेटिव आएगा। देखिए वैल्यू वन पे पॉजिटिव आ रही है और टू पर नेगेटिव आ रही है, दोनों ऑपोजिट साइन के, मीन्स इसके बीच में एक बार मेरा एफ एक्स पक्का जीरो होगा, एक इसके बीच में एक रूट लाई करेगा, इसका मतलब मेरा पहला जो ऑप्शन है वो क्या हो गया, सही हो गया। ये बच्चों जो मैं टिक लगा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आगे हमें चेक करने के लिए। पहला ऑप्शन मेरा क्या होगा, सही हो गया। ऐसे ही बच्चों एफ एक्स से रिलेटेड जो भी है पहले वो सारे देख लेते हैं, उसके बाद में बात करेंगे आगे। अगला पॉइंट है देखो बच्चों, limit x tending to infinity f of x, ठीक है ना। आ, इसके अंदर ये आपके पास में दो ऑप्शंस दिए गए, तो इन दोनों में से एक सही होगा एक गलत होगा। देखो बच्चों, हमने अभी वन पर वैल्यू निकाली तो वन आई, ई स्क्वायर पर वैल्यू निकाली तो नेगेटिव आई। अब देखो बच्चों, और जैसे जैसे आप इसमें वैल्यूज बड़ी पुट करोगे, जैसे ई क्यूब पुट करोगे तो यहाँ पर ये जो डेटा है आपके पास में ई क्यूब आएगा, यहाँ से थ्री और यहाँ से माइनस का थ्री इंटू ई क्यूब, तो वहां पर से तो आपके पास थ्री आ रहा है और इधर से माइनस का two time E cube, value और ज्यादा कम हो रही है, और ज्यादा कम हो रही है, तो ऐसे कम होती रहेगी। और जब आप इनफाइनाइट की तरफ जाओगे तो ये वैल्यू बहुत ही ज्यादा छोटी हो जाएगी और नेगेटिव में आएगी। जैसे f of E square negative आ रहा है, ई क्यूब और बड़ा नेगेटिव आएगा, ई की पावर फोर और बड़ा नेगेटिव आएगा, तो नेगेटिव में वैल्यू इंक्रीज होती रहेगी। तो आपकी जो LIMIT आएगी एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी ये सही होगी, और अगर ये सही है तो बच्चों ये कैसा हो जाएगा आपके पास, गलत हो जाएगा। क्लियर है? सिमिलरली बच्चों इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग की बात करें तो ये दोनों ऑप्शन बच्चों आपके सही आएंगे। वन के बाद में आपका जो ये फंक्शन रहेगा वो कैसा रहेगा, डिक्रीजिंग। जैसे अभी हमने देखा था वन पर वन था, वैल्यू डिक्रीज हो रही है, उसके बाद और आपकी डिक्रीज होती ही रहेगी। तो ई से लेके ई स्क्वायर तक तो ये बच्चों आपका कैसा रहेगा फंक्शन, एफ जो है कैसा रहेगा, इंक्रीज, डिक्रीजिंग रहेगा, तो ये कैसा हो जाएगा, गलत, गलत हो जाएगा। इंक्रीजिंग बोला है ना, ई से ई स्क्वायर में इंक्रीजिंग बोला है तो ये गलत है, क्योंकि कैसा रहेगा, वैल्यू वन के बाद में हमेशा डिक्रीज होएगी इसके अंदर। और जीरो से वन के अंदर ये फंक्शन बच्चों इंक्रीजिंग होगा, क्योंकि जीरो पर इसकी LIMIT कितनी आएगी, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये माइनस इन्फिनिटी, कितना होगा, माइनस इन्फिनिटी। और वन के ऊपर वन जा रहा है तो जीरो से वन में इंक्रीजिंग होगा, तो पहला सही हो जाएगा और क्यू आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमने पांच आठ जो हमारे बारह थे ना, बारह में से पांच एफ से रिलेटेड थे, वो सारे के सारे हम लोगों ने सॉल्व कर लिए हैं। क्लियर है। अब बात करते हैं बच्चों आगे की तरफ, और अगला बात करते हैं एफ डैश के बारे में। उसके लिए हमें एफ डैश चाहिए होगा, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। देखो एफ डैश एक्स बराबर कितना आएगा, एफ डैश एक्स बराबर आ जाएगा, देखो एक्स का differentiation one plus log x का differentiation one by x, x का डिफ्रेंशिएशन वन सो माइनस का लॉग एक्स, और लॉग एक्स का differentiation one upon x so minus one, so one से वन कट जाएगा और ये फंक्शन आएगा मेरे पास one by x minus l n x. फिर से चलिए बच्चों बात करते हैं कि क्या होने वाला है। एफ डैश एक्स से रिलेटेड देखिए हमारे पास में काफी सारी टर्म्स है, वो तो सारी टर्म्स चेक कर लेते हैं। सबसे पहले एफ डैश एक्स बराबर zero for some x belong to one से ई, तो जैसे हमने यहाँ पर चेक किया था उसी तरीके से चेक करते हैं। देखिए बच्चों इधर एफ डैश ऑफ वन निकालते हैं, कितना आएगा, एफ डैश ऑफ वन आ जाएगा हमारे पास में। यहाँ वन पुट करोगे तो वन माइनस ये, तो ये पॉजिटिव आ जाएगा। ऐसे ही बच्चों एफ डैश ई निकाला हमने, तो एफ डैश ई कितना आएगा, देखो one by e minus one, one by e minus one. देखो बच्चों ये नंबर नेगेटिव होगा, वन बाई ई आपका वन से छोटा होगा और माइनस वन तो ये नेगेटिव होगा। तो फिर से देखो एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव वैल्यू, मीन्स इसके बीच में एक रूट आपका जरूर आएगा। ऐसे इसको चेक कर लो बच्चों, जीरो से वन के बीच में इसका रूट नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि जीरो पर देखो बच्चों, वन पर ये वैल्यू कितनी आ रही थी, एफ डैश वन कितना आ रहा था, जीरो, और जीरो पर बच्चों इसकी वैल्यू क्या होगी, देखो ये जो फंक्शन है ना ये आपके पास में कैसा है, ये फंक्शन आपके पास में यहाँ पर वन माइनस वन जीरो आई थी ना, हाँ बिल्कुल, ये फंक्शन आपका डिक्रीजिंग होगा हमेशा। क्यों? क्योंकि वन बाई एक्स डिक्रीजिंग होता है और लॉग एक्स इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, लेकिन माइनस से मल्टीप्लाई करने से इंक्रीजिंग वाला डिक्रीजिंग में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो दो डिक्रीजिंग फंक्शन का हमेशा क्या हो जाता है, डिक्रीजिंग आता है। तो ये फंक्शन डिक्रीजिंग होगा तो जीरो पर इसकी जो LIMIT आएगी वो कितनी आएगी, प्लस इन्फिनिटी आएगी। ठीक है ना, एक क्वेश्चन ये भी आपका, चलो ये तो पूछा ही नहीं एक्स टेंडिंग टू जीरो पर LIMIT, लेकिन यहाँ से देखो हमारा ये काम हो गया कि ये फंक्शन मेरा डिक्रीजिंग होगा। बच्चों एफ डैश फंक्शन मेरा हमेशा डिक्रीजिंग होगा, इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग ये है एफ डैश के अंदर। ठीक है, तो ये आपके पास में इसमें बच्चों शायद यहाँ पर डिक्रीजिंग दिया था, एक बार चेक करें क्वेश्चन के अंदर, जो ओरिजिनल क्वेश्चन था उसके अंदर शायद यहाँ पर आपको क्या दे रखा था, डिक्रीजिंग दे रखा था। ठीक है, वैसे इसके अंदर तो यही दिया हुआ होगा आपको इंक्रीजिंग ही। ठीक है, तो इंक्रीजिंग तो ये कहीं पर होगा नहीं, ये फंक्शन तो कैसा रहेगा, डिक्रीजिंग, तो फिर ये दोनों ही गलत हो जाएंगे, जीरो से वन में भी और इसे शायद बच्चों ये था आपके पास में डिक्रीजिंग। ठीक है ना, इसको डिक्रीजिंग कर लो, ठीक है ना, ई से लेके ई स्क्वायर के अंदर एफ डैश कैसा था आपका, डिक्रीजिंग, ठीक है, तो ये ऑप्शन फिर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, और ये ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, गलत हो जाएगा। इसके अलावा बच्चों एफ डैश एक्स की LIMIT की बात करें एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे, देखो एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे ये कितना हो जाएगा जीरो, और ये कितना हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। एफ डैश एक्स की LIMIT कितनी आएगी, माइनस इन्फिनिटी। इसके अलावा बच्चों एफ डैश के बारे में एक क्वेश्चन यहाँ पर, f dash is increasing in zero से वन, ये गलत हो जाएगा क्योंकि एफ डैश तो हमेशा कैसा है आपका, डिक्रीजिंग फंक्शन है, तो आर गलत हो गया। अब दो पार्ट है बच्चों एफ डबल डैश एक्स के बारे में, तो इसको एक बार फिर से डेरिवेटिव करें। देखो वन बाई एक्स का डेरिवेटिव कितना होगा, minus one upon x square, और इसका कितना होगा, माइनस वन अपॉन एक्स। देखो जो LIMIT की बात करें एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे, ये भी जीरो ये भी जीरो, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। और इसी के साथ में बच्चों जो फोर्थ पार्ट है हमारे पास, ठीक है, कि वन से ई के अंदर इसका रूट आएगा या नहीं आएगा, तो वन से ई के अंदर अगर हम बात करें बच्चों तो देखो वन पर भी ये नेगेटिव आएगा और ई पर भी नेगेटिव आएगा, तो दोनों पॉइंट पर नेगेटिव आ रहा है, तो हम कह नहीं सकते हैं कि इसके ऊपर रूट आएगा या नहीं आएगा, तो ये स्टेटमेंट भी हमारे लिए क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही पॉइंट पर ये नेगेटिव है और वैसे नहीं आएगा क्योंकि वैल्यू आपकी डिक्री नेगेटिव नंबर पर नेगेटिव ही आती रहेगी, तो कभी भी जीरो की तरफ ये आपका नहीं जाएगा। और वैसे भी आप इसको चेक भी कर सकते हो, बराबर में जब जीरो करके देखोगे वन से ई के बीच में इसका कोई रूट नहीं आएगा। क्लियर? चलिए अब बच्चों हम अपने ऑप्शंस को देखते हैं। तो ये हमारा सारा कॉम्बिनेशन हो गया कि कौन सा ऑप्शन आपका जो तीन क्वेश्चन है इसके अंदर, एक नहीं तीन क्वेश्चन है और तीनों क्वेश्चन का आंसर एक साथ आएगा। पहले मैं पूछा है करेक्ट कॉम्बिनेशन, देखो फोर्थ फोर्थ एस, तो फोर्थ पहला ही गलत हो गया, तो ये पहला ऑप्शन गलत हो गया। सेकंड सेकंड क्यू, इधर से सेकंड, इधर से सेकंड, इधर से क्यू, वो दोनों तो सही थे लेकिन ये गलत है, तो ये दूसरा ऑप्शन भी गलत हो गया। पहला पहला और पी, फर्स्ट फर्स्ट पी, इधर से फर्स्ट इधर से पहला गलत हो गया, तो तीसरा ऑप्शन गलत हो गया। चौथा ऑप्शन देखो बच्चों, थर्ड थर्ड आर, यहां पर आपके पास में क्या था, थर्ड, इसके अंदर आपसे क्या पूछा था, करेक्ट कॉम्बिनेशन, करेक्ट कॉम्बिनेशन, इसमें बच्चों यहां पर सेकंड होगा, थर्ड नहीं होगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, सेकंड, उधर से थर्ड और इधर से आपके पास में आर। और इसमें एक बार बच्चों इसके मैं ऑप्शंस देखता हूं, उसके बाद डिस्कस करते हैं। देखिए बच्चों यहाँ पर थोड़े से चेंजेज है, इस चेंजेज के साथ में देखते हैं। एक तो यहाँ पर जो डिक्रीजिंग जो मैंने करवाया था वो सही था। इसमें देखो पहला जो ऑप्शन है ना वो है फोर्थ फर्स्ट एस, देखो फोर्थ गलत हो गया, इसका मतलब ये ऑप्शन तो नहीं होगा। इसमें फर्स्ट सेकंड और आर, फर्स्ट सेकंड और आर, फर्स्ट सेकंड के साथ में आर, ठीक है, तो आर गलत हो गया तो ये गलत हो जाएगा। इसमें third fourth and P, third गलत हो गया इसलिए गलत। इसमें बच्चों आपके पास में सेकंड थर्ड और एस है बच्चों, देखो सेकंड भी सही है, थर्ड भी सही है और एस भी सही है, ठीक है, इसलिए आपका जो फोर्थ ऑप्शन होगा बच्चों वो सही होगा। ऐसे ही बच्चों आपको अगले दोनों क्वेश्चंस में काम करना है। अगले क्वेश्चन के अंदर भी, क्योंकि ये हमारे पास में उधर से पहले दो सही थे, यहाँ पर आखिरी तीन और इसके अंदर पहला और चौथा, इसको याद रखेंगे तो अगली स्लाइड पे जाएंगे तो ये शायद मिट जाएगा, ठीक है, शायद रहेगा तो पता नहीं, चलो देखते हैं। हाँ चलो रह गए हैं, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, अपना काम आसान हो जाएगा। इसमें बच्चों इनकरेक्ट कॉम्बिनेशन पूछा है और इसमें देख लेते हैं एक बार, पता नहीं इन्होंने ऑप्शन इसमें सही लिख रखे हैं या नहीं। अगर आपको इसमें दिक्कत आ रही हो तो आप आईआईटी का जो मेन पेपर है ना उसमें से देख लेना इसको एक बार, ठीक है। चलिए इनकरेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, इसके अकॉर्डिंग देखते हैं पहले तो। इसके करस्पॉन्डिंग देखो हमारे पास में कौन कौन से हैं, सेकंड थर्ड और पी। तो सेकंड देखो, सेकंड तो सही है आपका, थर्ड भी सही है और पी भी सही है, तो ये तो इनकरेक्ट नहीं होगा, ठीक है ना, पहला तो इनकरेक्ट नहीं होगा। दूसरे में देखते हैं सेकंड फोर्थ और क्यू, सेकंड फोर्थ और क्यू, तो इसके करस्पॉन्डिंग तो ये क्या हो गया बच्चों, ये इनकरेक्ट हो गया। फर्स्ट थर्ड और पी, फर्स्ट थर्ड और पी ये करेक्ट है। थर्ड फर्स्ट और आर, थर्ड थर्ड आपके पास में गलत हो गया तो ये भी इनकरेक्ट है। तो इसके करस्पॉन्डिंग तो ये इनकरेक्ट होगा, ये भी, बट इसमें शायद कुछ चेंजेस है तो एक बार आप ओरिजिनल पेपर में देख लीजिएगा। क्लियर। फिर देखते हैं बच्चों अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या है। अगले क्वेश्चन के अंदर अगेन आपसे करेक्ट कॉम्बिनेशन पूछा, इसके करस्पॉन्डिंग देखते हैं पहले तो सेकंड थर्ड और एस, सेकंड यहाँ से थर्ड और यहाँ से एस, तो इसके करस्पॉन्डिंग ये आपका पहला वाला क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में अगला है आपके पास में फर्स्ट सेकंड और आर, फर्स्ट सेकंड और आर, ये इनकरेक्ट हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, ठीक है ना। इसके करस्पॉन्डिंग तो ये सही है, सेकंड थर्ड और एस। इसके बाद थर्ड फोर और पी, ये गलत हो जाएगा क्योंकि थर्ड गलत है। इसके बाद में फोर्थ फर्स्ट और एस, ये गलत है तो ये गलत हो जाएगा। तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो सही कॉम्बिनेशन है वो सेकंड थर्ड और एस वो वाला पार्ट आपका सही हो जाएगा। क्लियर है। तो ये थे आपके एक पैसेज टाइप का क्वेश्चन आया था, बड़ा ही शानदार सा क्वेश्चन था, बट बहुत ही आसानी से आप लोग इसको देख सकते हैं। क्लियर है। तो चलिए बच्चों बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 में देखिए क्या करना है आपको। सबसे पहले तो आपको देखिए कुछ फंक्शंस दिए गए हैं जिनकी डोमेन और रेंज दी है, आर से आर माइनस पाई पाई टू से पाई पाई टू से आर, इससे आर और आर से आर, चार फंक्शंस जिनकी डोमेन और को डोमेन आपको दी गई है। यह है बच्चों एफ एक्स इक्वल टू, ये इक्वल टू का साइन है यहाँ पर, equal to sine of this. आपको देखना है कि कहाँ कौन सा फंक्शन कंटिन्यूअस है, कौन सा नॉन डिफरेंशिएबल है, ये सारे मतलब कंटिन्यूअस और DIFFERENTIABILITY के बारे में बात करनी है हर केस के अंदर। तो देखिए बच्चों सबसे पहले तो क्योंकि हमें इस तरीके का क्वेश्चन दिया हुआ होता है ना जिसमें ऐसे ऑप्शंस होते हैं, तो हमेशा इस तरीके से चेक किया करो। ये देखो बड़ा ही सिंपल है, एफ टू, ठीक है ना। एफ टू एक्स क्या दे रखा है आपको, mod sine x upon tan inverse x, और एक्स इक्वल टू जीरो पर देखो बच्चों इसकी अगर CONTINUITY की बात करें तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन है, बच्चों एफ ऑफ वन पॉजिटिव की बात करेंगे, एफ ऑफ जीरो पॉजिटिव की, तो एफ ऑफ जीरो पॉजिटिव पे साइन एक्स आपके पास साइन एक्स हो जाएगा, टेन इनवर्स एक्स, ऊपर नीचे एक्स से डिवाइड करेंगे तो ये भी वन आ जाएगा, बिल्कुल सही है। लेकिन बच्चों एफ ऑफ जीरो माइनस की जब बात करेंगे तो एफ ऑफ जीरो माइनस पर ये माइनस साइन के साथ खुलेगा और ये प्लस टेन इनवर्स एक्स ही रहेगा, तो ये माइनस वन आ जाएगा। तो ये एक्स इक्वल टू जीरो पर कंटिन्यूअस नहीं है। और ऐसा देखिए एक ही ऑप्शन है आपके पास, not continuous at x equal to zero, that is one. तो बच्चों आपका जो सेकंड पार्ट है ना उसमें वन आएगा। देखो इसमें भी नहीं दिया हुआ, इसमें भी नहीं दिया हुआ, सिर्फ ये दो ऑप्शंस में दिया गया है, बी और डी में से। अब इसके बाद में देखो बच्चों जो आपके पास में इसमें सेम दे रखा है ना उसको करने की जरूरत नहीं है, बाकी दूसरे वाले को चेक कर लीजिए। तो देखो एस के अंदर तीन दे रखा है आपको, इसमें एस को चेक करने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा देखिए आर और आर के अंदर दो और चार दे रखा है, पी में चार और दो उल्टा दे रखा है। अब पी और आर में से देखो बच्चों जो भी आपके पास में है ना इजी लग रहा है ना उसको चेक कर लो। तो देखो मेरे हिसाब से ये वाला बड़ा आसान रहेगा, इसको चेक कर लेते हैं। देखो अगेन क्योंकि x इक्वल टू जीरो पर ही आपको ऑप्शन दे रखे हैं तो जीरो पर ही बात करनी, पहले CONTINUITY की बात करते हैं। F of zero positive, f of zero positive पर जब बात करेंगे तो ये कितना बनेगा बच्चों, लॉग टू। साइन के अंदर लॉग टू जाएगा तो लॉग टू एक इरेशनल नंबर है और हर इरेशनल नंबर जो पाई पाई टू का मल्टीपल नहीं है वहां पर साइन एक्स आपका क्या होगा बच्चों, साइन लॉग टू। अच्छा थोड़ा सा इसका ऑलमोस्ट वैल्यू की अगर बात करें तो लॉग टू जो होगा आपके पास में जीरो से वन के बीच में होगा और जीरो से वन के बीच में होगा तो साइन जीरो से वन के बीच में पॉजिटिव होता है और यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, ग्रेटेस्ट इंटीजर है तो इसकी वैल्यू जीरो आएगी। ऐसे ही एफ ऑफ जीरो माइनस की वैल्यू भी बच्चों जीरो आएगी और एफ ऑफ जीरो की वैल्यू भी कितनी आएगी, जीरो, क्योंकि वो लॉग टू की तरफ ही अप्रोच करना है हर बार, तो सब के सब जीरो है, मीन्स ये फंक्शन बच्चों कंटिन्यूअस रहेगा आपका, ठीक है। तो ऐसा कोई ऑप्शन जिसके अंदर आपके पास में continuous at x equal to zero, ठीक है ना, तीसरे के अंदर continuous at x equal to zero, ठीक है ना, ये ऑप्शन आपको दिया हुआ है सेकंड वाला, ठीक है। इसके अलावा आपके पास में जो ऑप्शंस है उसके अंदर डिफरेंशिएबल और उसके डेरिवेटिव की डिफरेंशिएबल की बात, DIFFERENTIABILITY की बात कर रही चल रही है। तो देखो बच्चों यहाँ पर जब आप बात करेंगे, ठीक है, तो इसके अंदर जो पहला जो पार्ट है, ठीक है, आ, तो इसके अंदर अभी हम आगे और भी देख सकते हैं। कैसे देख सकते हैं, देखो इसकी DIFFERENTIABILITY की बात करें तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है बच्चों, ठीक है, और ग्रेटेस्ट इंटीजर है तो अभी भी देखो बच्चों DIFFERENTIABILITY के बारे में आपके बात हो सकती है, differentiable at x equal to zero and its derivative is continuous at x equal to zero. अब देखो बच्चों ये क्योंकि जीरो पर कंटिन्यूअस है ना तो इसको डिफरेंशिएबल होना ही पड़ेगा।
क्यों? क्योंकि ये फंक्शन ही ऐसा है, वहां पर उस पॉइंट पर ये फंक्शन ही ऐसा है कि जहां पर आपके पास है वो ब्रेक नहीं होगा। X इक्वल टू जीरो पर वो y इक्वल टू जीरो वाली लाइन ही बनेगी दोनों साइड पर, तो वहां पर उसका डेरिवेटिव भी डिफरेंशिएबल होगा, कंटिन्यूअस होगा। तो differentiable at x equal to zero and its derivative is continuous at x equal to zero, सब कुछ बच्चों वहां पर वो आपके पास में जीरो ही आएगा। इसका मतलब इसके अंदर आपके पास में कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, इसके अंदर आ गया बच्चों आपके पास में थर्ड के अंदर आ गया आपके पास में फोर्थ, और थर्ड मीन्स are के अंदर फोर्थ आ गया, तो आर के अंदर फोर्थ आ गया तो बच्चों आपका कौन सा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर भी आप चेक कर सकते हो, पहले वाला जैसे आपके पास में कंटिन्यूअस आ जाएगा, x इक्वल टू जीरो पर जब CONTINUITY की बात करोगे तो दैट इज कंटिन्यूअस, लेकिन डिफरेंशिएबल नहीं आएगा। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव अलग अलग होगा, ठीक है, क्योंकि साइन ऑफ दिस आपको दे रखा है तो यहाँ से आप उसको चेक कर सकते हो। सिमिलरली लास्ट वाले को भी आप चेक कर सकते हो। क्लियर है? आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर 17। देखिए क्या है 17 में, एफ आर से आर में एक differentiable function f of zero one दे रखा है और आपको एक इक्वेशन दे रखी है ऐसी, और यहाँ से आपको लॉग एफ ऑफ 4 की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखिए बच्चों जब भी डिफरेंशिएबल इक्वेशन को सॉल्व करना होता है तो हम जीरो पुट कर देते हैं सबको। ये बन जाएगा f of zero into f dash of zero, f dash of zero, साथ में बच्चों ये बन जाएगा f dash of zero into f of zero. F of zero बच्चों वन दे रखा है, इसको वन पुट कर दो तो इधर बन जाएगा two time f dash of zero, तो एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू आ गई मेरे पास वन बाई टू। अब बात कर लेते हैं फंक्शन की। इसके अंदर इस बार क्या करते हैं बच्चों, देखो y को जीरो पुट कर देते हैं तो एफ ऑफ एक्स बराबर f of x f dash of zero जिसकी वैल्यू कितनी है बच्चों one by two, plus y को जीरो पुट किया हमने तो ये एफ डैश एक्स ही रहेगा और एफ ऑफ जीरो जिसकी वैल्यू वन है तो ऐसी इक्वेशन बनेगी। यहाँ से आएगा f of x by two बराबर एफ डैश एक्स, इसके इधर आके बाई टू हो जाएगा, इसको एफ एक्स से डिवाइड कर दिया सो वन बाई टू बराबर f dash x upon f x. इसको आप बच्चों दोनों साइड इंटीग्रेट कर सकते हो। इंटीग्रेशन करने से ये बनेगा आपके पास लॉग एफ ऑफ एक्स बराबर कितना बनेगा एक्स बाई टू, तो एफ एक्स बराबर बन गया बच्चों प्लस सी, तो एफ एक्स बराबर बन जाएगा lambda time e to the power x by two. ठीक है, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन दे रखी है तो यहाँ से लेमडा वन आ जाएगा, ये वन ये जीरो तो लेमडा बराबर वन, सो एफ एक्स बराबर ई की power x by two. Log ले लीजिए, so log f of x बराबर आ जाएगा बच्चों एक्स बाई टू। ठीक है, अब देखो आपको क्या पुट करना है, लॉग एफ ऑफ फोर चाहिए आपको, तो एक्स को फोर पुट कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा फोर बाई टू बराबर टू। तो बहुत ही एकदम आसान सा क्वेश्चन था और ये था बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। क्लियर है? तो चलिए बच्चों बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर एटीन। और क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, आ, काफ़ी अच्छा सा क्वेश्चन है, एक शानदार सा। सो डिस्कस करते हैं इसके बारे में। सबसे पहले तो देखिए आपको दिया गया है क्वेश्चन के अंदर कि for every Twice differentiable function f R से माइनस टू से टू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसके अंदर क्वेश्चन की जान है ये जो यहाँ पर लिखी गई है ना, माइनस टू से two, with f of zero का square plus f dash of zero का होल स्क्वायर बराबर eighty five, which of the following statement is are true. ठीक है, तो चलिए बात करते हैं। देखिए देखो आपको इसके करस्पॉन्डिंग इन सारे ऑप्शंस को चेक करना है, चारों के चारों ऑप्शंस बिल्कुल अलग अलग है। और देखते हैं सबसे पहले पहला ऑप्शन क्या है। There exist R S belong to real number where R will be less than S such that f is one one on the open interval R to S। ठीक है, क्या है देखो कि आपको ये बोला गया कि आर और एस कोई भी दो नंबर ऐसे होंगे जहां पर आर एस से छोटा है such that f is one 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 on the open interval R से एस, और उस इंटरवल के अंदर आपका जो फंक्शन एफ है वो वन वन होगा। मीन्स इसके अंदर आपको देखना है कि क्या कोई ऐसा एक इंटरवल भी पॉसिबल है क्या जहां पर ये फंक्शन आपका वन वन पॉसिबल है, क्योंकि इसमें आपको पूरी डोमेन के लिए नहीं बोला गया, एक इंटरवल के लिए बोला गया कि आर से एस जहां पर ये वन वन हो सकता है क्या। तो बिल्कुल देखिए बच्चों ये ऑप्शन सही होगा आपका, क्यों सही होगा उसके बारे में बात करते हैं। देखिए आपको दे रखा है कि एफ ऑफ जीरो का square plus f dash of zero का स्क्वायर है वो 85 है, फंक्शन की रेंज ये है और डोमेन ये है माइनस टू से टू, ठीक है, और ट्वाइस डिफरेंशिएबल फंक्शन है, फंक्शन हमारा डिफरेंशिएबल है। तो देखो कि अगर एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू फॉर एग्जांपल देखो इन दोनों का जो सम दे रखा है वो हमें 85 दे रखा है, क्लियर है, और एफ डैश ऑफ जीरो जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं जीरो ले लेता हूं, ठीक है, तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एफ ऑफ जीरो का स्क्वायर आ जाएगा मेरे पास में 85। क्यों? क्योंकि ऐसा तभी पॉसिबल नहीं हो सकता, एक छोटे से इंटरवल की बात चल रही है कि जहां पर ये मतलब तभी स्टेटमेंट गलत हो सकता है जब ये कांस्टेंट फंक्शन बन जाए, और अगर हम ये प्रूव कर दें कि ये कांस्टेंट फंक्शन नहीं है, इसका मतलब चाहे फंक्शन ऐसा जा रहा हो या ऐसे जा रहा हो या वापस भी घूम रहा हो, तो भी एक कोई ना कोई एक इंटरवल ऐसा जरूर होगा जहां पर आपका फंक्शन कैसा हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। तो देखिए अगर कांस्टेंट फंक्शन होगा तो वहां पर एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो होगी और एफ ऑफ जीरो का जो होल स्क्वायर है वो 85 होगा, और वहां पर एफ ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, रूट एटी फाइव आ जाएगी, ठीक है। और एफ ऑफ जीरो का रूट एटी फाइव आ गया तो गड़बड़ हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि जैसे मैंने कहा था कि बच्चों ये पूरे क्वेश्चन की जान है आपकी, इसकी माइनस टू से टू, अगर इसकी कोडोमेन ये है तो इसकी रेंज बच्चों रूट एटी फाइव नहीं आ सकती। क्यों? क्योंकि रेंज जो होती है वो कोडोमेन का सबसेट होती है, उसका पार्ट होती है। इसका मतलब एफ डैश जीरो जीरो नहीं होगा और एफ डैश जीरो जीरो नहीं होगा, इसका मतलब आपका फंक्शन चाहे ऐसे जा रहा हो, चाहे फंक्शन आपका ऐसे जा रहा हो, चाहे फंक्शन आपका ऐसे घूम रहा हो, कोई ना कोई एक इंटरवल are से एस ऐसा जरूर होगा जहां पर आपका फंक्शन कैसा होगा, वन वन होगा। इसलिए आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है और यही बच्चों आपको हर ऑप्शन में इसी तरीके से चेक करना है कि कौन सा ऑप्शन सही है और कौन सा गलत है। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है बच्चों वो आपका बिल्कुल सही आंसर है। क्लियर? आगे बात करते हैं बच्चों दूसरे ऑप्शन की तरफ, और दूसरे ऑप्शन में क्या करना है देखो, there exist x naught minus four से जीरो, माइनस फोर से जीरो के अंदर कोई एक्स नॉट ऐसा होगा क्या जहां पर एफ डैश एक्स नॉट की वैल्यू लेस देन और इक्वल टू वन होगी। देखिए बच्चों एफ डैश एक्स नॉट एक कोई इंटरवल दे रखा हो माइनस फोर से जीरो, ऐसा कहां पर पढ़ा था हम लोगों ने, याद कीजिए एल एम वी टी, ठीक है ना, लाग्रांज मीन वैल्यू थ्योरम क्या होती है बच्चों। देखो इस इंटरवल के अंदर अगर मैं एल एम वी टी लगाता हूं तो मेरे को मिलेगा एफ ऑफ एक्स नॉट बराबर f of zero minus f of minus four divide by zero minus of minus four, zero zero of minus four, और इसका बच्चों क्या लेना है मेरे को, मॉड भी लेना है, ठीक है। तो देखो बच्चों इसमें आपके एसएमई का इनइक्वलिटी जनरेट की गई है यहाँ पर, और इनइक्वलिटी जनरेट की गई है तो ये इनइक्वलिटी क्या होल्ड होगी क्या? तो देखिए बच्चों आते फिर से बच्चों इसका जो मैक्सिमम वैल्यू कब हो सकता है, ये जो है इसका मैक्सिमम वैल्यू तब हो सकता है बच्चों जब ये मैक्सिमम आ जाए और ये आपके सामने कैसा हो जाए, मिनिमम हो जाए, तभी इसकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू हो सकती है। और बच्चों इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, देखो एफ की आपकी कोडोमेन ही ये दी गई है तो इसकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू हो सकती है बच्चों टू, और minus f of minus four की जो मिनिमम वैल्यू हो सकती है यहाँ से वो कितनी हो सकती है बच्चों, माइनस टू, और डिवाइड बाई नीचे आ जाएगा फोर। तो एफ ऑफ एक्स नॉट की बच्चों ये मैक्सिमम वैल्यू होगी, और अगर ये मैक्सिमम वैल्यू है तो एफ ऑफ एक्स नॉट के अंदर हमारे पास में एक रिलेशन आ गया कि दो प्लस दो चार बटे चार, ये हमेशा कैसा रहेगा बच्चों, ये हमेशा एक या एक से छोटा ही रहेगा, क्योंकि ये इसकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू है। इसके अलावा अगर और कोई भी आप वैल्यूज लोगे इस इंटरवल के अंदर तो वो वैल्यू हमेशा आपकी एक से कम होगी, क्योंकि इसकी कोडोमेन माइनस टू से टू दे रखी है, इसलिए यही बच्चों इसकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू होगी। क्लियर? आगे चलते हैं बच्चों तीसरे ऑप्शन की तरफ, और तीसरा ऑप्शन क्या है देखिए बच्चों, limit x tending to infinity f of x कितना होगा। चलिए एक बार इसको मिटा देते हैं। ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही था, दूसरा ऑप्शन भी बच्चों हमारा बिल्कुल सही है। तीसरे ऑप्शन के बारे में बात करते हैं। देखो बच्चों limit x tending to infinity f of x बराबर वन, इसका क्या मीनिंग हुआ देखो बच्चों, limit x tending to infinity पर मतलब क्या हुआ देखो बच्चों, ये मेरा एक्स एक्सिस है, ये मेरा वाई एक्सिस है। जब मैं इंफिनिटी की तरफ अप्रोच करूंगा, ठीक है ना, इधर जब मैं इंफिनिटी की तरफ अप्रोच करूंगा ठीक है, तब मेरे फंक्शन की जो वैल्यू है वो y इक्वल टू वन की तरफ अप्रोच करनी चाहिए, ठीक है। और y इक्वल टू वन की तरफ अप्रोच करने का क्या मतलब है बच्चों, y इक्वल टू वन की तरफ अप्रोच करने का मतलब ग्राफ आपका या तो इधर आ रहा होगा और या बच्चों आपका ग्राफ इधर से होकर के इधर जा रहा होगा, यही कुछ मीनिंग होगा। तो चलिए देखते देखिए क्या ये ऐसा पॉसिबल होगा क्या। तो देखिए बच्चों, आपका ग्राफ इस पॉइंट की तरफ अप्रोच कर रहा है और इस पॉइंट की तरफ अप्रोच कर रहा है, तो इसका मतलब ये हो गया कि जैसे ही ये इन्फिनिटी की तरफ टेंड करेगा तो वहां पर एफ डैश एक्स कितना होगा बच्चों, जीरो होगा। और एफ डैश एक्स अगर जीरो हो गया मेरे पास, ठीक है, एफ डैश एक्स अगर जीरो हो गया तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि वापस वही बात देखो यहाँ से, ठीक है ना, एफ ऑफ जीरो का square plus f dash of zero का स्क्वायर, ठीक है, यहाँ से कितना हो जाएगा, इस अगर ये जीरो की को किसी भी पॉइंट पर, ठीक है ना, ये जीरो के बाद में किसी भी पॉइंट के ऊपर, ठीक है, अगर मैं इनफाइनाइट की तरफ जैसे अप्रोच कर रहा हूँ, ठीक है, और मेरा ग्राफ अगर इस लाइन की तरफ अप्रोच कर रहा है और इस लाइन की तरफ अप्रोच करने का मतलब एफ डैश एक्स जीरो हो गया और एफ डैश एक्स जीरो हो गया, तो वही एफ ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एट्टी फाइव। एक तो बच्चों इसको आप इस तरीके से देख सकते हो। दूसरा देखो एक चीज और आप इसके अंदर कर सकते हो, देखो एक फंक्शन ले लीजिए एफ एक्स बराबर root eighty five sine x, देखिए एफ एक्स बराबर एक फंक्शन ले रहा हूं मैं sine of root eighty five x, ठीक है। तो देखो इसका डिफरेंशिएशन एफ डैश एक्स कितना होगा बच्चों, अच्छा मैंने यही क्यों लिया, अभी देखो आपको समझ में आ जाएगा। Root eighty five into sine, sine का डिफरेंशिएशन क्या हो जाता है, cos root eighty five x. X equal to zero पर देखो बच्चों इसको सेटिस्फाई कर रहा है, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, या ये कहें कि मेरे को ये क्या चाहिए, एक्स इक्वल टू जीरो, ठीक है, एक्स इक्वल टू जीरो पर ये क्या हो जाएगा, f of zero, f of zero की वैल्यू जीरो हो गई और ये हो गया एटी फाइव, कॉस जीरो की वैल्यू जीरो वन, तो ये कितना हो जाएगा, इसको सेटिस्फाई कर जाएगा एक्स इक्वल टू जीरो पे। तो ये जो दिया गया जो रिलेशन है ना उसको ये सेटिस्फाई कर रहा है। लेकिन देखिए बच्चों एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे ये जो मैंने फंक्शन लिया है sine of root eighty five x, या मैं जो लूंगा cos of root eighty five x और उल्टा करूंगा साइन के अंदर, दोनों में से जो भी मैं लेकर के देखूंगा, ठीक है, वैसे तो साइन वाला ही होगा तभी मतलब ये इस रिलेशन को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे देखिए बच्चों इसकी LIMIT आपकी वन नहीं आएगी, ठीक है, इसलिए ये ऑप्शन बच्चों आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ये सही था, ये सही था, ठीक है, ये दोनों तो बिल्कुल सही थे, ये गलत है। अब देखिए बच्चों लास्ट ऑप्शन की तरफ देखते हैं, ऑप्शन नंबर फोर में देखिए हमें क्या करना है।
ऑप्शन नंबर फोर के अंदर देखिए हमें करना है, ए बी सही है मेरा, सी गलत है। डी के अंदर देखिए फिर से आपको दो इंटरवल दे रखे, माइनस एक इंटरवल दे रखा है ए माइनस चार से चार such that f of a plus f dash of a बराबर zero, f double dash a and f dash of a will be not equal to zero. Means ये ये कहना चाह रहा है कि अगर मैं माइनस चार से चार के अंदर इंटरवल के अंदर अगर कोई नंबर लेता हूं तो वहां पर ये कंडीशन तो मेरी जीरो होगी, बट ये condition not equal to zero होगी। क्या ऐसा होने वाला है? तो चलिए चेक करते हैं बच्चों। देखिए बच्चों एक चीज जो हमारी यहाँ पर काम में आएगी इस क्वेश्चन के अंदर, हमें यहाँ पर दे रखा है एफ ऑफ जीरो का square plus f dash of zero का स्क्वायर, ठीक है, और एफ ए और एफ डबल डैश ए और एफ डैश ए, इसी से देखिए हमें क्लिक कर रहा है एक चीज क्या, कि अगर हम एक ऐसा फंक्शन मान लो f square x plus f dash x का होल स्क्वायर, एक जी एक्स इस, इस, इसको क्या मान लिया, एक फंक्शन मान लिया। इसी को क्यों माना, क्योंकि मेरे को ऐसा डेटा दिया हुआ था और इससे मेरे पास में ऐसा डेटा भी आने वाला है, ठीक है। इसको डिफ्रेंशिएट किया मैंने तो जी डैश एक्स कितना आ गया मेरे पास, जी डैश एक्स आ गया बच्चों two f of x into f dash x, साथ में बच्चों यहां से आएगा two time f dash x into f double dash x. तो यहां से क्या हो गया देखो बच्चों, यहां से टू एफ डैश एक्स मेरे पास में बाहर कॉमन आ जाएगा, ठीक है, और क्या हो जाएगा, और साथ में देखो बच्चों यहां पर आ जाएगा मेरे पास में एफ ऑफ एक्स बच जाएगा और यहां पर बच जाएगा बच्चों एफ डबल डैश एक्स। अब देखो बच्चों मेरे पास में ऐसा प्रोडक्ट तो आ गया, अगर मैं ऐसा प्रूव कर देता हूं कि जी डैश एक्स मेरा इस इंटरवल में किसी एक पॉइंट पे जीरो होगा तो ये कंफर्म है कि इन दोनों में से एक क्वांटिटी को जीरो होना ही पड़ेगा, ठीक है। तो पहले तो मेरे को ये चीज प्रूव करनी पड़ेगी कि इस इंटरवल के अंदर जी डैश एक्स मेरा एक बार जीरो जरूर होगा, ठीक है, इस चीज को प्रूव करेंगे देखो अभी। साथ में बच्चों इसके अंदर ये भी प्रूव करना है हमें कि इसमें f dash x non zero होगा और ये दूसरे वाली जो क्वांटिटी है ना ये जीरो होगी। अब देखो बच्चों ये कैसे करेंगे, बड़ा ही भयंकर काम है, लेकिन देखिए चलो करते हैं। एक चीज आ रही है देखो हमारे पास, इसके अंदर अगर बच्चों मैं x को जीरो पुट कर देता हूं तो एफ डैश जीरो का square plus f of zero का स्क्वायर मेरे को 85 दिया है। इसका मतलब ये हो गया बच्चों ये जी फंक्शन है उसके अंदर जीरो पर मेरे पास में उसकी वैल्यू कितनी है, 85 है, ठीक है। अच्छा एक चीज और देखो बच्चों इस जी फंक्शन के बारे में, क्या देखो अगर f की कोडोमेन है मेरी माइनस टू से टू, ठीक है, f की कोडोमेन है मेरे पास माइनस टू से टू, तो अगर मैं कोई भी दो इंटरवल लेता हूं, ठीक है ना, पहला इंटरवल लिया मैंने माइनस चार से जीरो, तो क्योंकि देखो एल एम वी टी जो लगती है ना वो ओपन इंटरवल में ही लगती है, ठीक है, जीरो पर मैं बात नहीं करूंगा, और जीरो से चार के बीच में मैंने दूसरा इंटरवल ले लिया जीरो से चार।
यहां पर तो देखो बच्चों मैंने एल एम वी टी लगाई भी थी, माइनस चार से ओपन इंटरवल में एफ डैश एक्स not क्या आया था, लेस देन और इक्वल टू वन। सिमिलरली बच्चों आप इस इंटरवल में भी लगा के देख लीजिए, जीरो से चार वाले में, इसमें भी आपको यही कंडीशन मिलेगी, f naught of x naught will be less than और इक्वल टू वन। ठीक है, तो बच्चों अगर ये कंडीशन मिल रही है मेरे पास, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि इस इंटरवल का अगर मैं कोई भी पॉइंट लेता हूं, ठीक है, तो उसका डिफरेंशिएशन हमेशा मेरा कैसा होगा, एक या एक से छोटा होगा। इसका देखो बच्चों ये एक मीनिंग हुआ आपके पास सिंपल सा, ये जो क्वांटिटी है आपके पास में ये हमेशा कैसी रहेगी, लेस देन और इक्वल टू वन। ठीक है ना, इनमें से कोई भी मैं क्वांटिटी ले लूं ये हमेशा एक या एक से छोटा रहेगा, लेकिन कब, इन इंटरवल्स के अंदर, ठीक है ना, इस इंटरवल के अंदर वो एक से छोटा रहेगा। साथ में ही बच्चों एफ स्क्वायर एक्स, इसकी देखो कोडोमेन माइनस टू से टू है, तो इसकी रेंज मैक्सिमम कहां तक जा सकती है बच्चों, चार तक जा सकती है, चार से बाहर नहीं जा सकती। तो एफ स्क्वायर एक्स की जो वैल्यू होगी वो मेरे पास में मैक्सिमम कितनी जा सकती है बच्चों, चार जा सकती है, फोर हो सकती है। तो ये मैक्सिमम चार हो सकता है और एक हो सकता है, कब, इन दोनों इंटरवल के अंदर। इसका क्या मतलब हुआ देखो बच्चों, अच्छा एफ आपको ट्वाइस डिफरेंशिएबल फंक्शन दिया गया है, मतलब एफ आपका कंटिन्यूअस भी है और डिफरेंशिएबल भी है, और उसका जो डिफरेंशिएबल है वो भी। देखो बच्चों जी ऑफ जीरो की बात करें तो जी ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी थी मेरे पास, 85, ठीक है, और जीरो के पहले और जीरो के बाद में मेरी वैल्यू कितनी हो सकती है बच्चों, मैक्सिमम कितनी हो सकती है, फाइव हो सकती है, क्योंकि इसकी चार हो सकती है, इसकी पांच हो सकती है, ठीक है। तो इन इंटरवल के अंदर इधर मेरे पास में क्या हो रहा है कि ये जो वैल्यू है मेरे पास में इस इंटरवल के अंदर माइनस फोर से जीरो या जीरो से फोर में, ठीक है, मैं फाइव की तरफ अप्रोच कर रहा हूं, किधर, फाइव की तरफ, ठीक है। अब इसका क्या मीनिंग हुआ होगा बच्चों, इसका मीनिंग ये हुआ है कि यहां पर मैं चाहे जैसे भी घुमा होऊंगा, अगर मेरे को एक कंटिन्यूअस फंक्शन बनाना है, क्योंकि देखो ये भी कंटिन्यूअस, ये भी कंटिन्यूअस, ये सब कंटिन्यूअस है क्योंकि डिफरेंशिएबल है, तो जी डैश एक्स कैसा आएगा, जी एक्स कैसा आएगा मेरे पास, एक कंटिन्यूअस फंक्शन आएगा। तो कंटिन्यूअस फंक्शन बनाने के लिए मेरे को देखो माइनस फोर से जीरो के अराउंड तो बच्चों फाइव के अराउंड घूमना पड़ेगा, ठीक है, उसके नीचे, लेकिन जीरो पर एट्टी फाइव लाने के लिए बच्चों मेरे को इधर जाना पड़ेगा, फिर वापस मेरे को फाइव की तरफ आना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि जैसे ही आप एक कंटिन्यूअस और एक डिफरेंशिएबल फंक्शन बनाएंगे, ठीक है, जी ऑफ जीरो की वैल्यू क्योंकि 85 है, ठीक है, तो यहां पर एक पॉइंट ऐसा जरूर आएगा जहां पर आपका कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल फंक्शन, ठीक है ना, फाइव से 85 की तरफ जाएगा, किधर से, फाइव से 85 की तरफ जाएगा, ठीक है, तो एक पॉइंट तो कहीं ना कहीं ऐसा जरूर आएगा बच्चों जहां पर उसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, जीरो होगा। तो इससे हमने ये प्रूव कर दिया कि हमारा जी डैश एक्स जो होगा वो क्या होगा, जीरो होगा। क्लियर है। अब देखो बच्चों, एफ डैश एक्स जीरो नहीं हो सकता, वो फिर से बात वहीं पर आ गई देखो इसी के इसी के ऊपर, क्योंकि अगर ये जीरो हो गया तो इसको क्या होना पड़ेगा, 85 होना पड़ेगा, तो ये क्वांटिटी तो जीरो नहीं हो सकती, ये तो आपका कैसा रहेगा, नॉन जीरो, लेकिन ये जो क्वांटिटी है फिर आपकी ये कैसी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। इसलिए आपका जो चौथा ऑप्शन है वो भी सही होगा, ठीक है ना। एक पॉइंट ऐसा जरूर होगा जहां पर G G dash X G X zero होगा, जी एक्स के अंदर हॉरिजॉन्टल टेंजेंट बनेगी, तो जहां पर जी डैश एक्स जीरो होगा और जी डैश एक्स एक पॉइंट पे जीरो है, तो इन दोनों में से एक नंबर को जीरो होना पड़ेगा। ये हमें पता है कि जीरो नहीं हो सकता एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू, इसका मतलब ये वाली जो क्वांटिटी है मेरे पास इसको क्या होना पड़ेगा, जीरो होना पड़ेगा। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है देखो, ये रहा क्वेश्चन नंबर 19 के अंदर देखिए बच्चों आपको एक LIMIT दी गई है। पहले तो LIMIT के अंदर ध्यान देखिए क्या बच्चों, यहाँ पर x में और बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, जो इधर जो होता है ना वो मेरा वेरिएबल होता है, यहाँ पर t variable है, t tending to x पर f x into sine x, f x minus sine x divide by x minus x, zero by zero form है, तो इसमें एल एच रूल लगाना है, लेकिन बच्चों ध्यान रखिए वेरिएबल टर्म t होगी यहाँ पर, तो एफ एक्स कांस्टेंट का काम करेगा, f x into sine t का differentiation cos t minus f dash x into sine x, f dash t into sine t और डिवाइड बाई टी का डिफरेंशिएशन वन और एक्स का डिफरेंशिएशन जीरो, क्योंकि किसके रेस्पेक्ट डिफरेंशिएशन किया हमने, टी के रेस्पेक्ट में, क्योंकि वेरिएबल टर्म क्या है, टी है, ठीक है। ये LIMIT आ गई। दूसरी साइड में मेरे पास में कितना है, साइन स्क्वायर एक्स दिया गया है, राइट हैंड साइड में कितना दिया है, साइन स्क्वायर एक्स। अच्छा, इसके अंदर limit t tending to x करेंगे तो देखो ये क्या बन गया, एफ एक्स को वाई पुट कर दो, cos x minus d y by d x into sine x बराबर साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। इस फंक्शन को सॉल्व करो, देखो आपको आपका फंक्शन मिल जाएगा। जब फंक्शन मिल जाएगा तो फिर आप सारे ऑप्शंस आसानी से चेक कर सकते हैं। क्लियर। तो चलिए बात करते हैं, देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे बच्चों। इसको पहले तो माइनस साइन एक्स से डिवाइड कर दीजिए, तो ये बन जाएगा बच्चों d y by d x minus का वाई कॉट एक्स और बराबर माइनस साइन एक्स से डिवाइड किया तो इधर आ जाएगा माइनस का साइन एक्स, ठीक है। इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाला बच्चों, इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा e to the power minus का cot x into d x. तो इसको मैंने इंटीग्रेट कर लिया, तो इंटीग्रेट करेंगे तो कॉट एक्स का इंटीग्रेशन होता है बच्चों log sine x minus sine है तो लॉग कॉसेक एक्स लिख दिया उसको, तो और e की पावर लॉग कॉसेक एक्स आ जाएगा बच्चों कॉसेक एक्स, कितना आएगा y इंटू कॉसेक एक्स बराबर माइनस का sine x into cosec x cancel out हो जाएगा, माइनस का वन, उसका integration minus x plus c. हमें कुछ दिया गया है क्या फंक्शन के बारे में? जीरो से पाई आर डिफरेंशिएबल फंक्शन, हाँ एक वैल्यू दी गई है, देखो एफ ऑफ सिक्स बराबर माइनस पाई पाई ट्वेल्व। देखिए बच्चों इसमें पुट करते हैं, आ, इसकी वैल्यू कितनी पुट करनी है, minus pi pi six x की, तो cosec of pi pi six कितना होता है बच्चों two, so that will be equal to two y बराबर एक्स की जगह पर कितना टू वाई, वाई की वैल्यू कितनी है बच्चों, वाई की वैल्यू माइनस का pi upon twelve, two into minus का पाई अपॉन ट्वेल्व बराबर एक्स की वैल्यू है बच्चों पाई अपॉन सिक्स, सो माइनस का pi upon six plus c. देखो बच्चों टू के साथ मल्टीप्लाई होकर ये भी माइनस पाई अपॉन सिक्स हो जाएगा, तो इसे कट जाएगा और सी आ जाएगा जीरो, और सी जीरो आ जाएगा तो y की वैल्यू आ जाएगी बच्चों माइनस का x into sine x. तो एक्चुअली ये फंक्शन है बच्चों आपका। अब आप इसको आसानी से चेक कर सकते हो कि आपका कौन सा ऑप्शन सही है और कौन सा ऑप्शन गलत है, ठीक है। इसके अंदर मेन यही था कि आप फंक्शन निकाल लीजिए, फंक्शन के बाद क्वेश्चन बड़ा आसान है। तो हमने इसका फंक्शन निकाल लिया है, हमारा एफ ऑफ एक्स आ गया है बच्चों माइनस का एक्स इंटू साइन एक्स, ठीक है। अब ये फंक्शन आ गया तो देखो हम ऑप्शन चेक करते हैं। पहला option f of pi pi four, pi pi four put करेंगे तो आएगा बच्चों minus pi pi four into root two, so minus का pi upon four root two, तो पहला ऑप्शन बच्चों क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। दूसरा option f x will be less than और इक्वल टू this, ये देखिए बच्चों इसको ध्यान से देखिए, साइन एक्स का एक्सपेंशन है, इसको ओपन कर दीजिए, माइनस का एक्स साइन, साइन कितना होता है बच्चों minus x minus x cube by three factorial and so on. इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा बच्चों minus x square plus x की पावर सिक्स अपॉन सिक्स और माइनस, ठीक है ना, इसके अंदर और भी एक क्वांटिटी होगी जो आगे इसमें से सब्ट्रैक्ट होगी। तो देखो बच्चों एफ एक्स जो है वो माइनस एक्स साइन एक्स, ये बहुत बड़ा एक्सप्रेशन है और इधर आपके पास में सिर्फ एक यही टर्म दी हुई है और इस टर्म में से आगे क्वांटिटी सब्ट्रैक्ट हो रही है, मतलब एफ एक्स जो होगा वो इससे क्या होगा बच्चों, छोटा होगा, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया, ठीक है ना। जैसे मान लेते हैं कि ये दस है तो दस में से दो सब्ट्रैक्ट होगा तो इधर तो कितना आएगा बच्चों, आठ आएगा। Minus x into sine x की वैल्यू, एफ एक्स की वैल्यू तो कितनी है आठ, और इस इन दोनों को हमने क्या माना था दस, तो देखिए बिल्कुल आठ दस से छोटा होता है, तो ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है कि option B will be correct. ऐसे बच्चों आप इनको चेक कर सकते हो, ऑप्शन डी भी आपका करेक्ट आएगा। F of pi pi two की वैल्यू तो है ही आपके पास, डबल डेरिवेटिव निकाल के पाई पाई टू पर वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए, ये ऑप्शन भी सही आएगा। There exist a belong to zero से infinity such that f dash of a बराबर जीरो, तो इसके अंदर देखो बच्चों ये कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल फंक्शन है, जीरो पर वैल्यू जीरो है, पाई पर वैल्यू पाई है, ठीक है, तो बिल पाई पर भी वैल्यू जीरो है, तो इसके अंदर आपकी रोलेज थ्योरम लग रही है और रोलेज थ्योरम लग रही है बच्चों, तो ये ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। एटलीस्ट एक पॉइंट ऐसा जरूर होगा इसमें ए, जहां पर एफ डैश ऑफ ए आपका कैसा होगा बच्चों, जीरो होगा। सो बी, सी और डी तीनों ऑप्शन हमारे बिल्कुल सही है। ठीक है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं क्या है। देखिए बच्चों, यहां पर देखिए बच्चों हमें एक क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, कि एक कोई कर्व है मेरा y बराबर y of x, ठीक है ना, y बराबर y x which is in the first quadrant, वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, and let the point one comma zero lies on it, ठीक है, वन कॉमा जीरो इसके ऊपर लाई कर रहा है। Let the tangent of I, ठीक है ना, ये कर्व का नाम है ना I, at a point P intersect the y axis at y P. देखो बच्चों, कोई भी एक जनरल कर्व है जिसके किसी पॉइंट P पर, ठीक है ना, जो टेंजेंट की जो इक्वेशन है वो y axis को कट कर रही है, कहां पर, y axis को कट कर रही है yp पर, ठीक है। A P Y P has the length one, बच्चों ये लेंथ आपको वन दी गई है, P से YP की length one for each point P, चाहे कोई भी पॉइंट P हो x comma y, ये लेंथ आपकी वन दी गई है आपको। Then which of the following options is are correct, तो बताना है कि देखिए बच्चों आपको कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। और दूसरा देखिए बच्चों इसके अंदर ये जो आपके पास में है which in the first quadrant and let the point one comma zero lies on it, ठीक है ना, वन कॉमा जीरो से आपका कर्व क्या कर रहा है बच्चों, पास कर रहा है। क्लियर है? तो चलिए बात करते हैं, देखिए कितना आ रहा है। देखिए बच्चों इसके अंदर सबसे पहले हम वाई पी के निर्देशांक निकालते हैं, कैलकुलेट करते हैं कोऑर्डिनेट्स, उसके बाद देखेंगे आगे। तो आएगा देखो बच्चों y माइनस वाई पी बराबर कितना आ जाएगा, dy by D x minus का dy, ये yp है ना, y माइनस वाई, ये y कोऑर्डिनेट वही है, yp माइनस वाई बराबर माइनस का dy by D x, यहाँ पर बच्चों x कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, जीरो माइनस स्मॉल एक्स। तो यहाँ से yp की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, y plus x into d y by d x, ये आ जाएगा। और बच्चों इस पॉइंट की इस पॉइंट से डिस्टेंस, ठीक है ना, ये yp क्या है आपका, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे जीरो कॉमा वाई पी, तो इसकी इससे डिस्टेंस कितनी आएगी देखो बच्चों वन दे रखी है, वन बराबर x माइनस जीरो का square x square plus this minus this, इसमें से y कोऑर्डिनेट को घटाएंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो y कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आएगा बच्चों x square into d y by d x का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसी मेरे पास में डिफरेंशियल इक्वेशन आ रही है, ठीक है ना, वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर दिस, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते देखिए बच्चों, इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए, मैं इसको मिटा रहा हूं, दोबारा देखेंगे। One plus x square plus x square into d y by d x का होल स्क्वायर बराबर जीरो।
देखो कितना आया हमारे पास, one plus one equal to x square plus x square into y dash का होल स्क्वायर बराबर जीरो। कितना आएगा देखो, एक्स स्क्वायर को इधर ले आए, वन माइनस एक्स स्क्वायर बराबर x square into y dash का होल स्क्वायर बराबर जीरो। दोनों साइड रूट कर दिया तो x into वाई डैश बराबर आ गया बच्चों plus minus root over one minus x square, ठीक है। इसमें देखो बच्चों, इसको इधर लेके आएंगे तो दोनों ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, plus root over one minus x square और साथ में बच्चों ये भी दिया गया है x y dash minus root over one minus x square, ठीक है ना। दोनों ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। तो देखो बच्चों, आपको ये दिया गया है कि आपका कर्व जो है ना वो वन कोमा जीरो से पास कर रहा है। कर्व कहां से पास कर रहा है, वन कोमा जीरो से। और साथ में बच्चों आपसे ये भी दिया गया है, ठीक है, कि आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जब कर्व होगा, ठीक है, तो उसकी वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस है वो कितनी है बच्चों, वन यूनिट दे रखी है, ठीक है। तो देखिए अगर आपका कर्व इधर चला गया, इस साइड में चला गया, ठीक है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जो आपके पास में जो पॉइंट होगा, ठीक है, उसकी डिस्टेंस वन नहीं आ सकती। इसका मतलब ये जो कर्व होगा आपके पास में ये कुछ इस टाइप का ही होगा, ठीक है। इधर से ही आपके पास में कैसे भी करके आपकी डिस्टेंस वन आ सकती है, क्योंकि वन तो यही डिस्टेंस हो गई। अगर थोड़ा भी अगर आप उधर चले गए, ठीक है, तो फिर आपके पास में डिस्टेंस क्या हो जाएगी बच्चों, वन से ज़्यादा हो जाएगी, और वन से ज़्यादा हो जाएगी टेंजेंट की डिस्टेंस, तो वो गड़बड़ हो जाएगा फिर, ठीक है। इसका मतलब आपका कर्व ऐसा होगा और ऐसा होगा तो उसका उस पॉइंट के ऊपर जो स्लोप होगा बच्चों वो कैसा होगा, नेगेटिव होगा। और नेगेटिव होगा तो हमें इसमें से कौन सा साइन लेना पड़ेगा बच्चों, नेगेटिव वाला साइन लेना पड़ेगा। और नेगेटिव वाला साइन लेंगे तो ये वाला जो ऑप्शन आएगा बच्चों ये हमारा क्या होगा, सही आंसर होगा। तो एक तो बच्चों हमारा इसका कौन सा आंसर सही हो जाएगा, पहला ऑप्शन, ठीक है। अब बच्चों इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना है तो इसके वेरिएबल सेपरेट आसानी से हो जाएंगे, और जैसे ही वेरिएबल सेपरेट हो जाएंगे तो अब इसका हमारा कोई काम नहीं, बस हमें इस डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो एक बार फिर मिटाते हैं और फिर देखते हैं तो बच्चों इसको सॉल्व कैसे करेंगे। पहला ऑप्शन हमारा सही आ चुका है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, देखो x into d y by d x, तो डी एक्स उधर चला जाएगा, तो इधर तो सिर्फ डी वाई बचेगा, plus root over one minus x square upon x into d x बराबर जीरो। इसको बच्चों इंटीग्रेट करते हैं, देखो कितना आएगा y। इसको इंटीग्रेशन करने के लिए x को साइन थीटा पुट किया तो ऊपर आ गया देखो बच्चों कॉस थीटा, dx भी हो जाएगा बच्चों साइन x को साइन थीटा पुट किया इसलिए cos theta into d theta divide by x हो जाएगा बच्चों आपका साइन थीटा, ठीक है ना। x को क्या पुट किया था हमने, साइन थीटा, तो dx हो जाएगा बच्चों कॉस थीटा डी थीटा, ये भी हो गया कॉस थीटा और नीचे आ गया साइन थीटा, ठीक है। इसको आपको इंटीग्रेट करना है तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, और ये हो जाएगा आपके पास में y plus Cos square theta divide by sine theta, ऐसा ही आ रहा है ना, x को नीचे डिवाइड कर दिया इंटू डी एक्स, यही आएगा। कॉस स्क्वायर थीटा को लिखा बच्चों one minus sine square theta divide by sine theta, तो one minus sine square theta हो जाएगा बच्चों कॉसेक थीटा, और minus one upon sine theta cosec theta और माइनस साइन थीटा, ऐसा आ जाएगा। और इसको बच्चों क्या करना है हमें, इंटीग्रेट करना है किसके रेस्पेक्ट में, डी थीटा के रेस्पेक्ट में। कितना आएगा देखो, y plus cosec theta, cosec theta का इंटीग्रेशन होता है बच्चों लॉग टेन, एक काम करते हैं कोसेक में ही रखते हैं, log cosec theta minus cot theta, और माइनस साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है बच्चों प्लस कॉस थीटा, कितना होता है, साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है प्लस कॉस थीटा, और इक्वल टू में कितना आ जाएगा जीरो। क्लियर। इसको सोल्व करते देखो कितना आएगा, यहाँ से जब आप वैल्यूज पुट करोगे, x को देखो साइन थीटा पुट किया था, ठीक है, यहाँ पर कितना आया था cos square that is one, हमने x को साइन थीटा पुट किया तो dx हो जाएगा cos theta sine theta one minus sine square, तो ये कट जाएगा माइनस साइन थीटा, और साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है बच्चों माइनस कॉस थीटा, तो ये हो गया plus cos theta into d theta. हाँ, इसकी वैल्यूज पुट कीजिए, देखिए कितना आएगा। हाँ, इधर y plus का है ना, तो y बराबर इस इन दोनों टर्म को उधर ले गए क्योंकि y के इक्वल टू में हमें दे रखा है, that will be equal to minus का लॉग कॉसेक थीटा कितना होगा बच्चों, कॉसेक थीटा होगा one upon x, minus cot theta कितना होगा बच्चों, कॉट थीटा होगा बच्चों cos theta upon sine theta, that is one minus, ये बन जाएगा बच्चों root over one minus x square cos theta, ये भी इधर आके minus cos theta root over one minus x square. लेकिन देखो बच्चों दोनों टर्म नेगेटिव में, ऐसा हमें कोई ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, ये भी नहीं दिया हुआ और ये भी नहीं दिया हुआ। लेकिन जैसे देखो बच्चों इधर लेके आएंगे तो हंड्रेड परसेंट ये तो नेगेटिव ही रहेगी, इसमें तो कुछ चेंजेज हो भी नहीं सकता, तो ये तो नेगेटिव है, लेकिन ये पॉजिटिव कैसे हो गया, तो इसका बच्चों एक बार रेशनलाइज कीजिए इसको, root over one plus one minus x square से रेशनलाइज कर लीजिए तो आपका ये ऑप्शन भी आ जाएगा, तो ऑप्शन डी भी बच्चों आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है। तो इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट एक ये जो था क्वेश्चन के अंदर कि इन दोनों में से हम इसी इक्वेशन को क्यों ले रहे हैं, ठीक है, क्यों इसको लोगे तो ये सॉल्यूशन आ जाएगा, इसको लोगे तो ये लोग ये सॉल्यूशन आ जाएगा, और कुछ बच्चों ने तो चारों ही कर दिए कि दोनों पॉसिबल हो सकती है, तो बच्चों एक ही करो कि दो इक्वेशंस पॉसिबल नहीं हो सकती, और वैसे भी साथ में आपको क्योंकि ये कंडीशन दी गई है तो इस कंडीशन के थ्रू बच्चों फिर आपके पास में सिर्फ पहला और चौथा ऑप्शन ही सही होगा। क्लियर। फिर चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 21। 21 क्या है चलिए देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 21 में देखो हमें दे रखा है एफ आर से आर में एक फंक्शन है बच्चों, और काफी बड़ा सा देखो फंक्शन दिया गया है, ठीक है। और हमें चेक करना है इस फंक्शन के अंदर, क्योंकि देखो बहुत सारे फंक्शन एक साथ है, तो ऐसा नहीं है कि सब कुछ करने बैठ जाओ, जितनी जरूरत है उतना ही करना है बच्चों, ठीक है। देखो इसमें एक ऑप्शन बच्चों आपको ऐसा दे रखा है कि एफ ऑन टू फंक्शन है। क्या दे रखा है कि एफ ऑन टू फंक्शन है। तो ध्यान से देखो बच्चों, एफ ऑन टू फंक्शन है क्या, कैसे पता चलेगा बच्चों? इसकी कोडोमेन are दे रखी है तो इसकी रेंज पता कर लो। और रेंज ऐसा नहीं कि सारे फंक्शन की निकालने बैठ गए, देखो एक दो फंक्शन से ही आपको आइडिया लग जाएगा। कैसे? देखो बच्चों ये ऑड फंक्शन है और ऑड फंक्शन की रेंज हम सबको पता होता है माइनस इन्फिनिटी से शुरू होती है, ठीक है। और इसको जीरो तक ही जाना है तो बच्चों इसमें जब जीरो पुट करेंगे तो अपन एक तक पहुंच जाएंगे। जीरो पर एक वैल्यू आ रही है तो माइनस इन्फिनिटी से लेके एक तक की रेंज तो आ जाएगी बच्चों आपकी इस पहले वाले पार्ट से। क्लियर है? साथ में ही देखो बच्चों ये जो लास्ट वाला जो पार्ट है ना, इसको देखो ध्यान से। इसके अंदर देखो, इसको ऐसे लिखा थोड़ा सा पहले हमने x minus two, ठीक है, into log x minus two, इसमें भी कर दो बच्चों माइनस कॉमन लेकर के x minus two plus two कर दिया, सो माइनस टू कर दो, ten by three minus two. इसको थोड़ी देर के लिए t मान लो, देखो t log t minus t, और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास six, three into two six, six minus ten, six, ten minus six कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री, ऐसा हो जाएगा। और t की वैल्यू कहाँ से कहाँ होगी, देखो x की वैल्यू तीन से बड़ी है तो x minus दो को हमने t माना तो तीन पर इसकी वैल्यू कितनी आएगी, एक, t हमारा वन या वन से ग्रेटर है बच्चों, ठीक है। इसको देखो डिफ्रेंशिएट कर लो, इसको डिफ्रेंशिएशन करोगे तो t का डिफ्रेंशिएशन log t, फिर इसके बाद में बच्चों log t का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आएगा वन और माइनस वन और ये जीरो, तो इससे कट जाएगा तो log t आ गया। और log t की वैल्यू बच्चों अगर t एक से बड़ा है तो ये पॉजिटिव है, इसका मतलब ये हुआ कि f डैश एक्स हमेशा पॉजिटिव है, मीन्स ये इंक्रीजिंग फंक्शन होगा, और इंक्रीजिंग फंक्शन होगा तो इसकी मिनिमम वैल्यू बच्चों तीन पे ही आएगी और उसके बाद में ये इनफाइनाइट की तरफ जाएगा। तो तीन पर इसकी वैल्यू निकाल लो, तीन माइनस दो एक, लॉग वन जीरो होता है, यहाँ पर माइनस तीन, तो इसकी रेंज आ जाएगी बच्चों वन बाई थ्री से लेकर के इन्फिनिटी तक, ठीक है, वन बाई थ्री से इन्फिनिटी। देखो बच्चों यहाँ से रेंज आ रही थी माइनस इनफाइनाइट से एक, यहाँ से आ रही है एक बटा तीन से इनफाइनाइट, दोनों को मिला दो तो सारे रियल नंबर हो जाएंगे, मतलब ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है। ऐसे कर करके बच्चों आपको हर ऑप्शन को चेक करना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगली तरफ, एक बार मिटा देते हैं इसको, तो हमारा ये ऑप्शन बच्चों सही आ गया, कौन सा, सी ऑप्शन। अब बात करते हैं बच्चों, देखो डी ऑप्शन के बारे में। डी ऑप्शन क्या है, f is increasing on minus infinite से जीरो। देखो बच्चों माइनस इनफाइनाइट से जीरो में ये ऊपर वाला फंक्शन है, और ध्यान से देखिए बच्चों इसमें बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स है। क्या है, बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स। तो ये है बच्चों, इसको लिख सकते हैं हम वन प्लस एक्स की पावर फाइव, ठीक है, एक्स की पावर फाइव आ जाएगा, ये सारे आ जाएंगे। बट बच्चों यहाँ गड़बड़ है, फाइव एक्स होना चाहिए था, थ्री एक्स ही दे रखा है, तो इसमें से कर दो बच्चों माइनस का टू एक्स, ठीक है। अब देखो ये इंक्रीजिंग होगा या नहीं होगा माइनस इनफाइनाइट से जीरो में, चेक कर लेते हैं। अब इसका डिफ्रेंशिएशन आसान है, वन प्लस एक्स की पावर फोर माइनस टू। तो देखो बच्चों ये तो आपके पास में टू अपॉन फाइव टी की पावर फोर बराबर टू अपॉन फाइव, तो इसका नेगेटिव रूट आएंगे, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों, ठीक है। इसका मतलब माइनस इनफाइनाइट से जीरो में इसका साइन चेंज होगा, और साइन चेंज होगा तो ये इंक्रीजिंग नहीं होगा, तो ये ऑप्शन बच्चों आपका गलत हो गया, ठीक है। ऐसे ही बच्चों ये दोनों ऑप्शन एक जैसे हैं। देखो f dash has a local maximum at x equal to one और f dash is not differentiable at x equal to one. तो अब देखो x इक्वल टू वन के बारे में बस सिर्फ आपको इन्हीं दोनों के अंदर डिस्कस करना है, ठीक है। इसलिए मैंने कहा था इसमें हर चीज को नहीं आपको क्लिक करना है, ठीक है। देखो ऑन टू के लिए आपको पहले और दूसरे को देखना पड़ा, माइनस इनफाइनाइट से जीरो में पहले को, और इन दोनों ऑप्शन में सिर्फ इस दूसरे और तीसरे फंक्शन को, क्योंकि x इक्वल टू एक बच्चों आपका इसी के बीच में आएगा। तो चलिए चेक कर लेते हैं, ये हमारा सही आ गया, ये गलत आ गया। बच्चों पहले तो इसकी CONTINUITY चेक कर लो x इक्वल टू वन पे। x इक्वल टू वन पर बच्चों ये कितना आएगा, x इक्वल टू वन पर ये आएगा वन से वन कट जाएगा वन, और इस ये कितना आएगा इसको चेक करो एक बार, two by three minus eight by three minus six by three that is minus two, और सात माइनस चार कितना हो जाएगा, सात माइनस चार हो जाएगा बच्चों तीन, तो एक आ जाएगा। पहले भी एक आया था, ऊपर भी एक आया, तो कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस है तो दोनों को डिफ्रेंशिएट कर दो। तो पहले वाले के अंदर देखो एफ डैश कितना आएगा, ठीक है ना, इन्हीं दोनों को कर रहे हैं अपन, तो यहाँ से आएगा टू एक्स माइनस वन, और यहाँ से कितना आएगा, यहाँ से तीन कट जाएगा, तो ये बन जाएगा two x square minus eight x plus seven. अब देखो ध्यान से, जीरो से वन और वन से थ्री इसके बीच में देखो f dash has local maximum और f dash is not differentiable at x equal to one, ठीक है। तो चलिए दोनों बातें हो जाएगी, एफ डैश का ग्राफ बना लेते हैं, अपना काम हो जाएगा। यह है बच्चों जब माइनस जीरो से एक के बीच में तो लाइन है मेरे पास, और एक के बाद में मेरे पास में ये क्वाड्रेटिक है एक से लेके तीन तक। तो चलिए देखते हैं, देखो बच्चों जीरो पर इसकी वैल्यू माइनस वन और वन पर इसकी वैल्यू वन, तो यहाँ पर तो बच्चों ऐसी लाइन बनेगी, ठीक है ना, ऐसी लाइन। इसका वर्टेक्स कहाँ पे होगा बच्चों, इसका वर्टेक्स होगा मेरे पास में eight by two, eight by four, two पर होगा, वर्टेक्स नीचे आएगा, टू पर आएगा, मतलब टू तक ये क्वाड्रेटिक इधर से ऊपर से ही आएगी और कंटिन्यूअस है तो इस पॉइंट से होते हुए इधर आएगी।
ठीक है, और इसके बाद बच्चों ऐसे आगे चली जाएगी, ठीक है। तो देखते हैं, देखो f dash is local maximum at x equal to one, बिल्कुल सही है बच्चों, देखो लोकल मैक्सिमम आएगा यहाँ पर x इक्वल टू वन पर, तो ये भी बिल्कुल सही आंसर है। F dash is not differentiable at x equal to one, देखिए कर्व की शेप ऐसे चेंज होगी, यहाँ पर कॉर्नर बनेगा, तो f dash is not differentiable at x equal to one, ये ऑप्शन भी सही है। तो ए बी और सी आपके तीनों सही है, जबकि डी ऑप्शन बच्चों आपका कैसा हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्लियर। फिर चलते देखिए बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर 22। देखिए देखिए क्या दिया है इसके अंदर, ये देखिए बच्चों काफी शानदार सा क्वेश्चन है। फिर से एक यहाँ पर आपको दे रखे हैं, ये जो पॉइंट्स है ना x one, x two, x three, x n, ये सब लोकल मैक्सिमा है, और y one, y two, y three, y n ये सब लोकल मैक्सिमम है। बच्चों दोनों लोकल मैक्सिमम है नहीं, इसमें से एक आपका मिनिमा होगा, दूसरा मैक्सिमा होगा, ठीक है ना। इसमें थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है आपकी क्वेश्चन में, ठीक है। लोकल मैक्सिमम एक बार हिंदी में पढ़ो, देखो बच्चों, स्थानीय उच्चतम और स्थानीय न्यूनतम, तो ये मिनिमा है बच्चों, ठीक है ना। ये कौन सा है, मिनिमा। एक जगह दिक्कत हो ना दूसरी साइड पढ़ लिया करो। स्थानीय न्यूनतम है y one, y two, y three, और ये स्थानीय उच्चतम है बिंदु x one, x two, x three, तो यहाँ मैक्सिमा की जगह कितना होगा, मिनिमा, ठीक है। अब बात करते हैं देखो बच्चों, इसके मैक्सिमा मिनिमा के लिए हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, इसका डिफ्रेंशिएशन चाहिए होगा। तो चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, कितना आएगा, एफ डैश एक्स बराबर आ जाएगा हमारे पास, और नीचे तो आ जाएगा देखो एक्स की पावर फोर, ऊपर कितना आएगा साइन पाई एक्स का differentiation pi into cos pi x, pi x square into cos pi x, साथ में कितना आएगा बच्चों, साथ में एक्स स्क्वायर का differentiation minus two x, so minus का two x into sine pi x, यही आएगा। चलिए देखिए इसको थोड़ा सा अच्छा बनाते हैं, ठीक है ना। इसमें से क्या करते हैं, x को कॉमन निकाल लेते हैं, पाई एक्स को भी कॉमन निकाल लेते हैं, ठीक है ना, x को भी और cos पाई एक्स को, दोनों को। तो इधर से आ जाएगा देखो पाई, पाई को बाहर नहीं निकालते हैं, x को बाहर निकालते हैं और साथ में निकाल लेते हैं बच्चों cos पाई एक्स को, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा देखो बच्चों, यहाँ पाई बचेगा और एक x बच जाएगा, बाई टू को भी बाहर निकाल लो, ठीक है ना, पाई एक्स बाई टू और माइनस यहाँ पर आ जाएगा टेन पाई एक्स, ठीक है ना। मेरा मोटिव ये था कि बस ये टेन वाली जो टर्म है ना ये अकेली आ जाए, ताकि हम इसको थोड़ा सा अच्छे से एनालिसिस कर सके। डिवाइड बाई एक्स की पावर फोर, ठीक है। देखो x ग्रेटर देन जीरो है तो जीरो पर तो मेरे को बात ही नहीं करनी है, मेरे को जीरो से आगे बात करनी है बच्चों।
अच्छा देखो जब cos पाई एक्स जीरो होगा ना तो ये टर्म जीरो नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जब cos जीरो होता है, ठीक है, तब साइन जीरो नहीं होता है। cos पाई पाई टू के मल्टीपल पे जीरो होता है, तो ये जब जीरो होगा cos पाई एक्स, उस टाइम पर ये सात वाली टर्म कभी भी जीरो नहीं होगी, ठीक है। तो मेरे को मेनली इसी चीज पे फोकस करना है, टेन पाई एक्स और पाई एक्स अपॉन टू। इसका देखो टेन का जो ग्राफ होता है हमारे पास वो कैसा होता है, ऐसा, के बाद में ऐसा, इसके बाद में ऐसा, इसके बाद में ऐसा, ठीक है ना, ऐसा ग्राफ होगा टेन का। टेन पाई एक्स दे रखा है बच्चों, तो ये देखो ये पॉइंट कितना है मेरा वन बाई टू। ध्यान से देखना बच्चों, यहाँ पर थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूं मैं ताकि आपको दिख जाए। ये पॉइंट है देखो बच्चों वन बाई टू, ये पॉइंट वन, ये होगा थ्री बाई टू, ये पॉइंट होगा बच्चों आपका टू, ये होगा फाइव बाई टू, ये पॉइंट होगा थ्री। इस तरीके से आपके ये सारे के सारे पॉइंट्स चलेंगे। तो देखो बच्चों ये तो टेन पाई एक्स का ग्राफ है। अब ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं पाई एक्स बाई टू का। तो ये देखो एक लाइन की इक्वेशन होगी जो ओरिजिन से पास करेगी और इस तरीके से जाएगी कुछ। अब देखो बात करते हैं कि कहां पर कौन सी टर्म नेगेटिव होगी और कौन सी टर्म पॉजिटिव होगी, ठीक है, क्योंकि जब जब आपके सामने आ, ये जीरो होगा, ठीक है ना, तो वहां वहां पर आपको पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा मिलेंगे। देखो ये साइन, ये एफ एक्स का ग्राफ नहीं है, ये किसका ग्राफ है, ये तो हमारे इसका ग्राफ बनाया बस, किसके लिए, चेक करने के लिए कौन सा पॉइंट मैक्सिमा है और कौन सा पॉइंट मिनिमा है। देखो बच्चों एक काम करते हैं, x इक्वल टू वन पर जैसे हमने देखा x इक्वल टू वन पे ये तो जीरो हो जाएगा और ये वन बाई टू, ठीक है ना, x इक्वल टू वन पर यहाँ पर कॉस पाई कैसा होगा बच्चों, कॉस पाई नेगेटिव होगा, ठीक है ना, कॉस पाई की वैल्यू कितनी होती है माइनस वन और इंटू पाई पाई टू, और ये सब कुछ पॉजिटिव रहेगा। तो वन के ऊपर वैल्यू नेगेटिव आ रही है और ये जो पॉइंट है ना बच्चों, इसके पहले हमारे पास में नेगेटिव होगी। ये जो भी पॉइंट होगा वन से थ्री बाई टू के बीच में होगा और यहाँ पर हमारे पास में टर्म कैसी रहेगी, नेगेटिव रहेगी, क्योंकि ये दोनों ग्राफ इस पॉइंट पे क्या कर रहे हैं, कट कर रहे हैं। तो कट करने के बाद में ये कैसा रहेगा, नेगेटिव। इसके बाद में बच्चों ये आगे चला जाएगा पॉजिटिव के अंदर, क्यों, क्योंकि जैसे ही एक बार जीरो होगा तो नेगेटिव से पॉजिटिव में कन्वर्ट होगा, ठीक है ना, नेगेटिव से पॉजिटिव में कन्वर्ट होगा, फिर आगे जाएंगे पॉजिटिव से वापस चलेगा नेगेटिव, फिर आगे चलेंगे वापस आएगा पॉजिटिव। तो देखो बच्चों सबसे पहले आपका जो ग्राफ होगा एफ एक्स का, अब उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है ना, जीरो से, ठीक है, ग्राफ नेगेटिव आ रहा है, ग्राफ डिक्रीजिंग होगा बच्चों आपका, ठीक है ना, ग्राफ जैसा भी होगा, मैं एक this is a rough diagram, ठीक है ना, रफ डायग्राम, पहले डिक्रीजिंग होगा, फिर इंक्रीजिंग होगा, फिर डिक्रीजिंग होगा, फिर इंक्रीजिंग होगा, फिर डिक्रीजिंग, ऐसे चलेगा, ठीक है। तो पहला जो पॉइंट आएगा ना वो क्या होगा बच्चों आपका, वो लोकल मिनिमा होगा। ये वाई वन है बच्चों, ये एक्स वन है, ये आपका वाई टू है और ये आपका एक्स टू है, ये आपका वाई थ्री है और ये बच्चों आपका एक्स थ्री है। तो पहले वाई वन आएगा और बाद में एक्स वन आएगा, पहले लोकल मिनिमा फिर लोकल मैक्सिमा, क्योंकि पहले ग्राफ डिक्रीजिंग फिर इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग फिर इंक्रीजिंग, इस तरीके से चलेगा।
अब देखो बच्चों हम अपने ऑप्शंस को देख लेते हैं, इसके बीच में एक काम करते हैं, अपने ये जो पॉइंट्स हैं उनको भी लिख देते हैं, ठीक है। ये जो मिनिमा आएगा ना उसके पहले मेरे पास में एक पॉइंट होगा बच्चों, कौन सा, वन, ठीक है। इसके पहले जो मिनिमा आया था उसके जस्ट पहले एक पॉइंट था मेरे पास, दैट इज वन, ठीक है। और मैक्सिमा से जस्ट पहले एक पॉइंट आया था मेरे पास टू, ठीक है ना, ऐसे। फिर वापस एक पॉइंट आएगा थ्री, फिर वापस एक पॉइंट आएगा फोर, फाइव, सिक्स, ठीक है ना, ऐसे चलता रहेगा बच्चों ये, ठीक है। अब देखो इसका एनालिसिस करते हैं हम, कैसे करेंगे अभी करते हैं। देखो देखो बच्चों ऑप्शंस को देखते हैं। X n belong to two n से two n plus one by two for every n. ये क्या कह रहा है कि हर टू एन से two n plus one by two के बीच में हमें एक लोकल मैक्सिमा मिलेगा। तो बिल्कुल सही कह रहा है, देखो दो से तीन के बीच में मिल रहा है लोकल मैक्सिमा, दो से तीन बोल रहा है, लेकिन देखो बच्चों इसमें और इसमें आधे का भी गैप नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके बाद में बीच में एक बार वो किधर चला गया आपका, इनफाइनाइट की तरफ, ठीक है। तो इससे और इसके बीच में बिल्कुल आधे इंटरवल के दो से दो पॉइंट पांच के बीच में ही मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है, दो से तीन के अंदर मैक्सिमा मिलेगा। फिर वापस देखो चार से पांच में मैक्सिमा आ रहा है, ऊपर देखो ये रहा। फिर वापस अगले में देखो छः से सात के बीच, छः से छः पॉइंट पाँच के बीच में मैक्सिमा आएगा। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है कि हर आपको इस इंटरवल के अंदर एक लोकल मैक्सिमा मिलने वाला है। इसके बाद देखो x n plus one minus x n के बीच की डिस्टेंस दो से ज्यादा है। देखो बच्चों x n plus one minus x n, इधर आओ, देखो एक्स एन प्लस वन और एक्स एन माइनस वन इसके बीच में, अच्छा इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी है आपके पास में, देखो इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच की डिस्टेंस एक है, ठीक है, और इससे इसके बीच की डिस्टेंस दो है, ठीक है। ये इससे थोड़ा आगे है, ठीक है ना, इधर जाकर के चेंज हो रहा है, ये इधर आगे जाकर चेंज हो रहा है। तो ये आपके पास में कितनी होगी डिस्टेंस, दो या दो से x n plus one minus x n, हाँ मतलब जैसे इसका मतलब क्या हुआ कि दो से ज्यादा होगी, तो बिल्कुल सही है। देखो दो लगातार जब पॉइंट आप लोगे, ठीक है, तो वहां पर इसकी जो डिस्टेंस आएगी आपके पास में वो दो से ग्रेटर होगी, ठीक है ना, यहां से दिखाई दे रही है। ऐसे एक्स एन और वाई एन, ठीक है ना, एक्स एन और वाई एन लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा के बीच की उसकी डिस्टेंस एक से ज्यादा होगी, ये ऑप्शन भी सही है। लास्ट ऑप्शन गलत है बच्चों, एक्स वन और वाई वन में से वाई वन पहले आ रहा है, एक्स वन बाद में आ रहा है, तो एक्स वन वाई वन से बड़ा होगा, तो ये ऑप्शन बच्चों आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो पहला दूसरा तीसरा तीनों सही है और चौथा ऑप्शन आपका गलत है यहाँ पर। फिर आगे चलते हैं, देखो अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। देखो क्या करना है इसमें, ये तो देखो बच्चों बहुत ही आसान क्वेश्चन आया। देखो कुछ क्वेश्चंस बड़े आसान आते हैं आईआईटी के अंदर, ठीक है। और इस क्वेश्चन में देखिए हमें क्या करना है, हमें दो प्रॉपर्टी दे रखी है और देखना है कि इसमें से कौन सा फंक्शन कौन सी प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो इसे फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। जैसे पहला दे रखा है x into mod x has property two, x into mod x property two को फॉलो कर रहा है क्या, चेक कर लो बच्चों। एफ ऑफ एच कितना हो जाएगा, एच इंटू मॉड एच, ठीक है, minus f of zero zero ही हो जाएगा, डिवाइड बाई एच स्क्वायर कितना आ जाएगा, एक एच कट जाएगा तो mod h divide by h, ठीक है। ये कह रहा है कि LIMIT एग्जिस्ट करेगी, तो बिल्कुल एग्जिस्ट नहीं करेगी बच्चों, क्योंकि एक बार तो इसकी वैल्यू वन आएगी और एक बार इसकी वैल्यू माइनस वन आएगी, राइट और लेफ्ट अलग अलग हो जाएगी। तो ये ऑप्शन बच्चों आपको ये क्या कह रहा है कि इस प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है, तो बिल्कुल नहीं कर रहा है, ये गलत ऑप्शन है बच्चों। अगला क्या है देखो, अगला है mod x has property one, ठीक है ना, मॉड एक्स प्रॉपर्टी वन को फॉलो कर रहा है। देखते हैं देखो मॉड एक्स मॉड एच कर लो एफ ऑफ एच के लिए, माइनस एफ ऑफ जीरो फिर से जीरो आ जाएगा, divide by root over mod h, तो ये बिल्कुल सही है। देखो पॉजिटिव पॉजिटिव है, ये रूट ओवर मॉड एच आ जाएगा, एच टेंडिंग टू जीरो पर इसकी वैल्यू जीरो होगी और ये एग्जिस्ट करेगी और फाइनाइट होगी, ये बिल्कुल सही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। फिर चलते हैं बच्चों, sine x has property two, sine x property two को फॉलो कर रहा है, ये तो बच्चों बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखो साइन एक्स साइन जीरो की value zero, sine h divide by h square, हम सबको पता है साइन एच बाई एच की LIMIT वन होती है और वन बाई एच बच गया पीछे, तो ये अनडिफाइंड कर देगा, तो ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो ऑप्शन सी भी बच्चों आपका कैसा हो गया, गलत हो गया। ऑप्शन डी प्रॉपर्टी वन को फॉलो कर रहा है, बिल्कुल बच्चों x to the power two by three divide by mod root h has property one. देखते हैं तो आपको ये अपना सिर्फ बी ऑप्शन सही है, एक बार इसको काट दे, अभी तक बी सही है, ए गलत, सी गलत। डी को देखते हैं बच्चों, प्रॉपर्टी वन को फॉलो कर रहा है क्या, प्रॉपर्टी वन में करेंगे तो कितना आएगा, एच की पावर टू बाई थ्री, साथ में कितना आएगा, साथ में आएगा बच्चों आपके सामने f f of zero zero हो जाएगा और divide by root over mod h, mod h. देखो इसके अंदर से h की पावर वन बाई टू को अलग कर लो, ठीक है, और वैसे देखो ये इसके अंदर नीचे रूट के अंदर प्रेजेंट है तो इसकी पावर वन बाई टू है, तो ऊपर लेके आओगे तो two by three minus one by two कितना आ जाएगा, four minus three divide by six, तो बिल्कुल h की पावर वन अपॉन सिक्स बचेगा, जो आपके पास में एक फाइनाइट नंबर होगा। जब जीरो की तरफ अप्रोच कराओगे तो ये जीरो की तरफ अप्रोच कर जाएगा, ठीक है, और ये जीरो की तरफ अप्रोच कर रहा है तो ये ऑप्शन भी बच्चों हमारा क्या हो गया, सही हो गया। क्लियर। चलिए आगे बात करते हैं।
इसकी वैल्यू चाहे कुछ भी होगी, ठीक है ना, साथ में जब ये टर्म रहेगी तो ये इसको क्या कर देगी, जीरो कर देगी, ठीक है ना। ये जीरो की तरफ अप्रोच करेगा, वो उसकी वैल्यू चाहे वन आ जाए, चाहे माइनस वन आ जाए, टू आ जाए, माइनस टू, ठीक है ना। तो इसलिए ये आपको इसको सेटिस्फाई कर जाएगा। तो बी और डी ऑप्शन दोनों बच्चों सही है, ठीक है। फिर आगे चलते देखो बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। देखिए इसमें क्या करना है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के अंदर देखिए बच्चों आपको एक फंक्शन दिया गया है x minus one, x minus two और x minus five, और एक आपको इंटीग्रेशन दिया गया है जीरो से x f t d t, ठीक है। और बच्चों आपको चेक करना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। देखिए बच्चों सबसे पहले तो एफ डैश एक्स निकाल लीजिए, एफ डैश एक्स आ जाएगा कितना, x minus one, x minus two और x minus five, ठीक है। इसके बाद क्या करना है बच्चों, इसके बाद ऑप्शन को चेक करते हैं। एफ हैज, देखो कैपिटल एफ के बारे में पूछा है तो एफ डैश एक्स से ही पता चलेगा हमें, एक दो और पांच, प्लस माइनस प्लस माइनस, ये साइनिंग कर दिया हमने। देखो पहले हमारा ग्राफ डिक्रीजिंग होगा, फिर इंक्रीजिंग होगा, फिर वापस डिक्रीजिंग होगा, फिर वापस इंक्रीजिंग होगा। तो क्या है देखो ऑप्शन, पहला ऑप्शन है बच्चों f has two local maxima and one local minima, गलत है बच्चों, लोकल मिनिमा दो होंगे, मैक्सिमा एक होगा, ठीक है ना। मैक्सिमा एक है और मिनिमा दो है बच्चों, स्मॉल एम की वैल्यू दो, कैपिटल एम की वैल्यू एक, तो ये कह रहा है दो लोकल मैक्सिमा है, तो एक गलत बात है बच्चों, पहला ऑप्शन ही गलत हो गया, शुरुआत ही खराब हो गई, कोई बात नहीं। F has local minimum at x equal to one, बिल्कुल सही बात है बच्चों, एक्स इक्वल टू वन पर लोकल मिनिमम है, ये बिल्कुल सही आंसर है। F has local maxima at x equal to two, बिल्कुल सही है, देखो एक्स इक्वल टू टू पर लोकल मैक्सिमा है, सी भी सही है। F x will be not equal to zero for all x belong to zero से फाइव। यहाँ बच्चों ये जो पेपर हुआ था आपका 2019 के अंदर, इसके अंदर काफी सारे क्वेश्चंस आए थे बच्चों एडवांस के अंदर, और इसके अंदर पार्शियल मार्किंग दी हुई थी आपको, इसलिए हर क्वेश्चन के अंदर एक पार्ट आपको ऐसा दिया हुआ था जो बहुत टाइम कंज्यूमिंग था। इसलिए बच्चों ऐसे पेपर अगर आपके आते हैं इस साल, तो वहां पर आपको भी क्या करना है, आपको उन क्वेश्चनों की तरफ पहले ज्यादा फोकस करना है कि पार्शियल मार्किंग वाला अगर मल्टीपल चॉइस में दे देते हैं तो उसमें आपको एक ऑप्शन बिल्कुल ऐसा डालते हैं जो आपका टाइम कंज्यूमिंग होता है, उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। वो चाहे गलत होगा या सही होगा, उस ऑप्शन को छोड़ दीजिए, जितने आपको अच्छी तरीके से आ रहे हैं उनको करिए, आगे बढ़ जाइए, और लास्ट के अंदर जब आपका टाइम बचे तब आकर के उन ऑप्शनों को ऊपर वापस ट्राई कीजिएगा। कभी भी ऐसा मत कीजिए कि आपको ऑल ओवर पेपर में मैक्सिमम मार्क्स लेके आने हैं, एक क्वेश्चन के अंदर मैक्सिमम मार्क्स नहीं लेके आने हैं, ठीक है ना, पूरे पेपर में अच्छे से अच्छे मार्क्स लेके आने हैं। लेकिन चलिए अभी तो हमें करना है कि कैसे करेंगे इसको। तो देखो हमारा बी और सी ऑप्शन आ गया, अब इसका काम खत्म हो गया, इसको मिटा देते हैं, चलते हैं आगे। देखो अभी हमारा ऑप्शन आया था बी और सी सही आया था और ए गलत आया था। अब देखो बच्चों, कैपिटल एफ एक्स की वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें बच्चों इस फंक्शन को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। किसको, x minus one, x minus two और x minus five. और इसको पूरा इंटीग्रेशन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि देखो बच्चों स्मॉल एफ एक्स जो है, ठीक है ना, इसको इंटीग्रेशन करने से कैपिटल एफ एक्स आ रहा है और इंटीग्रेशन से हमें क्या मिलता है, हम सबको पता है एरिया मिलता है। एफ एक्स का जो ग्राफ है बच्चों वन टू और फाइव, इसके रूट से वन टू फाइव, ये इधर से आएगा, यहाँ गिरेगा, इधर से फिर आएगा, फिर नीचे की तरफ जाएगा। तो ये x equal to zero है क्यूबिक इक्वेशन। देखो बच्चों अगर ये जीरो आपके पास में नॉट इक्वल टू जीरो अगर आएगा जीरो से पांच के अंदर, ठीक है ना, f x will be not equal to zero for all x belong to zero to five, ठीक है। तो देखो बच्चों ये एरिया नेगेटिव है और ये एरिया पॉजिटिव है, ये कैसा होगा नेगेटिव और ये कैसा हो जाएगा बच्चों पॉजिटिव। तो नेगेटिव और पॉजिटिव मिलकर के ही आपके पास में नेगेटिव हो सकता है, इसके बाद में तो ये वापस नेगेटिव आ जाएगा। तो अगर हम देखो ये एरिया निकाल लेते हैं इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक का, ठीक है, और बाई चांस अगर ये नेगेटिव आ जाता है, ठीक है, इसका मतलब तो इसके बाद में फिर नेगेटिव आने वाला है जीरो, क्यों दो से पाँच में तो हमें पता है हंड्रेड परसेंट नेगेटिव है, बस यहाँ पर ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव और ये नेगेटिव। तो अपन एक काम करते हैं, जीरो से दो तक का एरिया निकालते हैं और जीरो से दो तक का एरिया अगर पॉजिटिव आ जाता है तो बच्चों एक बार तो ये जरूर नेगेटिव से, क्योंकि पॉजिटिव तभी आएगा जब नेगेटिव वाली क्वांटिटी ज्यादा और पॉजिटिव वाली क्वांटिटी, नेगेटिव वाली कम और पॉजिटिव वाली क्वांटिटी ज्यादा, तो उसके बीच में जब नेगेटिव से पॉजिटिव में वो कन्वर्ट हुआ है तो दोनों एक बार बराबर भी हुए हैं और बराबर हुए हैं तो वहां पर फिर एफ एक्स आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो हमें सिर्फ ये चेक करना है कि जीरो से दो तक, ठीक है ना, x minus one into x minus two into x minus five, इसका एरिया पॉजिटिव आ रहा है या नेगेटिव आ रहा है, ठीक है। इसमें देखो छोटा सा सब्स्टिट्यूशन करते हैं ताकि हमारा ऑड फंक्शन बन जाए। माइनस वन से वन, एक्स माइनस टू को सब्स्टिट्यूट कर लीजिए टी, ठीक है। तो जब x tending to zero, नहीं x माइनस वन को टी सब्स्टिट्यूट कीजिए तो x tending to zero minus एक, x tending to एक, एक बन गया, तो ये बनेगा देखो टी, टी माइनस एक और टी माइनस चार। इसको मल्टीप्लाई कर लो, देखो क्यूबिक इक्वेशन है, टी क्यूब माइनस चार और एक पाँच, टी स्क्वायर और साथ में आ जाएगा बच्चों प्लस चार टी। इसको हम आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं, इसको इंटीग्रेट करने की जरूरत भी नहीं है। देखो बच्चों ये ऑड फंक्शन है, इसका जीरो होगा, ये ऑड फंक्शन है, इसका जीरो होगा, सिर्फ इसका आंसर निकाल लो तो ये आएगा माइनस का five t cube divide by three, ठीक है, ये भी डबल हो जाएगा क्योंकि माइनस एक से एक कर रहे हैं, तो टू जीरो से वन इसके अंदर LIMIT पुट कर दीजिए। तो जैसे देखो वैल्यू पुट करोगे तो बाहर माइनस साइन है तो सिंपल सी बात है नेगेटिव ही आने वाला है, और नेगेटिव प्लस पॉजिटिव मिला के नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब ये जो पॉजिटिव वाली क्वांटिटी है वो उसके कंपैरेटिव में कैसी है, कम है, लेस है, इसलिए आपके पास में ये जीरो नहीं हो पाएगा। और ये ऑप्शन बिल्कुल सही है कि एफ एक्स की वैल्यू, क्योंकि देखो इन दोनों को मिला के नेगेटिव आ रही है तो इसके बाद में तो हमें दिखाई दे रहा है फिर नेगेटिव आएगा, ठीक है, तो दो नेगेटिव नंबर मिलकर के कभी भी पॉजिटिव नहीं आ सकता, ठीक है। तो ये एफ एक्स का मान जीरो से पांच के अंदर कभी भी जीरो आपका नहीं होगा। क्लियर है? चलिए बात करते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए बच्चों आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 में देखिए क्या है, हमें एक फंक्शन दिया है। सबसे पहले तो यहाँ पर f of x will be equal to this up to sine x, ठीक है ना, साइन एक्स भी इसमें साथ में। जी एक दूसरा फंक्शन है आर से आर के अंदर <coughs> आर्बिट्री फंक्शन, और एफ इंटू जी ये भी एक डिफाइंड फंक्शन है हमारा R to R. Be the product of function defined by f of g x will be f into g x का मीनिंग क्या है आपके पास में, एफ और जी दोनों का कैसा है, प्रोडक्ट है। Then which of the following statements is are true, तो हमें बताना है कि इसमें से कौन कौन सा फंक्शन, कौन कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। क्लियर है? तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले option number one. Option number one में देखिए क्या दिया है कि g is a continuous at x equal to one, then f into g differentiable होगा या नहीं होगा। देखिए जी कंटिन्यूअस है मीन्स हमें ये दे रखा है कि g of one plus g of one minus और साथ में हमें दे रखा है जी ऑफ वन, ये सारी वैल्यूज हमारे पास डिफाइंड है, ठीक है ना, और सबकी वैल्यू कैसी होगी, फाइनाइट होगी, तभी कंटिन्यूअस होगा। इसके बाद में हमें एफ इंटू जी के ऊपर कमेंट करना है कि ये डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा। सो चलिए हम देखते हैं। तो एफ इंटू जी का हम क्या करते हैं, right hand derivative and left hand derivative दोनों निकालते हैं और देखते हैं क्या होगा। सो एफ इंटू जी का राइट हैंड डेरिवेटिव निकालने के लिए इसमें पुट किया f one plus h into g one plus h minus f of one into g of one divide by h, ठीक है ना। वन पर डेरिवेटिव निकालने के लिए क्या करेंगे, जैसे किसी पॉइंट ए पर निकालना होता है तो हम करते हैं a plus h, f of a plus h minus f of a divide by h, ऐसे ही वन प्लस एच यहाँ पर कर देंगे तो ये आ जाएगा। अब देखो एफ ऑफ वन की वैल्यू, एफ ऑफ वन की वैल्यू जीरो आएगी अगर इसमें हम वन पुट कर दें तो एफ ऑफ वन जीरो, तो ये आगे वाला पार्ट जीरो हो जाएगा और limit h tending to zero. तो इसको देखो हम वापस क्या लिख सकते हैं बच्चों, आ, क्योंकि ये पार्ट जीरो हो गया हमारे पूरा का पूरा, तो ये जो दोनों LIMIT है ये प्रोडक्ट के अंदर है और ये LIMIT एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है ना, g of one positive, g of one negative और जी ऑफ वन, ये सारी चीजें एग्जिस्ट कर रही है। तो g of one plus h को मैंने अलग से लिख दिया, ये एक फाइनाइट नंबर होगा, limit h tending to zero.
और साथ में जो दूसरी जो टर्म है मेरे पास में, इसको लिख दिया इस तरीके से f of one plus h minus, इसमें जीरो है, जीरो को लिख सकते हैं हम f of one divide by h, तो इसको वापस क्या लिख सकते हैं हम, एफ डैश ऑफ वन। तो ये तो हो जाएगी आपके पास में जी ऑफ वन और ये हो जाएगा सिमिलरली आपके सामने एफ डैश ऑफ वन। तो ये क्या आ गया हमारे पास में, राइट हैंड डेरिवेटिव, ठीक है ना। At x equal to one f और जी का राइट हैंड डेरिवेटिव ये होगा। अब बात करते हैं लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव के लिए देखो क्या चेंजेस होगा। ये जो अभी अभी हमने क्वेश्चन किया है इसके अंदर क्या करेंगे, ये डेटा तो हमारा ऐसा ही रहेगा, यहाँ पर माइनस आ जाएगा, यहाँ पर माइनस, इसमें कोई चेंज नहीं, यहाँ पर माइनस। इसके बाद f of one minus f of one minus h और यहाँ पर minus f of h. G of one minus h की LIMIT निकालेंगे तो देखो अब वापस कितनी आएगी, जी ऑफ वन ही आएगी एच टेंडिंग टू जीरो पर, और साथ में यहाँ पर ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चों, ये इसका लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव को, जिसको भी हम क्या लिखेंगे एफ डैश ऑफ वन। तो ये आएगा बच्चों हमारा लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। तो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव ये आ रहा है, राइट हैंड डेरिवेटिव ये आ रहा है, दोनों सेम है, दोनों सेम है। That means हमारा एफ इंटू जी जो फंक्शन होगा वो x equal to one पे क्या होगा, डिफरेंशिएबल होगा। तो इस तरीके से हमें सारे ऑप्शंस को हमें चेक करना है। तो पहला ऑप्शन हमारा क्या आ गया, सही आ गया, पहला ऑप्शन सही है। तो आगे बात करते हैं ऑप्शन नंबर टू के बारे में। एफ इंटू जी डिफरेंशिएबल है तो क्या जी कंटिन्यूअस होगा क्या? देखो एफ इंटू जी अगर मेरे पास में डिफरेंशिएबल फंक्शन है तो जी की CONTINUITY पे हम कमेंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? तो चलिए चेक कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। एफ इंटू जी डिफरेंशिएबल है, इसका मतलब क्या हुआ, देखो बच्चों एफ का जो left hand derivative f into g का और राइट हैंड डेरिवेटिव सेम होगा। F of one plus h into g of one plus h minus f of one into g of one divide by h, ठीक है ना। This will be equal to होगा बच्चों किसके, f of one minus h into g of one minus h minus f of one into g of one और डिवाइड बाई कितना, एच। तो देखो एफ ऑफ वन जीरो है मेरे पास, ठीक है, और एफ ऑफ वन की वैल्यू जीरो है, तो अगेन ये पार्ट और ये पार्ट तो मेरा क्या हो गया, जीरो, ठीक है। लेकिन देखो बच्चों ये जो दोनों लिमिट्स है, ठीक है ना, limit h tending to zero, limit h tending to zero, क्योंकि मेरे को दे रखा है कि g f into g differentiable है, ठीक है, तो जी कैसा होगा इसके बारे में मेरे को पता करना है, ठीक है। तो देखो यहां से मैं क्या कह सकता हूं, अगर ये दोनों डेटा बराबर है मेरे पास, ठीक है, तो यहां से देखिए मेरे पास में एक डेटा आ रहा है और वो क्या एफ वाला जो पार्ट है, एफ की LIMIT तो एच टेंडिंग टू जीरो पर एग्जिस्ट करेगी, that will be f of one, ठीक है, ये कितना आ जाएगा एफ ऑफ वन, ठीक है ना, एच से एच कट जाएगा, ठीक है, तो इधर से आएगा limit h tending to zero g of one plus h, और इधर से आ रहा है मेरे पास में limit h tending to zero F of one तो साथ में रहेगा ही और साथ में आएगा g of one minus h. तो देखिए बच्चों यहाँ से लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड LIMIT और राइट हैंड LIMIT तो सेम आ रही है जी की, ठीक है, क्योंकि एफ ऑफ वन से एफ ऑफ वन कट जाएगा, ठीक है, LIMIT की वैल्यू है ना, वो LIMIT है, एफ ऑफ वन एग्जैक्ट नहीं है तो LIMIT की वैल्यू फाइनाइट होती है तो वो वहाँ से कट जाएगा। और ये दोनों डेटा हमारे पास में इक्वल है, लेकिन जी ऑफ वन की वैल्यू बराबर है या नहीं इसके बारे में कुछ नहीं पता, इसलिए हम इस पर कमेंट नहीं कर सकते हैं कि ये कंटिन्यूअस होगा या नहीं होगा, क्योंकि जब तक जी ऑफ वन इसके बराबर नहीं है तब तक हम CONTINUITY पे कोई कमेंट नहीं दे सकते हैं, इसलिए गलत हो जाएगा। सिमिलरली बच्चों आपको सी ऑप्शन चेक करना है, सी आपका सही आएगा क्योंकि जी डिफरेंशिएबल है, g differentiable x equal to one पर, ठीक है, then f of g is differentiable at x equal to one, तो ये बिल्कुल सही होगा। जैसे पहले वाला हमने किया था, जब जी कंटिन्यूअस था तब भी ये डिफरेंशिएबल आ रहा था, तो अब तो बच्चों ये डिफरेंशिएबल है, तो डिफरेंशिएबल है तो वो कंटिन्यूअस भी होगा, सिंपल सी बात है। और अगर वो कंटिन्यूअस है तो एफ इंटू जी डिफरेंशिएबल आएगा, ये बिल्कुल सही है। लास्ट वाला फिर से नहीं आएगा क्योंकि जब कंटिन्यूअस ही नहीं आ रहा है, जब जी कंटिन्यूअस ही नहीं आ रहा है तो डिफरेंशिएबल कैसे आ सकता है, इसलिए आपका डी ऑप्शन कैसे हो जाएगा बच्चों, गलत हो जाएगा। क्लियर? तो ये था बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर 25। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 के बारे में। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 के अंदर देखिए बच्चों आपको एक फंक्शनल इक्वेशन दी गई है, एफ आर से आर और जी भी आर से आर में डिफाइंड एक फंक्शन है, जिसके अंदर आपको ये फंक्शनल इक्वेशन दी गई है कि f of x plus y बराबर f of x plus f of y into f of x into f of y, और एफ ऑफ एक्स बराबर एक दूसरा फंक्शन है x into g x, limit x tending to zero g x बराबर वन, ये आपको दे रखा है। Then which of the following statements is are true, तो आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। पहला है देखो f is differentiable at everywhere, दूसरा है आपके पास में जी ऑफ जीरो की वैल्यू क्या होगी, देन जी, अगर जी ऑफ जीरो की वैल्यू वन है then g will be differentiable function. इसके बाद में the derivative of f dash one, बच्चों ये कितना है, f dash one is equal to one, और अगला है बच्चों आपके पास में the derivative of f dash of zero is equal to one. तो देखिए कैसे करेंगे। अ, सबसे पहले मेन जो कमेंट करने हैं हमें यहाँ पर वो किसके ऊपर करने हैं, वो जी के ऊपर करने हैं। चलिए बच्चों देखते हैं, देखे तो इसके अंदर देखो हम क्या करेंगे। सबसे पहले हम एक काम करते हैं इसके अंदर, क्योंकि हमें इसके ऊपर कमेंट करना है कि एफ डिफरेंशिएबल है या नहीं, तो हम एक LIMIT निकालते हैं एफ डैश एक्स, ठीक है ना, f dash x plus h निकालते हैं। देखो कितना आएगा, f dash of x plus h कितना आएगा मेरे पास, या एफ डैश एक्स की बात करें किसी पॉइंट पर, so limit h tending to zero, ठीक है ना, f of x plus h minus f of x divide by h, यही होगी एफ डैश एक्स की value. F of x plus h कितना होगा, देखो इस वाले रिलेशन से f x plus f of h, f of x plus f of h minus plus f of x into f of h, और माइनस एफ ऑफ एक्स और डिवाइड बाई एच। तो यहाँ से क्या आएगा देखो, एफ ऑफ एक्स से एफ ऑफ एक्स कट जाएगा, ये रहा एफ ऑफ एच देखो यहाँ से कॉमन आ जाएगा, तो ये बन जाएगा one plus f of x into f of h divide by h. अब देखो बच्चों f, f of h divide by f h क्या है, ये है आपके पास में एफ डैश ऑफ जीरो, इसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। और इधर से है मेरे पास वन प्लस एफ एक्स, इसको इधर ले आए अगर अपन, या एक बार इधर ही रख लो, फिर ले जाएंगे one plus f of x. तो ये आ गया मेरे पास f of h upon h क्या हो गया, limit h tending to zero पर एफ डैश ऑफ जीरो, ठीक है। और <clears throat> अब यहाँ से देखो, या वैसे भी कर सकते हैं, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो बाई जीरो फॉर्म है, तो ऊपर नीचे इसको डेरिवेटिव कर दिया, और चाहो तो आप इसको लिख भी सकते हो f of h minus f of zero divide by h, ठीक है। तो ये एफ डैश जीरो है। एफ डैश जीरो की वैल्यू अगर हम इससे निकालें, इसको डिफ्रेंशिएट करके देखो, इसको दोनों साइड एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया, तो f dash of x plus y, x का डिफ्रेंशिएशन वन, वाई का जीरो बराबर एफ डैश एक्स, इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा, इसका आ जाएगा वापस प्लस का एफ डैश एक्स और साथ में एफ ऑफ वाई। इसके अंदर देखिए एक्स और वाई दोनों को जीरो पुट कर देते हैं, तो यहां से कितना आएगा देखो, एफ डैश एक्स बराबर कितना आ जाएगा मेरे पास एफ डैश एक्स और एफ ऑफ वाई रहेगा क्योंकि मैंने एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन किया था, तो प्लस यहां से कितना आ जाएगा एफ डैश एक्स, ठीक है, इसको एक्स प्लस वाई ही रहने दे एक बार, ठीक है, इधर से आ जाएगा आपके सामने एफ ऑफ वाई, ठीक है। मेरे को x की वैल्यू जीरो पुट करनी है, तो x की वैल्यू जीरो पुट करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, ये एफ ऑफ वाई रहेगा यहाँ पर, ठीक है, ये कितना हो जाएगा एफ डैश जीरो और प्लस ये भी कितना हो जाएगा f dash zero into f of y. तो यहां से देखो एफ डैश जीरो की वैल्यू कितनी आ गई, एफ डैश जीरो बराबर आ गया मेरे पास f of y divide by one plus f of y. अब ये कितना होगा, ठीक है, तो इसके लिए देखिए अपन यहां से वैल्यू निकाल सकते हैं इसकी, ठीक है, तो ये वैल्यू वन आएगी हमारे पास में, और जैसे ही ये वैल्यू वन आएगी इसके बाद में यहाँ से ये देखो कितना आ जाएगा f dash x upon one plus f x, ठीक है, इसकी वैल्यू वन आ जाएगी, ठीक है ना। थोड़ा सा इसको कैलकुलेट करके देखिए, इसको डिफ्रेंशिएट करके उसी तरीके से, और या एक काम कीजिए क्योंकि एफ डैश एक्स चाहिए ना, तो जैसे अपन ने ये निकाली थी वहां पर, ठीक है, उसकी जगह पर आप क्या करें जीरो प्लस एच लगा करके वो कॉन्सेप्ट लगा करके देखे उधर से आ जाएगा। अब देखो इसको जब आप नीचे ला करके इंटीग्रेट करोगे तो इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा log one plus f of x, ठीक है, एफ डैश एक्स ऊपर रहेगा आपके पास, इक्वल टू में वन, उसका इंटीग्रेशन आ जाएगा एक्स प्लस सी। तो यहां से फिर से वापस देखो वन प्लस एफ एक्स बराबर आ जाएगा K into e की पावर x, e की power x, so k into e की power x, x equal to zero पर एफ ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो है, पुट करके वहां से पता चल रहा है। तो जब जीरो पुट करोगे तो ये k आ जाएगा, इसकी वैल्यू जीरो, तो k की वैल्यू कितनी आ गई वन। तो फाइनली आपको यहाँ से फंक्शन मिल गया f of x will be equal to e की पावर x माइनस वन। जब फंक्शन आ गया तो अब आप अपने सारे क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हो। एफ डैश ऑफ एक्स आएगा e की पावर x, तो एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू वन आएगी, वन की वैल्यू e आएगी, तो ये सही ऑप्शन हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। साथ में f is a differentiable at everywhere, दिखाई दे रहा है कि फंक्शन हर पॉइंट पर आपका डिफरेंशिएबल है। जी ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी होगी, जी ऑफ जीरो अगर वन है, सॉरी जी ऑफ जीरो अगर वन है then g will be differentiable. तो देखिए ए और डी सही आ गया मेरे पास, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू ये है, तो एक बार इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, एफ एक्स आया था मेरे पास ई की पावर एक्स माइनस वन, ठीक है, और ये ऑप्शन मेरा सही था, और ये ऑप्शन सही था, ये ऑप्शन गलत था। जी ऑफ जीरो की वैल्यू वन है तो g is a differentiable at everywhere. अब ये होगा या नहीं होगा, देखो जी एक्स की LIMIT भी हमें वन दे रखी है और जी ऑफ जीरो भी वन दिया है, मतलब जी एक्स कंटिन्यूअस होगा, ठीक है ना। उस पॉइंट पर जी एक्स कैसा है, कंटिन्यूअस, और जी एक्स बराबर है कितना मेरे पास, f of x divide by x, और ये कितना हो गया ई की power x minus one divide by x, ये क्या है जी एक्स। तो मेरे को ये बताना है कि ये फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा for every x belong to real number. तो ये कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस है तो इसको डिफरेंशिएट कर ले, डिफरेंशिएशन करेंगे तो इसका डिफरेंशिएशन कितना आएगा, इसका डिफरेंशिएशन आ जाएगा मेरे पास में एक्स स्क्वायर, ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ई की पावर एक्स इंटू एक्स, और साथ में आएगा माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन वन और ई की पावर एक्स माइनस वन। तो कितना आएगा देखो मेरे पास में ई की पावर एक्स आ गया ऊपर, इसके साथ में आ रहा है मेरे पास में कितना एक्स माइनस वन, और साथ में आएगा बच्चों प्लस का, यहाँ पर कितना है वन, और डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर। तो देखो बच्चों ये जो फंक्शन है ये मेरा डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा, तो ये देखिए ये हर पॉइंट पर डिफरेंशिएबल आएगा आपके पास में जितने भी पॉइंट्स होंगे। रही बात x इक्वल टू जीरो पर, तो x इक्वल टू जीरो पर तो आपके पास में वैल्यू ही अलग है फंक्शन की, x इक्वल टू जीरो पर ये किधर अप्रोच कर रहा है, वन की तरफ, ठीक है। तो इसलिए g is the differentiable at everywhere, ये ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसको एक बार चेक कर लीजिए कि कहीं पर भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ये सब डिफरेंशिएबल है, सिर्फ x इक्वल टू जीरो पर बात है, तो जीरो पर क्योंकि फंक्शन डिफाइंड ही अलग है आपका, ठीक है ना। ये तो एफ एक्स अपॉन एक्स तो तभी होगा जब एक्स आपका जीरो नहीं होगा, ठीक है ना। जी एक्स बराबर एफ एक्स बराबर एक्स इंटू जी एक्स, अगर आपने एक्स से डिवाइड कर दिया तो ये फंक्शन तो तभी है जब एक्स जीरो नहीं है, ठीक है। और ये कंटिन्यूअस था इसलिए हमने इसको डिफ्रेंशिएट करके देख लिया, तो ये ऑप्शन भी बच्चों आपका सही आएगा। फिर आगे चलते हैं, देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन क्या है, क्वेश्चन नंबर 27 देखिए आपके पास में फिर से फंक्शन दे रखा है आपको इस टाइप का, 0 से 2 के अंदर f x will be greater than equal to 0, इसका आपको आंसर दे रखा है अल्फा से बीटा, तो बीटा माइनस अल्फा निकालना है। ये देखिए एक ट्रिग्नोमेट्री प्लस इनइक्वलिटी दोनों का मिक्स क्वेश्चन है। सो चलिए बात कर लेते हैं। देखो three minus sine pi x को टी मान लो थोड़ी देर के लिए, तो ये बन जाएगा साइन टू टी, ठीक है ना। पाई एक्स को टी मान लिया तो ये बनेगा देखो sine t minus pi by four, इसको ओपन कर दो, sine t minus cos t divide by root two, sine A cos B minus cos A cos A sine B, ठीक है। तो cos pi by four sine pi by four दोनों की वैल्यू वन बाई रूट टू होगी, माइनस इसको भी ओपन कर दो, देखो sine three t sine three t plus इसमें कॉस थ्री टी आ जाएगा और डिवाइड बाई रूट टू, ये आ जाएगा मेरे पास। अब देखो इसमें से रूट टू को कॉमन निकाल लो, और रूट टू को कॉमन निकाला मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कितना है, ये है मेरे पास में three minus sine two t, तो एक बार इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दें, वन अपॉन रूट टू है ना, ये बाहर आ गया, थ्री इंटू साइन टी, ठीक है, और साथ में आएगा मेरे पास में माइनस का थ्री इंटू कॉस टी, ठीक है। इसको चाहो तो ब्रैकेट में रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, साइन टू टी को, ठीक है ना, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, sine t minus cos t, और साथ में देखो बच्चों इसमें फॉर्मूले को ओपन कर देना, इस वन बाई रूट टू को पूरे में से बाहर निकाल दिया। साइन थ्री टी का formula three sine three t, three into sine t minus होता है तो ये प्लस हो जाएगा फोर साइन क्यूब टी, ये होता है फोर कॉस क्यूब टी, तो ये माइनस का हो जाएगा फोर कॉस क्यूब टी, और साथ में आ जाएगा प्लस का थ्री कॉस टी। इसको इसीलिए ओपन किया था, देखो बच्चों ये और ये कट जाएगा, साइन थ्री साइन टी से ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा। अब देखो sine t minus cos t इसमें भी आ रहा है, sine t minus cos t इसमें भी आ रहा है, तो ये पूरे में से बाहर आ जाएगा one by root two into sine t minus cos t, ये कॉमन आ गया पूरे में से, और ये पूरे में से कॉमन आ गया तो पीछे क्या बचेगा देखो, यहां पर बचेगा देखो माइनस का साइन टू टी, माइनस का साइन टू टी। इसमें देखो sine t minus cos t का फैक्टर बाहर कॉमन आ गया, प्लस का फोर यहाँ पर बचा हुआ था, तो पीछे बचेगा sine square t plus cos square t one हो जाएगा, और साथ में बचेगा plus sine t cos t, plus sine t cos t. तो देखो बच्चों ये वाला जो फैक्टर है ना, ये आएगा आपके पास में four plus two sine two t minus sine two t, four plus sine two t, तो four plus sine two t, sine two t का मान माइनस एक से एक के बीच होता है, प्लस फोर करोगे तो ये फैक्टर तो ऑलवेज पॉजिटिव होगा, ठीक है। ये ऑलवेज पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव या पॉजिटिव आपका सिर्फ इस वाले फैक्टर पे डिपेंड करेगा। और ये बच्चों आप सबको पता है ये पॉजिटिव तब होता है जब साइन टी की वैल्यू कॉस टी से बड़ी होगी।
और जीरो से टू के अंदर सिर्फ आपको कहाँ चेक करना है, जीरो से टू के अंदर साइन टी की वैल्यू कॉस टी से बड़ी कब होगी, जब ये आपके पास में पाई पाई फोर से लेके फाइव पाई पाई फोर के बीच में होगा, ठीक है। लेकिन बच्चों ये किसका इंटरवल है, ये पाई एक्स का इंटरवल है, तो पाई से पाई कट जाएगा, तो एक्स का इंटरवल आ जाएगा बच्चों वन बाई फोर से लेके फाइव फाइव बाई फोर, क्या आएगा वन बाई फोर से लेके फाइव बाई फोर। आपको इन दोनों का डिफरेंस निकालना है, five by four minus one by four, so four by four, क्योंकि आपको बीटा माइनस अल्फा पूछा है, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, वन आ जाएगा, ठीक है। ये ट्रिग्नोमेट्री का एक नॉर्मल आपका कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन था। फिर आगे चलते देखो बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। ये भी देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं आईआईटी में काफी सारे। Polynomial gx with real coefficient mg denotes the number of distinct real root of gx. Suppose S is the set of polynomial with real coefficient defined by this. For a polynomial f, let f dash or f double dash denote the first and second derivative respectively, then the minimum possible value of this. इसकी minimum possible value कितनी होगी? देखो बच्चों ये जो फंक्शन है इसके अंदर क्या है मेरे पास में, ये आप बस आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहे हैं, एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर है, तो ये है मेरे पास में एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर और एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, क्लियर। और देखो बच्चों अगर ये स्क्वायर है तो जब आप इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे, ठीक है, इसका जब डिफ्रेंशिएशन करोगे, क्योंकि जी एक्स क्या है आपके पास, for a polynomial gx with real coefficient mg denotes the number of distinct real root of gx. Suppose S is the set of polynomial with real coefficient this, ये दे रखा है। For a polynomial f, let f dash and f double dash denote first and second derivative respectively, then the number of possible values of this. तो मान लेते देखिए ये जो सेट है मेरे पास में ये f function का है, तो इसका जब डेरिवेटिव करोगे f dash, ठीक है, तो इसके अंदर क्योंकि रिपीटेड रूट है तो x equal to minus one और x equal to one दोनों इसके भी रूट होंगे, माइनस वन और वन दोनों इस f के भी रूट होंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों रिपीटेड रूट है और रिपीटेड रूट जो डेरिवेटिव होता है उसके भी आते हैं। क्लियर? दो रूट तो आपके पास में ये होंगे ही होंगे। इसके अलावा देखो इसमें रोलेज थ्योरम लगाए अगर, क्योंकि ये भी पॉलिनोमियल है ये भी पॉलिनोमियल है, तो कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल होते हैं पॉलिनोमियल। और एफ ऑफ माइनस वन और एफ ऑफ वन दोनों के दोनों आपके पास में कैसे हैं बच्चों, एफ ऑफ माइनस वन और एफ ऑफ वन दोनों आपके पास में आ, सेम आ रहे हैं, जीरो आ रहे हैं। तो माइनस वन से लेके वन के बीच में एक रूट इनका जरूर होगा और एक रूट माइनस वन से वन के बीच में मीन्स एफ डैश के तीन रूट आपके पास में जरूर होंगे। इतना कमेंट हम इस स्टेटमेंट से कर सकते हैं। और एफ डैश के अगर तीन रूट हैं तो उसके डबल डेरिवेटिव के एफ डबल डैश के कितने रूट्स होंगे, इसके मिनिमम दो रूट तो होंगे ही होंगे। ये हमारा स्टेटमेंट होता है कि अगर किसी फंक्शन के चार रूट है तो उसके डेरिवेटिव के तीन रूट तो आपके सामने रियल होंगे ही होंगे। क्लियर? तो इसके तीन रूट और इसके दो रूट टोटल कितने हो जाएंगे हमारे पास, पांच। तो एफ और एफ डैश का जो सम आएगा वो कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। क्लियर। फिर आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं, देखो क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है हमारे पास, LIMIT का क्वेश्चन है। देखिए एक बढ़िया सा क्वेश्चन है। वन माइनस एक्स की power one upon x, e की power minus one divide by x की पावर ए। ध्यान से देखो बच्चों, जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो हम क्या करते हैं, इसको ई की पावर में लिख लेते हैं, ठीक है ना। ई की पावर में लिखने से क्या होगा, ई की पावर में लिखने से ये वन बाई एक्स बाहर आ जाएगा और ये हो जाएगा मेरे पास ई की power one by x into log one minus x. इससे क्या होगा, इससे हम इसमें लॉग का एक्सपेंशन लगा देंगे। लॉग का एक्सपेंशन होता है बच्चों माइनस एक्स या माइनस साइन है तो सब माइनस में आ जाएंगे, minus x square by two minus x cube by three and so on, ठीक है। इसके बाद इसमें एक्स से डिवाइड कर देंगे तो ये बन जाएगा बच्चों ई की power minus one into e की पावर माइनस वन, अलग अलग कर दिया, पहले वाले पार्ट को अलग कर दिया, बाकी सबको अलग कर दिया, minus x upon two minus x square upon two and so on, ऐसे चलता रहेगा। अब बच्चों ये तो मैंने इसको सिंप्लीफाई किया, सिर्फ वन माइनस एक्स की पावर वन बाई एक्स, इसके साथ में मेरे को दे रखा आगे ई की पावर माइनस वन और डिवाइड बाई एक्स की पावर ए, ठीक है। तो देखो बच्चों इसमें से ई की पावर माइनस वन बाहर कॉमन आ जाएगा, वन बाई ई, तो ये बन गया मेरे पास ई की power minus x by two and so on minus a divide by x की पावर ए। तो देखो बच्चों इसकी LIMIT कब एग्जिस्ट करेगी, इसकी आपको सिर्फ ये बताना है कि इसकी LIMIT जो है वो is equal to non zero real number आनी चाहिए, ठीक है। तो ये LIMIT बच्चों कब एग्जिस्ट करेगी, क्योंकि ऊपर देखिए जब एक्सपेंशन करोगे तो वन तो कट जाएगा, तो ऊपर x की पावर वन है आपके पास, ऊपर x की पावर वन बची हुई है, तो ये LIMIT तभी एग्जिस्ट कर सकती है जब नीचे भी x की पावर वन हो, और नीचे x की पावर वन होगी तो a की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। क्योंकि अगर नीचे एक्स स्क्वायर आ गया तो LIMIT कैसी आ जाएगी बच्चों, अनडिफाइंड आ जाएगी, x tending to zero positive पे, इसलिए a की वैल्यू वन ही होनी पड़ेगी। हाँ, अगर यहाँ एक्स स्क्वायर बच जाता, अगर x भी कट जाता तो फिर हम क्या कहते, x की वैल्यू दो होगी। क्लियर है। लेकिन फिलहाल हमारे पास में x की वैल्यू एक से काम चल जाएगा कि ऊपर भी x है, इसलिए सही आंसर कितना होगा, a की वैल्यू हमारी वन हो जाएगी। फिर आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है बच्चों देखो question number thirty. Question number thirty देखिए क्या है, इसमें क्या करना है हमें, एक फंक्शन दे रखा है मेरे को माइनस वन से वन, जी भी है माइनस वन से वन, इस टाइप का एक फंक्शन है, और मेरे को क्या करना है, इसमें नंबर ऑफ कंटिन्यूअस और नंबर ऑफ डिफरेंशिएबल फंक्शंस देखने हैं। और ये है बच्चों देखो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स।
एक काम करते हैं बच्चों, किसके आपको देखने हैं, एफ ऑफ जी एक्स के, है ना। एफ ऑफ जी एक्स के आपको क्या करने हैं, non continuous point, not continuous point, और साथ में देखने हैं बच्चों आपको नॉन डिफरेंशिएबल पॉइंट, ठीक है ना, नॉन डिफरेंशिएबल पॉइंट माइनस एक से एक के बीच में। और ये आपको सी और डी दिए गए हैं तो सी प्लस डी निकालना है। ये डी दिया गया है आपको और ये कितना दिया हुआ है आपको, सी दिया गया है। नॉन कंटिन्यूअस पॉइंट सी है और नॉन कंटिन्यूअस पॉइंट डी है, तो आपको सी और डी का क्या करना है बच्चों, सम कैलकुलेट करना है। और सी और डी का सम देखिए हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो सी प्लस डी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में, यहाँ से देखो कितनी, इस फंक्शन को डिफाइन कर देते हैं। इस फंक्शन को जैसे ही डिफाइन करेंगे तो हमारे को पास में क्या आएगा, देखो fractional part of x zero से वन में एक्स होता है और इधर होता है आपके पास में एक्स प्लस वन। देखो एक लाइन तो ये बनेगी और दूसरी लाइन आपके पास में ये बनेगी। इसको डिफाइन कर देते देखो बच्चों, ये फंक्शन भी मेरा दो तरीके से आता है, इधर से आता है, फिर इधर आता है, फिर इधर जाता है। पहले इनिशियली दोनों नेगेटिव होंगे तो ये हो जाएगा माइनस का फोर एक्स, फिर बच्चों बीच के अंदर ये कट जाएगा, यहाँ पर ये टू हो जाएगा और फिर वापस आ जाएगा इधर मेरे पास में, वापस कितना आ जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। क्लियर? चलिए देखते हैं कितना आ रहा है। देखिए माइनस फोर एक्स से लेकर के फोर एक्स के बीच में आ रहा है दो, तो सबसे पहला इंटरवल लेते हैं जब माइनस एक से लेकर के एक्स मेरे पास में किधर हो, माइनस एक बटा दो, क्योंकि माइनस एक बटा दो पर ये क्या होगा, ब्रेक होगा। तो माइनस एक बटा दो तक देखो बच्चों इसकी वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ से आप इसके अंदर पुट करोगे किससे, फ्रैक्शनल पार्ट से, ये किसकी इक्वेशन है, एक्स प्लस वन की, तो यहाँ पर जब इसको पुट करोगे तो ये दो ही आ जाएगा आपके पास। ऐसे ही अगला पार्ट जो आएगा बच्चों ये आएगा आपके पास में फोर एक्स प्लस फोर, फिर वापस दो आएगा, फिर वापस फोर एक्स आएगा। ठीक है, तो यहाँ से आप देखोगे कि सिर्फ एक ही पॉइंट ऐसा होगा जहां पर ये आपके पास में नॉन कंटिन्यूअस होगा यहाँ पर, और नॉन डिफरेंशिएबल के आपके पास में तीन पॉइंट आएंगे। इस ब्रेक होने के बाद में आप इसको आसानी से देख सकते हो, और टोटल आपके पास में इस तरीके से कितने पॉइंट्स आ जाएंगे, चार पॉइंट आ जाएंगे, जिनमें दो पॉइंट के ऊपर तो आपका फंक्शन कैसा होगा, कंटिन्यूअस, सॉरी एक पॉइंट पर तो नॉन कंटिन्यूअस और दो पॉइंट पर आपका फंक्शन कैसा होगा, नॉन डिफरेंशिएबल। ओके, चलिए बच्चों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी में देखिए क्या दिया है आपको। आपको एक तो ये फंक्शन दिया हुआ है minus two x minus one और टू एक्स प्लस वन, साथ में दिया है जी एक्स बराबर x into greatest integer x, इसको लिख सकते हो आप फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स। और इसके अंदर बच्चों आपको निकालना है नॉट कंटिन्यूअस पॉइंट और नॉट डिफरेंशिएबल पॉइंट। ये दे रखे आपको सी और ये दिए हुए बच्चों आपको डी, और फाइनली आपको सी प्लस डी का सम फाइंड आउट करना है, लेकिन माइनस वन से वन के बीच। तो थोड़ा सा ध्यान से देखिए बच्चों, पहले वाला जो है इसका ग्राफ कुछ ऐसा होता है, ठीक है ना, इस टाइप का ग्राफ होगा। ये होता है बच्चों हमारे पास में इधर y बराबर फोर एक्स, ये होता है y बराबर माइनस फोर एक्स, और साथ में ही बच्चों ये जो पॉइंट है ये होता है हमारे पास में y बराबर टू होगा, बीच वाला पार्ट, ठीक है। लेकिन क्योंकि हमारे पास में जो दूसरा पार्ट है वो फ्रैक्शनल पार्ट है, इसलिए इसके अंदर हमें पुट करना है, लेकिन क्योंकि फ्रैक्शनल की रेंज जीरो से वन होती है तो इसके अंदर आपको, क्योंकि ये पॉइंट वन बाई टू है, ठीक है ना, वन पॉइंट आगे आएगा, ये माइनस वन बाई टू और माइनस वन इधर होगा, लेकिन उसकी रेंज पॉजिटिव होती है तो आपको सिर्फ इसी फंक्शन में पुट करना है, ठीक है ना, फ्रैक्शनल पार्ट इसी फंक्शन के अंदर पुट करना है। तो आइए पुट करते हैं। देखो ये चार पार्ट में ब्रेक होगा बच्चों आपका क्वेश्चन। सबसे पहले तो देखो ये बहुत ही इजीली आप कर सकते हो, इसको जीरो से लेकर के जब x आपका वन बाई टू की तरफ होगा, जीरो से वन बाई टू, तो आपके पास में जीरो से वन बाई टू में फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x भी x होता है और जीरो से वन बाई टू में उसकी रेंज भी वन बाई टू होती है, तो वो जीरो से वन बाई टू इसी इंटरवल में पुट की जाएगी और यहाँ पर आपका ये फंक्शन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। फिर बच्चों वन बाई टू से लेकर के वन के बीच में अगर बात करें तो वन बाई टू से लेकर वन ओपन इंटरवल तक जाना है हमें, तो वन बाई टू से वन के बीच में इस फंक्शन में एक्स पुट करना है और इसमें एक्स पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा, क्योंकि फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स जो है ना ये भी आपका दो पार्ट में होगा, ये एक्स होगा अगर एक्स आपका जीरो से वन है तो, और ये एक्स प्लस वन बनेगा आपके पास x minus greatest integer x अगर माइनस एक से जीरो के बीच में है तो जीरो पर वैल्यू जीरो, जीरो आ जाएगी। अब देखो बच्चों इसके ऊपर वाले पॉइंट्स पर बड़े ध्यान से करना, यहीं पर गड़बड़ करते हैं हम लोग। माइनस एक से लेकर के जब माइनस एक बटा दो तक होंगे और जब माइनस एक बटा दो से लेकर के जीरो तक होंगे तब देखो क्या होगा। देखो बच्चों माइनस एक बटा दो से जीरो में जब आप रहोगे, ठीक है, फ्रैक्शनल पार्ट में जब माइनस वन बाई टू से लेकर के और माइनस वन की वैल्यू जब पुट करोगे तो रेंज आएगी बच्चों वन बाई टू से वन, और वन बाई टू से वन इस वाले में पुट किया जाएगा वापस, किसमें पुट किया जाएगा, इसमें, लेकिन पुट क्या करना है, पुट इस बार एक्स प्लस वन करना है, तो ये बन जाएगा बच्चों फोर एक्स प्लस फोर। और फिर बच्चों माइनस वन से माइनस वन बाई टू में रेंज आएगी जीरो से वन बाई टू, और जीरो से वन बाई टू मतलब इस वाले पार्ट में वापस पुट करना है और इसमें वैल्यू वापस टू ही दे रखी है, तो ये पार्ट हो जाएगा बच्चों वापस टू। अब बच्चों आप इसकी CONTINUITY और DIFFERENTIABILITY बड़ी ही आराम से देख सकते हो। देखो x इक्वल टू इस पॉइंट पे बात करें माइनस वन बाई टू पे तो ये तो दो होगा, और माइनस वन बाई टू पे ये कितना हो जाएगा फोर माइनस टू, ये भी कितना हो जाएगा टू, तो यहाँ तो कंटिन्यूअस है। फिर जीरो पर बात करें तो ये चार होगा, ये दो, जीरो पर कंटिन्यूअस नहीं होगा बच्चों, एक पॉइंट तो ये मिल गया, यहाँ पर चार होगा, यहाँ पे दो होगा, वन बाई टू पर वापस कंटिन्यूअस आ जाएगा, ठीक है। तो नॉन कंटिन्यूअस पॉइंट एक ही होगा, सी का मान कितना होगा ओनली वन। डी की बात करें नॉन डिफरेंशिएबल कंटिन्यूअस है तो डिफरेंशियल डिफरेंशिएट कर दो, तो देखो बच्चों इसका जीरो, इसका चार, इसका जीरो, इसका चार, तो यहाँ भी चेंज हो रहा है, यहाँ भी चेंज हो रहा है, यहाँ पर भी चेंज हो रहा है, तीनों पॉइंट पे चेंज हो रहा है, तो डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों थ्री आ जाएगी। सो थ्री प्लस वन बराबर फोर, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर चलते हैं देखो फिर से अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। इसमें देखो बच्चों आपको मैनिपुलेशंस करने हैं, ठीक है। ये जो है इसमें ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले लगा के थोड़ा इसको सॉल्व करना है, तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले ऊपर लगा दो बच्चों sine C plus sine D का फॉर्मूला, तो ये बनेगा देखो फोर रूट टू साथ में आ जाएगा बच्चों एक two into sine C plus D by two, that is sine तीन और एक चार बटे दो sine two x into cos x, ठीक है। ऐसे ही बच्चों नीचे आ जाओ, इसमें फॉर्मूला लगाना है। देखो ये तो सिंप्लीफाइड फॉर्मेट में ही है, इसको तो जैसा है वैसा ही रहने दो। Two sine two x into sine three x by two. देखो cos five x by two minus cos three x by two, इसमें फॉर्मूला लग जाएगा cos C minus cos D. क्या होता है फॉर्मूला याद कीजिए, cos C minus cos D, sine के अंदर आता है, साइन के अंदर कितना आएगा two time sine C plus D by two, पाँच और तीन आठ, आठ बटे दो चार, और चार में एक दो का और भाग देना है, so that is two x. C minus पाँच माइनस तीन दो, दो बटा दो एक, और एक दो का और भाग देना है, तो ये हो जाएगा बच्चों साइन। लेकिन इसमें क्या होता है बच्चों, cos C minus cos D के अंदर साइन डी माइनस सी होता है, इसलिए यहाँ पर एक माइनस साइन आ जाएगा, ठीक है ना, एक्स बाई टू के साथ। साथ में बच्चों यहाँ से माइनस का रूट टू कॉमन आ जाएगा इन दोनों में से, तो one plus cos two x बन जाएगा हमारा two into cos square x, ठीक है ना, two into cos square x. फिर से देखो बच्चों, इसमें से और इसमें से हमारे पास में कुछ कॉमन आ रहा होगा, हाँ इन दोनों टर्म में से देखो साइन टू एक्स कॉमन आ जाएगा, कितना, साइन टू एक्स, तो ये हो जाएगा आपके पास में two sine x cos x. नीचे से एक टू भी कॉमन आ रहा है, इसको काट दो, या तो ये टू, ये टू और ये टू कॉमन आकर के इस टू से कट जाएगा, ठीक है ना, सब जगह पे था वो कट जाएगा। साइन टू एक्स को कॉमन ले लो, तो ऊपर क्या बचा देखो एक बार लिख लो इसको, four root two into sine two x into cos x divide by, यहां से देखो साइन टू एक्स कॉमन आ गया, अब पीछे क्या बचा उसको देखो बच्चों ध्यान से, two time sine C minus sine D वापिस, ठीक है, तीन और एक चार, चार बटे दो दो, और तो वापस आ जाएगा आपके पास में साइन एक्स, एक दो तो ये एक फॉर्मूले में आता है वो, into sine D minus C by two into sine तीन माइनस एक, दो बटे दो एक, और एक और आएगा, और साथ में कितना आएगा बच्चों माइनस का। अच्छा इसमें देखो साइन नहीं, इसमें कॉस आता है बच्चों, इसमें क्या आता है cos, sine C minus D में कॉस एक्स आता है, और यहाँ पर आएगा साइन एक्स बाई टू, और ये भी कैसा माइनस का। आगे वाले टर्म में कितना है देखो माइनस का root two into cos square x, यहां तक पहुंच गए हम लोग। अब देखते हैं फिर से देखो कितना आ रहा है, ठीक है। इसके बाद में हमने देखा तो देखो एक कॉस एक्स कॉमन आके कट जाएगा, इधर कितना है two sine x cos x, ठीक है, एक कॉस एक्स एक कॉस एक्स और इसमें से एक कॉस एक्स कट जाएगा, तो ऊपर बचा देखो फोर रूट टू, उसको कन्वर्ट कर दो eight root two sine x cos x, एक कॉस एक्स फिर से आ गया नया, डिवाइड बाई नीचे यहाँ पर two sine x cos x, ठीक है ना, एक कॉस एक्स तो कट गया था, चलो काट इसको देते हैं, अभी इस कॉस एक्स को काट दिया तो पीछे क्या बचेगा साइन टू एक्स, तो ये बन जाएगा बच्चों आपका माइनस का two sine x cos x, ठीक है ना, माइनस का two sine x cos x, ठीक है, वहां पर माइनस साइन है और साथ में बच्चों यहाँ पर भी है आपके पास में माइनस का रूट टू कॉस एक्स, ठीक है, ऐसा आ रहा है। तो फिर से देखो ये कॉस एक्स कट जाएगा। अब बच्चों इसमें पुट कर दो कितना, पाई पाई टू, तो देखिए इसमें जब पाई पाई टू पुट करेंगे तो कितना बचेगा, एक बच्चों इसमें साथ में साइन एक्स बाई टू और बचा हुआ है यहाँ पर, कितना, साइन एक्स बाई टू। तो इसमें कैलकुलेट कर लीजिए, देखिए पाई पाई टू पुट करने से कितना आ रहा है, ये फाइनली मेरा आंसर जो आ रहा है, तो इसके अंदर आएगा हमारे पास में एट रूट टू, ठीक है ना, साइन पाई पाई टू कितना होता है बच्चों वन, और डिवाइड बाई नीचे कितना है मेरे पास में माइनस का two sine pi by two sine pi by four, तो ये बनेगा देखो बच्चों माइनस का रूट टू, और ये भी बनेगा मेरे पास में माइनस का रूट टू, ठीक है। तो रूट टू कॉमन आके कट जाएगा और एट बाई टू कितना हो जाएगा फोर। एक माइनस साइन और आ रहा है, इसको एक बार देख लीजिए बच्चों, शायद माइनस की जगह प्लस आएगा, या हो सकता है कि इसका value of this limit is, value ही पूछी है, वैसे इंटीजर टाइप का है तो पॉजिटिव में ही आएगा, बट माइनस साइन की शायद कहीं पे गड़बड़ी हुई है, तो उसको एक बार आप लोग चेक कर लीजिए। क्लियर। फिर देखते हैं देखो बच्चों अगला क्वेश्चन, और ये है हमारा लास्ट क्वेश्चन। इसमें देखो हमें क्या करना है, consider all the rectangles lying in this region. देखो ये एक साइन टू एक्स का ग्राफ है आपका, जीरो से पाई पाई टू, तो ये जीरो से पाई में बन जाएगा, और जीरो से पाई के अंदर साइन टू एक्स का जो ग्राफ होगा हमारा वो बच्चों कुछ ऐसा होता है। इसके अंदर देखो आपको एक रेक्टेंगल बनाना है, तो रेक्टेंगल ऐसा बनेगा। ये पॉइंट मान लेते हैं कि अल्फा है, ठीक है, ये पॉइंट पाई पाई टू है, तो बच्चों ये होगा pi by two minus alpha, क्योंकि एकदम सिमेट्रिसिटी है, इसमें सिमेट्रिसिटी होती है तो रेक्टेंगल तभी बनेगा जब अल्फा और pi by two minus alpha होगा। इसके बाद में देखो बच्चों इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हम निकाल सकते हैं। इसमें जब अल्फा पुट करोगे तो ये बन जाएगा two alpha comma two times sine two alpha, और इधर से कितना आ जाएगा, ये पॉइंट आ जाएगा मेरे पास में pi by two minus alpha, और साथ में आ जाएगा two times sine pi by two minus alpha. तो इसमें sine pi by two minus alpha put करोगे तो वापस यही आ जाएगा टू साइन टू अल्फा। वैसे भी यहाँ से भी दिख जाना चाहिए क्योंकि ये आपके पास में लाइन कैसी होगी, एकदम आपके इसी रेक्टेंगल की तरफ लाई करेगी। तो इसके पेरीमीटर की बात की है तो इसकी पेरीमीटर कितना होगा देखो बच्चों, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये आ जाएगा pi by two minus two alpha, और इतना ही ऊपर वाला होगा तो ये हो जाएगा बच्चों पाई माइनस फोर अल्फा, ठीक है ना, pi by two minus two alpha और इतना ही ऊपर वाला, और इधर से आएगा देखो two sine alpha two sine alpha, कितना हो जाएगा four sine two alpha, four sine two alpha, ठीक है, इसको बच्चों में मैक्सिमम करना है तो इसको डिफरेंशिएट करते हैं, D P by D alpha कितना आएगा, देखो ये तो जीरो हो जाएगा, साथ में यहाँ से कितना आ जाएगा, ये माइनस का फोर आ जाएगा और यहाँ से आ जाएगा प्लस का eight into cos two alpha बराबर जीरो, तो कितना आएगा कॉस टू अल्फा की वैल्यू आ जाएगी बच्चों हमारे पास four by eight one by two, तो टू अल्फा की वैल्यू सिक्सटी डिग्री, तो अल्फा कितना आ गया थर्टी डिग्री। तो जब अल्फा थर्टी डिग्री होगा तब मेरे पास में क्या, क्या होगा, मैक्सिमम होगा। अब बच्चों आपसे पूछा है कि जब ये मैक्सिमम होगा तो इसका एरिया कितना होगा रेक्टेंगल का, तो एरिया कितना होता है हम सबको पता है, एरिया होता है लेंथ इंटू हाइट, तो एरिया बराबर आ गया मेरे पास में pi by two minus two alpha, ninety minus कितना टू अल्फा सिक्सटी, तो ये हो जाएगा थर्टी डिग्री और into sine two into sine two alpha, ये तो बेस हो गया, और साथ में ये क्या हो जाएगी बच्चों हमारी हाइट हो जाएगी, हाइट है two into sine two alpha, तो two into sine two alpha, two alpha की वैल्यू सिक्सटी डिग्री, तो ये हो जाएगा आपके पास में two into root three by two, thirty degree को पाई के फॉर्मेट में लिख दो बच्चों, तो ये हो जाएगा पाई अपॉन सिक्स और साथ में टू से टू कट जाएगा और रूट थ्री कितना आ जाएगा रूट थ्री। अच्छा आपके पास में नीचे दे रखा है रूट, तो इसमें एक काम टू इंटू थ्री लिख सकते हैं, तो टू इंटू थ्री पर ये हो जाएगा pi upon two root three, ठीक है ना, ऐसा ऑप्शन हो जाएगा और सी ऑप्शन बच्चों आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो ये देखिए बहुत ही बड़ी GuruNEETi थी बच्चों, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आए थे और वन बाई वन हमने एक एक करके सारे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं और ये बच्चों आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। क्लियर है? तो इसी के साथ ये कंप्लीट हो जाती है। Okay, thank you very much.